हेलो एवरीवन, हेलो प्यारे बच्चों, क्या हाल चाल? Good morning, good morning. Can you all hear me, can you all see me? एक बार जल्दी से मुझे बता दीजिए, क्या मेरी आवाज आ रही है बेटा? क्या आप मुझे देख और सुन पा रहे हैं? और क्या मैं लाइव आ गया हूं? एक बार चेक कर लेते हैं जल्दी से। यस I am live, है ना? चलिए बहुत बढ़िया। तो बच्चों आज से हमारा जो है ना मैकेनिक्स का पोर्शन शुरू हो रहा है, ठीक है। तो आज हम लोग बेटा इस सेशन में काइनेमेटिक्स करने वाले हैं, ठीक है। यस, तो ये सेशन kinematics 1D, kinematics 2D पूरा आपको रिवाइज करा के दे देगा, ठीक है। इसके बाद आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेनी है जो आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा, और इसके अलावा कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस मैं भी अपने टेलीग्राम पे आपको दूंगा, ठीक है। Those you can solve, और आपका ये चैप्टर पूरा का पूरा खत्म, ठीक है बेटा। चलो बहुत कुछ करने को है, है ना। 1D भी करना है, 2D भी करना है, तो बिना किसी डिले के बच्चों शुरू कर लेते हैं क्लास को। गुड मॉर्निंग एवरीवन। एक बार आप दिल बना देंगे, चैट को लाल कर देंगे तो हम समझ जाएंगे कि we are good to go, है ना। आइए बेटा शुरू करें। यस, चलिए। तो बच्चों इस चैप्टर की शुरुआत यानी कि मोशन इन 1D की शुरुआत होती है from parameters of motion. Eid मुबारक। अच्छा आज ईद है, चलिए ईद मुबारक आप सभी को। यस, हाँ जी बेटा। तो सबसे पहले शुरुआत होती है मोशन एंड इट्स पैरामीटर से, ठीक है। हम लोग कौन-कौन से पैरामीटर्स पढ़ेंगे बेटा मोशन में? तो we are going to study about, we are going to study about distance, displacement, है ना। डिस्टेंस हो गया, displacement, speed, velocity, acceleration. Speed, velocity, acceleration में हम लोग बेटा दो टाइप का पढ़ेंगे। एक पढ़ेंगे बेटा एवरेज, एवरेज स्पीड, है ना, एवरेज वेलोसिटी, एवरेज एक्सेलरेशन, और एक पढ़ेंगे बच्चों हम लोग इंस्टेंटेनियस, है ना। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले बेटा डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट में क्या डिफरेंस होता है, है ना। तो मान लीजिए एक पार्टिकल एक पॉइंट से चला, यहां से चला, है ना, ऐसे गया, ऐसे गया, ऐसे गया, यहां पहुंच गया। तो जो एक्चुअल पाथ का लेंथ है, मतलब ये जो पूरा का पूरा पाथ देख रहे हैं बेटा, अगर आप इसका लेंथ निकालोगे तो वो आपका डिस्टेंस होगा, है ना, वो आपका डिस्टेंस होगा बेटा। ये एक स्केलर क्वांटिटी है बच्चों, इसका कोई डायरेक्शन नहीं होता बेटा। लेकिन अगर इनिशियल पॉइंट को आप फाइनल पॉइंट के साथ डायरेक्टली ऐसे ज्वाइन कराते हो तो ये जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है, है ना, शॉर्टेस्ट, इनिशियल से फाइनल को डायरेक्टली ज्वाइन कराया तो ये जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है बेटा, इसको हम लोग बोलते हैं बच्चों डिस्प्लेसमेंट, है ना, this is called the displacement. और इसकी डायरेक्शन कहां से कहां होती है, तो इनिशियल से फाइनल, है ना। अब डायरेक्शन की बात कर रहा हूं तो इसका मतलब ये वेक्टर क्वांटिटी हो गई, ठीक है।
तो अगर डिफरेंसेस की बात की जाए तो डिस्टेंस है टोटल लेंथ, जितना भी पार्टिकल ने कवर किया, जबकि डिस्प्लेसमेंट है बेटा shortest distance between initial and final position, है ना, शॉर्टेस्ट वाला। ठीक है सर, ये स्केलर है, ये वेक्टर है, done. Distance travelled is non zero even if for for a closed path. क्या कह रहा है देखो, मान लो आपने यहां से शुरू किया और एक पूरा सर्कल करते हुए आप वापस आ गए, तो पता है डिस्टेंस कितना हुआ, टू पाई आर, है ना, क्योंकि सर्कल का लेंथ कितना होता है बेटा, टू पाई आर होता है सर। तो अगर मैं यहां पे डिस्टेंस निकालूंगा पूरे लूप का, आर इज द रेडियस, तो डिस्टेंस आएगा टू पाई आर. बट यहीं पे बेटा अगर मैं डिस्प्लेसमेंट निकालने गया तो देखो इसी पॉइंट से शुरू किया मैंने, घूम के वहीं पे आ गया, तो इनिशियल पॉइंट भी वही है, फाइनल पॉइंट भी वही है। इन that case बच्चों डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा आपका जीरो के बराबर, ठीक है ना, डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा आपका जीरो के बराबर। ओके सर, समझ गए, डन हो गया, है ना। ये पूरा का पूरा डिस्टेंस है, इनिशियल से फाइनल ज्वाइन करा दो, डिस्प्लेसमेंट है, डन सर, बहुत बढ़िया। ओके सर, अब देखते हैं बेटा average speed, average velocity, average acceleration और इंस्टेंटेनियस क्या होता है, है ना। देखो मैं इस साइड लिख रहा हूं बेटा एवरेज, है ना। देखो ये टेबल में सारा आपको रिवाइज करवा दूंगा, फिर सीधा आपको क्वेश्चंस करवाऊंगा, ठीक है बेटा। देखो बच्चों इस साइड में लिख रहा हूं एवरेज, एवरेज, इधर मैं लिख रहा हूं बेटा इंस्टेंटेनियस। ओके, देखो बहुत बढ़िया रिवीजन हो जाएगा आपका एक ही स्लाइड में, इंस्टेंटेनियस। अब देखो अगर मुझे एवरेज में स्पीड निकालना है, एवरेज स्पीड है ना, एवरेज स्पीड, तो उसको बेटा ऐसे डिनोट करते हैं, v में ऐसे लगा दो आप, है ना, v यानी कि स्पीड, और ये क्या बता रहा है बेटा, ये ये एवरेज बता रहा है ये। तो एवरेज स्पीड का फॉर्मूला होता है जितना भी पार्टिकल ने टोटल डिस्टेंस ट्रैवल किया उसको आप जो है बेटा टाइम से डिवाइड कर दो। Distance upon time is average speed. Okay, इसका एक और फॉर्मूला है, देखो ऐसा भी लिख सकते हो आप, एवरेज स्पीड बराबर डिस्टेंस को लिख सकते हैं बेटा डेल्टा एक्स, टाइम को लिख सकते हैं डेल्टा टी, ठीक है। ये हो गया आपका एवरेज स्पीड। ओके, लेकिन यहीं पे अगर मैं इंस्टेंटेनियस पे आ जाऊं बेटा, इंस्टेंटेनियस स्पीड निकालना चाहूं मैं, है ना, तो मैं लिखूंगा बेटा v instantaneous. इसमें क्या है ना बेटा, छोटा सा डिस्टेंस अपॉन छोटा सा टाइम इंटरवल लेते हैं। तो ये डेल्टा एक्स जो था ना, ये बड़ा डिस्टेंस था, अब ये छोटा डिस्टेंस यानी कि dx बन जाएगा और ये टाइम भी छोटा सा यानी कि dt बन जाएगा। तो जब ये बहुत छोटा सा होता है, है ना, इनफाइनाइटेसिमल, छोटा सा आपने डिस्टेंस कंसीडर किया अपॉन छोटा सा टाइम, तो ये फॉर्मूला है, ठीक है। तो ये हो गया बेटा आपका स्पीड के ऊपर डिस्कशन, है ना, तो ये दोनों का आपका फॉर्मूला हो गया, ठीक है। अच्छा, अब क्योंकि देखो डिस्टेंस स्केलर है, है ना, डिस्टेंस स्केलर है, तो ये भी एक स्केलर क्वांटिटी है बेटा, speed is a scalar quantity, okay, speed is a scalar quantity, ठीक है सर, ठीक है सर। अब आते हैं बेटा वेलोसिटी पे, ठीक है, अब आते हैं बच्चों वेलोसिटी पे। देखो तो जैसे मैंने एवरेज स्पीड लिखा वैसे मैं लिखूंगा एवरेज वेलोसिटी। फर्क बस इतना आएगा बेटा कि ऊपर वेक्टर आ जाएगा, देखो ऊपर वेक्टर आ जाएगा, है ना। क्यों सर वेक्टर क्यों आ गया, वहां तो नहीं आया था? ऑब्वियसली क्योंकि ये वेक्टर क्वांटिटी है, velocity is a vector quantity बेटा। और जब मैं एवरेज वेलोसिटी निकालने जाऊंगा ना तो यहां पे आएगा डिस्टेंस की जगह पे डिस्प्लेसमेंट, है ना, यहां पे आ जाएगा बेटा डिस्टेंस की जगह पे displacement divided by time taken, ठीक है। तो एवरेज वेलोसिटी का फॉर्मूला आ रहा है delta x by delta t, but यहां पे आप लगा दो एरो, है ना। एरो क्या बता रहा है बेटा, देखो यहां डेल्टा एक्स के ऊपर कुछ नहीं है, मतलब ये स्केलर है तो ये डिस्टेंस हुआ। यहां भी डेल्टा एक्स ही है बट उसके ऊपर क्या है, वेक्टर है, यानी कि ये डिस्प्लेसमेंट हुआ, है ना। तो बस आप डिस्टेंस हटा के डिस्प्लेसमेंट लगाइए, ये वेलोसिटी बन जाता है एवरेज वाला। और अगर आपको इंस्टेंटेनियस चाहिए, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी चाहिए बेटा, देखो वेक्टर है मतलब वेलोसिटी, वेक्टर नहीं है मतलब स्पीड, है ना। ये स्पीड था, ये आपका स्पीड था, ये देखो ये स्पीड था पूरा, ये पूरा अपना वेलोसिटी चल रहा है बेटा। तो इंस्टेंटेनियस में क्या आ जाएगा, dx अपॉन dt, इसके ऊपर वेक्टर। चमक रहा है, बढ़िया रिवीजन हो रहा है एक टेबल के थ्रू, है ना। तो ये हुआ एवरेज स्पीड, इंस्टेंटेनियस स्पीड, ठीक है, एवरेज वेलोसिटी, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी, कोई दिक्कत नहीं है सर। अब आते बेटा एक्सेलरेशन पे, ठीक है ना, अब आते हैं बच्चों एक्सेलरेशन पे। तो एक्सेलरेशन ए से डिनोट किया जाता है, ये एक वेक्टर क्वांटिटी है बेटा, है ना, और इसका फॉर्मूला होता है change in velocity, change in velocity divided by time taken, ठीक है। तो जब आप एवरेज निकालोगे, एवरेज एक्सेलरेशन निकालोगे, तो आप क्या लिखोगे, देखो आप लिखोगे एवरेज एक्सेलरेशन बराबर, है ना, चेंज इन वेलोसिटी यानी कि delta v upon delta t, और ये वेक्टर क्वांटिटी है बेटा। इसको ऐसा भी लिख सकते हो, v final vector minus v initial vector divided by time taken, है ना, ऐसे ये फॉर्मूला बन जाएगा, ठीक है। कितना वेलोसिटी में चेंज आया डिवाइडेड बाय टाइम कितना लगा, ठीक है। अब सोचो ए वेक्टर इंस्टेंटेनियस क्या हो जाएगा, देखो यहां delta v by delta t लिया था, इंस्टेंटेनियस में छोटा सा चेंज लेते हैं बेटा, तो इसको हम लिखेंगे dv अपॉन dt, है ना, dv vector upon dt vector. ले बेटा एक स्लाइड में मैंने आपका एवरेज इंस्टेंटेनियस दोनों चीज रिवाइज करा दिया। ये एवरेज स्पीड का फॉर्मूला है, ये इंस्टेंटेनियस स्पीड हो गया, average velocity instantaneous velocity, average acceleration instantaneous acceleration, ठीक है। चलो फटाफट लिख लो बेटा इसको, फिर आगे बढ़े, क्वेश्चंस वगैरह सॉल्व करें इस पे जो भी आता है, है ना। हाँ जी चलो देखो, एक, एक बेसिक सवाल से हम लोग शुरू करते हैं, है ना। मान लो बेटा एक पार्टिकल है और ये एक सर्कल में मूव कर रहा है, है ना। आधा सर्कल मूव करके रुक गया, आधा सर्कल मतलब सेमी सर्कल, ठीक है। इसका जो रेडियस है बेटा, है ना, जो रेडियस है वो है मान लीजिए आप, अ, पाई मीटर, या चलो वन मीटर ले लेते हैं, वन मीटर ले लेते हैं, वन मीटर, ठीक है। आपसे बस इतना पूछा जा रहा है कि अगर यहां पे t बराबर जीरो था, यहां पे आते आते t बराबर टू सेकेंड हो गया, मतलब दो सेकेंड में यहां से यहां आ गया, तो what is the average speed, है ना, ये स्पीड है बेटा, वेक्टर नहीं लग रखा देखो, and what is the average velocity, देखो ये वेलोसिटी है। तो जब आप एवरेज स्पीड निकालने जाओगे, स्पीड है ना, ये स्पीड है, तो स्पीड क्या होता है बेटा, डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो यहां से यहां तक का डिस्टेंस कितना होगा भाई, यहां से यहां तक का डिस्टेंस कितना होगा भाई, सेमी सर्कल का length that is given by pi r, है ना, तो पाई आर हो गया वन, ठीक है, ये लेंथ हो गया पाई आर। अरे भाई पूरा सर्कल टू पाई आर होता है, तो सेमी सर्कल पाई आर होगा। अपॉन टाइम कितना है, दो सेकेंड, है ना, तो आपका वैल्यू आएगा pi by two metre per second, है ना, स्पीड का यूनिट क्या है, मीटर पर सेकेंड, ठीक है। अब निकालते हैं वेलोसिटी। वेलोसिटी में डिस्टेंस नहीं चाहिए बल्कि डिस्प्लेसमेंट चाहिए। डिस्प्लेसमेंट यानी यहां से डायरेक्टली इसको ऐसे ज्वाइन कराओ, ये व्हाइट लाइन आपका डिस्प्लेसमेंट देगा बेटा, और डिस्प्लेसमेंट होगा डायामीटर के बराबर, है ना, ये डायामीटर है बेटा, डायामीटर होता है रेडियस का डबल, यानी कि रेडियस का डबल हो गया टू, तो ऊपर आएगा बेटा डिस्प्लेसमेंट टू, नीचे आएगा टाइम भी two, one metre per second average velocity हो गई, ठीक है, डन। कोई दिक्कत कोई परेशानी हो ही नहीं सकती, कोई परेशानी है ना, हो ही नहीं सकती है कोई परेशानी। चलिए बेटा आगे बढ़ते हैं। चलिए हैंग हो गया क्या? हाँ, तो ये सब मैंने आपको एक ही टेबल में पढ़ा दिया है, है ना। A car covers first half of the distance between two places, 40 से फिर 60 से, एवरेज स्पीड निकालो। देखो मैं दो चीजें पढ़ाता हूं, ठीक है।
मैं लेफ्ट हैंड साइड में लिख रहा हूं बेटा कि कोई पार्टिकल इक्वल डिस्टेंस कवर कर रहा है, इक्वल डिस्टेंस कवर कर रहा है डिफरेंट स्पीड से, ठीक है। और यहां पे बेटा सेकंड में मैं लिख रहा हूं इक्वल टाइम के लिए ट्रैवल कर रहा है डिफरेंट स्पीड से, ठीक है, डिफरेंट स्पीड से। तो हमको दोनों में एवरेज स्पीड बतानी है। ध्यान से सुनना हुआ क्या, ठीक है। एक भाई साहब थे, एक भाई साहब थे, है ना, इस पॉइंट से चलना उन्होंने शुरू किया, मस्त किशोर कुमार के गाने चलाते हुए आगे बढ़ रहे थे बेटा, है ना। उनकी रफ्तार थी मान लो कुछ we one, ठीक है। उन्होंने आधा रास्ता तय कर लिया था, D by two distance cover कर लिया था। इतने में उनकी बीवी का फोन आया, कहां हो, कहां घूम रहे हो, घर पे नहीं हो, जल्दी आ जाओ। तो भाई साहब डर गए कि अरे बीवी का फोन आ गया है। तो आधा डिस्टेंस तो वो कवर कर चुके थे, जो हो गया वो तो हो गया, we one रफ्तार से स्लो चल रहे थे। अब उन्होंने अपनी स्पीड बढ़ा दी, उन्होंने बोला भाई अब अगर मैं जल्दी नहीं पहुंचूंगा तो बहुत दिक्कत हो जाएगी। तो अब बाकी का जो आधा डिस्टेंस है ना डी बाई टू, वो उन्होंने we to रफ्तार से कवर किया। तो पहला we one से कवर किया D by two distance, but अगला डी बाई टू उन्होंने we to से कवर किया। तो बेटा अगर आपको एवरेज स्पीड चाहिए तो what is the formula भाई? सर फॉर्मूला है कितना डिस्टेंस चला वो टोटल अपॉन उसको कितना टाइम लगा, ठीक है सर। तो बताओ तो कितना टोटल डिस्टेंस चला वो। देखो यहां डी बाई टू, यहां भी डी बाई टू, तो कहना इसे बेटा टोटल डिस्टेंस is D. हाँ sir total distance D, D by two plus D by two, है ना। अब देखो टाइम, तो आपको पता है बेटा कि स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम, है ना। तो टाइम बराबर distance upon speed, distance upon speed. तो सोचो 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 सोचो, यहां से लेके यहां तक जाने में कितना टाइम लगा होगा। इसको अगर मैं टी वन कहता हूं, है ना, फॉर्मूला क्या है डी बाई we. अच्छा यहां से यहां तक कितना डिस्टेंस कवर किया, डी बाई टू, तो डी के जगह पे क्या आएगा डी बाई टू, है ना। और कितनी स्पीड से कवर किया we one, तो यहां पे कितना आ जाएगा we one. समझ आ रहा है? किसी भी जर्नी को करने के लिए कितना टाइम लगता है, D by V, D by V. तो इस जर्नी में कितना डिस्टेंस है डी बाई टू, और वेलोसिटी कितनी है we one, तो D by two V one. तो अगर मैं टोटल टाइम निकालूं, यहां का टाइम कितना होगा, यहां का टाइम मैं टी टू बोल लेता हूं। अभी भी वो डी बाई टू ही कवर कर रहा है, डिस्टेंस डी बाई टू ही है, डिस्टेंस डी बाई टू ही है, लेकिन स्पीड है बेटा we to, तो यहां पे we to. तो जब आप टोटल टाइम निकालोगे तो इसको और इसको जोड़ दोगे, है ना, ये पहला टाइम, ये दूसरा टाइम, जोड़ दो बेटा, तो यहां आएगा D by two V one plus D by two V two. अब आप थोड़ा सा इसमें जब मैथ्स करोगे ना बेटा, तो एवरेज स्पीड का फॉर्मूला आता है two V one V two upon V one plus V two, जो कि आपको डायरेक्टली याद कर लेना है, ठीक है। Two V one V two upon V one plus V two, ठीक है बेटा।
Two V one V two upon V one plus V two. तो अगर पिछले क्वेश्चन की बात की जाए, बोलता है पहला हाफ डिस्टेंस कवर किया 40 से, यानी कि पहले रफ्तार थी बेटा 40, है ना, पहले डी बाई टू तक इतनी रफ्तार थी। अगला हाफ डिस्टेंस कवर किया 60 से, बीवी का फोन आ गया, जल्दी घर पहुंचना था, है ना, रफ्तार बढ़ा दी 60 डी बाई टू। हमसे पूछ रहा है बताओ एवरेज स्पीड कितनी होगी। तो देख भाई सिंपल है, two V one V two upon V one plus V two, बस सिंपली डाल दो, आंसर आ जाएगा two V one forty, V two sixty upon V one plus V two hundred, है ना, सिक्सटी प्लस फोर्टी यानी कि हंड्रेड, ठीक है सर। 24 है ना, तो ये हो गया दो सौ चालीस इंटू दो, चार सौ अस्सी अपॉन आपका सौ, एक जीरो और आ जाएगा यहाँ पे, है ना, दो जीरो है तो ये दो जीरो कैंसिल हो गए, आंसर आ रहा है बेटे 48 मीटर पर सेकेंड, है ना। तो अगर इक्वल डिस्टेंस कवर करता है पार्टिकल, इक्वल डिस्टेंस डिफरेंट रफ्तार से, तो एवरेज का फॉर्मूला ये है, ठीक, डन सर। अब इधर आ जाओ एक बार, है ना, बोल रहा है इक्वल टाइम के लिए कवर किया डिफरेंट रफ्तार से, इक्वल टाइम यानी कि मान लो बेटा यहां से चला वो, है ना, v1 रफ्तार से चला, ठीक। अब देखना इक्वल टाइम मतलब हो सकता है बेटा वो टी टाइम तक v1 से ही चलता रहा, मान लो टी, टी टाइम कुछ भी हो सकता है, एक घंटा, दो घंटा, तीन घंटा, व्हाटएवर, है ना, v1 से चलता रहा। उसके बाद वही हुआ बेटा, बीवी का कॉल आ गया, अगला टी टाइम उसने रफ्तार कर दी v2। तो देखो इस बार डिस्टेंस इक्वल नहीं है, देखो पिछले बार डिस्टेंस इक्वल था, d by two, D by two बराबर बराबर डिस्टेंस चल रहा था वो अलग अलग रफ्तार से, बट इस बार क्या है बेटा, टाइम इक्वल है, टाइम देख रहे हो, v1 से t तक चला, फिर v2 से t तक चला, समझ में आ रहा है, टाइम इक्वल है। हाँ, इसमें अगर मैं एवरेज निकालूंगा तो देखो वही होगा ना, टोटल डिस्टेंस कितना चला वो, है ना, एंड डिवाइडेड बाय उसको टोटल टाइम कितना लगा। बेटा देख टोटल टाइम तो टू टी है, वो तो तेरे को दिख रहा है, है कि नहीं यार, यहां से टी, यहां से टी, तो टू टी। हाँ सर, डिस्टेंस कैसे निकालोगे? तो भाई देखो स्पीड बराबर डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो डिस्टेंस बराबर v into T, है ना, v बराबर d by T, तो d बराबर v into T, v into T, तो यहां का डिस्टेंस कितना हुआ यहां से यहां तक, v one T, सही है ना, इतना डिस्टेंस चला वो, v into T करो, v into T करो, हाँ तो पहले डिस्टेंस चला v one T, यहां कितना चला बेटा v to T, तो यहां का डिस्टेंस हो गया v to T. तो देखो जब आप इसको सॉल्व करोगे, है ना, जब आप इसको सॉल्व करोगे रिजल्ट याद रखना है अपने को क्या आता है। देखो t तो कॉमन आके कैंसिल हो जाएगा बेटा, आपको मिलेगा v1 plus v two divided by two, simple. अच्छा तो एवरेज स्पीड आती है v1 plus v2 upon two. कब? कब? जब आप इक्वल टाइम के लिए ट्रैवल करते हैं अलग अलग रफ्तार से। लेकिन अगर आप इक्वल डिस्टेंस कवर करते हैं अलग अलग रफ्तार से तो ये आंसर आता है, है ना। तो ये दो फॉर्मूले बेटा एवरेज के, कृपया दोनों फॉर्मूला याद रखिए, डिपेंडिंग ऑन द सिचुएशन लगा दीजिए, ठीक है। चलिए बेटा ये क्वेश्चन हो ही गया अपना, है ना। इसको ट्राई करना। Particle covers each one third of the total distance with speed v1, v2 and v3 respectively. Find the average speed of the particle. बताओ average speed of the particle, है ना। बताइए क्या आंसर है भाई। डी है, है ना, डी है, बिल्कुल डी सही है। देखो कई बच्चे इसको ऐसे भी सोचते हैं कि सर मान लो उसने डी बाई टू कवर किया we one से, फिर उसने डी बाई टू कवर किया आपका we to से, तो आपने बोला था सर एवरेज होगा, एवरेज होगा two V one V two upon V one plus V two, यही पढ़ाया था सर आपने, है ना। तो सर अगर तीन है बोल रहा है वो, each one third, D by three, D by three, D by three, तीन आ गए। तो कई बच्चे बोलते हैं सर तो मेरा आंसर तो ऐसा आ जाएगा sir three V one V two V three, है ना, टू के जगह three, V one V two V three, और यहाँ पे V one plus V two plus V three. ऐसा कई बच्चे सोचते हैं कई बार, है ना। बट ये बेटा गलत आता है, ये गलत है, ये आंसर नहीं आएगा आपका। इनफैक्ट जब आप तरीके से इसको सॉल्व करोगे, है ना, और तरीका क्या है देखो, तरीका ये है, ऊपर आप लिखोगे टोटल डिस्टेंस, तो मैं एक बार करके बता देता हूं। मान लो टोटल डिस्टेंस थ्री डी है, तो उसका वन थर्ड यानी कि डी, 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 है ना, पहला डी वो चला we one से, दूसरा डी वो चला we to से, तीसरा डी वो चला we three से। तो जब आप एवरेज निकालोगे बेटा, एवरेज, तो आप ऊपर क्या लिखोगे, total distance three D, D D D, three D, ठीक, अपॉन टाइम टेकन। तो यहां पे कितना टाइम लगा बेटा, डी अपॉन we one, यही तो है ना टाइम, डी बाई we. यहां कितना लगा बच्चे, डी अपॉन we to, यहां लगा डी अपॉन we three, है ना। जब आप इसको सॉल्व करोगे, डी तो चलो कैंसिल हो गया, डी तो चलो ऊपर नीचे से कैंसिल हो गया, ठीक है ना, ऊपर बचा three upon V one V two V three LCM हो गया बेटे, V one V two V three आपका एलसीएम हो गया। अब देखो यहां पे क्या बचा, we one है, V one V two V three LCM है, we one we one cancel हुए, क्या बचा, we to we three, अच्छा V two V three plus V two cancel हुआ, we to cancel हुआ, क्या बचा, we one V three, okay. यहां पे देखो we three cancel हुआ, क्या बचा, we one we to.
जब ये ऊपर जाएगा तो बनेगा three V one V two V three upon, इसको छाप दो, है ना, so V two V three plus V one V three plus V one V two, है ना। So D is the answer. एक चीज और बताता हूं मैं आपको, हमेशा कहता हूं बेटा, इस टाइप के जो सवाल होते हैं ना, जो न्यूमेरिकल वैल्यू में नहीं है बल्कि वी और इसमें है, ये बेटा यूनिट से भी कई बार सॉल्व हो जाते हैं। देखो मेरे को क्या निकालना है, मेरे को निकालना है एवरेज स्पीड, है ना, एवरेज स्पीड, उसकी यूनिट क्या होनी चाहिए, आंसर जो आएगा मेरा एवरेज स्पीड का, उसका यूनिट होना चाहिए बेटा मीटर पर सेकेंड। अब तुमको देखो दो ही ऑप्शन में डाउट है, तुमको लग रहा है क्या पता ये वाला सही हो, जबकि ये गलत है, है ना, ये गलत है। तुम यूनिट से चेक कर लो बेटा। देखो ऊपर velocity into velocity into velocity, तीन बार वेलोसिटी का मल्टीप्लीकेशन हुआ है ऊपर, ऊपर, तो ऊपर का यूनिट आएगा बेटा मीटर पर सेकेंड का क्यूब, है ना, तीन बार आ गया। अब नीचे देखो वेलोसिटी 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 जुड़े हैं, तो वेलोसिटी क्या होता है मीटर पर सेकेंड, ये भी मीटर पर सेकेंड, ये भी मीटर पर सेकेंड, तीनों जुड़ेंगे तो भी मीटर पर सेकेंड। अब ये एक ही पावर तो कैंसिल हो रहा है, मतलब इसका जो यूनिट आ रहा है वो आ रहा है मीटर पर सेकेंड का होल स्क्वायर। क्या ये कभी भी एवरेज हो सकता है दुनिया में? नहीं हो सकता भाई। एवरेज स्पीड का यूनिट ये होना चाहिए, ये तो गलत यूनिट दे रहा है मुझे। ऊपर वेलोसिटी का क्यूब है, नीचे वेलोसिटी है, है ना, तो मीटर पर सेकंड का cube, metre per second, metre per second square आ रहा है, गलत है। जबकि इसको आप जब देखोगे तो ये बिल्कुल सही आएगा। देखो ऊपर तीन बार मल्टीप्लाई हुआ तो ऊपर बचेगा मीटर पर सेकंड का क्यूब, नीचे क्या बचेगा बेटा, देखो ये दोनों दो बार मल्टीप्लाई हुआ तो मीटर पर सेकंड का स्क्वायर, है ना, मीटर पर सेकंड का स्क्वायर। अब सही है सर, ये दो पावर यहां से कैंसिल हुआ, यहां पे एक पावर बचा, आंसर आ जाएगा मीटर पर सेकंड। तो you can also check from, from unit, time बच जाएगा, एक्यूरेसी बढ़ जाएगी, ठीक है। चलिए बेटा आगे बढ़ते हैं, आइए। अ, एक पार्टिकल है बेटा, ठीक है, ईस्ट की तरफ चलता है, ओके, पंद्रह की रफ्तार से दो सेकंड के लिए ईस्ट की तरफ चला, फिफ्टीन की रफ्तार से कितने सेकंड के लिए बेटा, दो सेकंड के लिए। फिर वो नॉर्थ की तरफ मुड़ गया पांच की रफ्तार से आठ सेकंड के लिए। तो बोल रहा बताओ एवरेज स्पीड कितना है। देखो मैं बताता हूं आपको, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ तो पता ही होगा बेटा, है ना। ये ईस्ट है, ये आपका नॉर्थ है, ये आपका वेस्ट है और ये आपका साउथ है, ठीक है। और ये पूरा अपना हॉरिजॉन्टल प्लेन पे है, है ना, वर्टिकल प्लेन पे नहीं है। ऐसा नहीं होता कि नॉर्थ ऊपर होता है, ऐसे होता है, ऐसे हॉरिजॉन्टल पे, इधर ईस्ट है इधर नॉर्थ है, बट हाँ ड्रॉ करने के लिए हम लोग ऐसे बना लेते हैं, ठीक है। ये हॉरिजॉन्टल प्लेन है बेटा।
हॉरिजॉन्टल प्लेन, ठीक है, ऐसे। अच्छा, तो उसने बोला कि पहले वो पार्टिकल ईस्ट की तरफ जा, जाता है, है ना, रफ्तार है 15, टाइम है 2 सेकेंड। तो सोचो यार कितना डिस्टेंस कवर करेगा कोई पार्टिकल, v into T, यही होता है ना एवरेज, मतलब कांस्टेंट स्पीड से आप चलेंगे तो डिस्टेंस कवर्ड होगा v into T. तो सोचो 15 की रफ्तार से 2 सेकंड के लिए वो ईस्ट की तरफ गया, तो इसका मतलब 15 दूनी 30, 30 मीटर चला होगा बेटा। हाँ सर, तो ईस्ट की तरफ वो चला 30 मीटर, समझ आ रहा है? 15 की रफ्तार से 2 सेकंड तक ट्रैवल करा तो 30 मीटर चला। फिर वो क्या बोलता है देखो, फिर चलता है नॉर्थ की तरफ 5 और 8, तो बेटा 5 की रफ्तार से 8 सेकंड तक वो नॉर्थ की तरफ गया, तो 8 इंटू पांच कितना हो गया, 40, तो 40 मीटर वो नॉर्थ की तरफ गया बेटे। अब मुझसे पूछ रहा बताओ एवरेज स्पीड कितनी है, तो देखो यार एवरेज स्पीड होगा जितना भी डिस्टेंस कवर किया पार्टिकल ने डिवाइडेड बाय टाइम जितना भी लगा। तो कितना डिस्टेंस कवर किया, डिस्टेंस तो पाथ लेंथ होता है, 30 प्लस 40 यानी कि 70, है ना, 70। टाइम कितना लगा, यहां पे 8 सेकंड लगे थे, यहां पे 2 सेकंड लगे थे, है ना, तो 8 और 2 10, 10 से डिवाइड कर दो 7 मीटर पर सेकंड। अच्छा, इसी में अगर मुझसे सर एवरेज वेलोसिटी पूछ लेता तो, तो बेटे आप यहां पे लिखते डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, डिस्प्लेसमेंट लिखते फिर आप एवरेज वेलोसिटी में, और डिस्प्लेसमेंट कैसे निकालते सर, तो यहां से यहां डायरेक्टली ऐसे ज्वाइन करा देते, है ना। अब इतना पाइथागोरस ट्रिपलेट तो आपको आता है कि एक राइट एंगल ट्रायंगल में अगर ये 30 है, ये 40 है, तो ये 50 होगा। पाइथागोरस थ्योरम से आप निकाल सकते हो, बट ये आपको याद होना चाहिए बेटा, डायरेक्ट ये वाला ट्रायंगल तो सबको याद होता है, है ना। तो 50 आ जाएगा बेटा डिस्प्लेसमेंट, और टाइम लगा कितना, 8 और 2 10, तो एवरेज वेलोसिटी आ जाएगी आपकी 5 मीटर पर सेकेंड। क्लियर है? क्लियर है बेटा? यस, चलो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ये वाला क्वेश्चन अच्छा है बच्चों, इसको एक बार ट्राई करेंगे। आपको ये क्वेश्चन जो है टेस्ट में भी देखने को मिलते होंगे, है ना। टेक्निकली स्पीकिंग बेटा ये एक्चुअली 2D का प्रॉब्लम है, बट बेसिक नॉलेज ही चाहिए इसको करने के लिए, तो हम इसको यहां पे भी डेफिनेटली कर सकते हैं। एक अच्छा टॉपिक अपना कवर हो जाएगा। देखो बोल रहा है एक बॉडी है जो मूव कर रही है वेलोसिटी 30 से टुवर्ड्स ईस्ट, ठीक है। ये देखो ऐसे जा रही है, ऐसे इसकी वेलोसिटी है 30 मीटर पर सेकेंड ईस्ट की तरफ, है ना, ये ईस्ट हो गया।
लेकिन 10 सेकंड बाद उसको कुछ तो सूझा है ना, 10 सेकंड के बाद उसने नॉर्थ की तरफ मुड़ गया वो पार्टिकल। देखो लिखा है ना, वेलोसिटी बिकम्स टुवर्ड्स नॉर्थ, कितना 40 है ना। ये एक्चुअली गदर के सनी देओल हैं, ये आराम से चल रहे थे, मैं निकला ओ गड्डी लेके रस्ते पर ओ सड़क में एक मोड़ आया, मैं उत्थे दिल छोड़ आया, वही हुआ है, है ना। ऐसे जा रहे थे, मोड़ आया, मुड़ गए। ठीक है, हमें क्या निकालना है? Average acceleration. अब बच्चा बोलता है सर देखो एवरेज एक्सेलरेशन का फॉर्मूला है sir v final minus v initial upon time. तो सर देखो सर फाइनल वेलोसिटी 40 लो, इनिशियल वेलोसिटी 30 ये रहा, अपॉन टाइम कितना लगा 10 सेकंड, सॉल्व कर दिया 40 माइनस 30 10, 10 बाई 10 1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। गलत है, ये गलत है। अगर आपने भी ऐसे किया है, है ना, कि सर यही तो आपने पढ़ाया था v final minus v initial upon time, तो v final ये रहा 40, v initial ये रहा सर 30, है ना, 40 30 डिवाइडेड बाई 10, तो ये गलत है बेटा। अब सही क्या है सर, क्या गलत है इसमें और सही तरीका क्या है, दोनों बताइए आप मुझे। देखो बेटा वेलोसिटी एक वेक्टर क्वांटिटी है। वेलोसिटी कैसी क्वांटिटी है बेटा? वेक्टर है। यहां पे वेक्टर है, यहां पे भी वेक्टर है। आपने वेक्टर में एक चीज सीखी होगी बेटा कि मान लीजिए एक फोर्स इधर लग रहा है 5, एक फोर्स इधर लग रहा है 5, तो इनका रिजल्टेंट 10 नहीं होता है, समझ रहे हो? इनका रिजल्टेंट जो होता है वो 10 नहीं होता है, बल्कि इनका रिजल्टेंट अगर आपने वेक्टर पढ़ा है ये फाइव रूट टू होता है, है ना। तो ठीक उसी प्रकार अगर एक वेक्टर 30 इधर है, एक वेक्टर 40 इधर है, उनको मुझे घटाना है तो ये 10 नहीं आएगा, कुछ और आएगा। कितना आएगा वो देखते हैं, है ना। अब देखो यार, इसको करने का तरीका सीखो और इस टाइप के सारे सवाल आपको इसी तरीके से सॉल्व करने हैं। आप क्या करो ना बेटा, इसको वेक्टर फॉर्म में लिख दो इस वेलोसिटी को। ये आपका v final है ना, इसको आप वेक्टर फॉर्म में कैसे लिखोगे? इसका मैग्नीट्यूड 40 है जी सर, डायरेक्शन देखो y axis है क्या, y axis मान लो इसको, तो ये हो गया j cap, सही है बेटे, ये हो गया आपका j cap, इसको y axis मान लो, j cap, y axis का यूनिट वेक्टर j cap होता है। इसको बेटे आप इनिशियल वेलोसिटी बोल दो, 30 हो गया, आई कैप बोल दो बेटे, आई कैप, देखो x axis है ना तो आई कैप। अब यहां पे डाल दो आप सारी चीजें, देखो तो v final हो गया आपका 40 j cap minus v initial हो गया आपका 30 i cap divided by time हो गया 10। चलो इस 10 ने एक एक जीरो उड़ा दिया, यहां से जीरो, यहां से जीरो, यहां से जीरो उड़ गया। तो बेटे जो एक्सेलरेशन वेक्टर आ रहा है ना बेटा, वो आ रहा है four J minus three I.
अब जैसे तुम देखोगे कि एक में जे है एक में आई, तुम्हारा घटाने का मन नहीं करेगा, क्योंकि घटाओगे तो जे और जे को आपस में घटाओगे, आई और आई को आपस में घटाओगे, ये तो बेटा अलग अलग है, कैसे घटा दोगे, है ना। तो यही आपका एक्सेलरेशन वेक्टर है। और अगर यहां से आप मैग्नीट्यूड चाहते हैं एक्सेलरेशन का, मैग्नीट्यूड चाहते हैं, तो उसका फॉर्मूला क्या होता है, अंडर रूट ऑफ, कोई भी वेक्टर का मैग्नीट्यूड कैसे निकालते हो, under root of x square plus y square plus z square. X यानी कि आई का कोफिशिएंट, तो थ्री का स्क्वायर नाइन हो गया, है ना, एक्स स्क्वायर, आई का कोफिशिएंट एक्स होता है, x square plus y square यानी कि फोर का स्क्वायर यानी कि सिक्सटीन। सॉल्व करोगे बेटा रूट पच्चीस यानी कि पांच मीटर पर सेकेंड आ जाएगा। समझ में आ रही बात, है ना बेटा, पांच मीटर पर सेकेंड एक्सेलरेशन आ जाएगा। तो प्लीज आज के बाद जब भी ऐसे डायरेक्शन अलग अलग हो, सीधा ऐसे मत करना कि 40 माइनस थर्टी टेन अपॉन टेन वन कर दिया, नहीं, इसको लिखना 40 j depending on direction, 30 i है ना, 10 10 कैंसिल हुआ, ठीक है, फोर जे माइनस थ्री आई, अब इसका आप मैग्नीट्यूड निकाल लो, आंसर आ गया, डन। एक और चीज पूछते हैं बेटा कि एक्सेलरेशन की डायरेक्शन किधर होगी, है ना। देखो मैं आपको चार ऑप्शन देता हूं, फाइव तो चलो मैग्नीट्यूड आ गया, मैं चारों में चलो फाइव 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 लिख देता हूं, ठीक है, ईस्ट फिर नॉर्थ, है ना। तो पहला ऑप्शन देता हूं बेटा नॉर्थ ईस्ट, दूसरा ऑप्शन मैं देता हूं बेटा आपको वेस्ट साउथ, है ना, तीसरा ऑप्शन है बेटा नॉर्थ वेस्ट, और चौथा ऑप्शन है बेटा क्या बच गया, नॉर्थ ईस्ट हो गया, है ना, वेस्ट साउथ हो गया, फिर आपका नॉर्थ वेस्ट हो गया, अभी एक बच रहा है ईस्ट साउथ, है ना। बताओ कौन सा सही है, किधर होगा, बताओ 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 किधर होगा। एक्सेलरेशन का मैग्नीट्यूड तो फाइव आया, डायरेक्शन किधर होगा? इसमें भी आप गलती करते हो, आप बोलते हो अच्छा पहले ईस्ट जा रहा था फिर नॉर्थ, तो नॉर्थ ईस्ट, नहीं, यहां से पता चलता है कि डायरेक्शन ऑफ एक्सेलरेशन किधर है। देखो क्या आया एक्सेलरेशन वेक्टर बेटा, सर एक्सेलरेशन वेक्टर आया है four J minus three I. अगर मैं ऐसे कार्टेशियन बना लूं, ये आई कैप है, ये माइनस आई है, ये जे कैप है, ये माइनस जे है। तो देख बेटा मेरा जो वेक्टर है ना उसमें जे पॉजिटिव है और आई नेगेटिव है, यानी कि पॉजिटिव वाई, जे पॉजिटिव मतलब पॉजिटिव वाई, पॉजिटिव वाई और नेगेटिव एक्स, नेगेटिव एक्स तो इधर है ना। तो देखो आई में आएगा माइनस थ्री, जे में आएगा प्लस फोर, इनको आप ज्वाइन कराओगे बेटा यहां पे आएगा, यानी कि एक्सेलरेशन इधर है। और ये हो गया आपका नॉर्थ साउथ वेस्ट ईस्ट। तो किधर आ रहा है एक्सेलरेशन भाई?
नॉर्थ वेस्ट में आ रहा है, नॉर्थ वेस्ट में आ रहा है। क्लियर हुआ? नॉर्थ वेस्ट में आ रहा है, ठीक है। इसका एक, एक एग्जाम्पल भी मैं आपको हमेशा देता हूं, बढ़िया आपको क्लैरिटी आएगी बेटा। सर्कुलर मोशन में आप जानते हैं, मान लीजिए यहां की वेलोसिटी v है, है ना बेटे, यहां की वेलोसिटी v है, यहां की वेलोसिटी भी v है, है ना। तो देखो ये ईस्ट, ये नॉर्थ, लेकिन यहां पे एक्सेलरेशन कैसे काम करता है, ऐसे ऐसे, है ना, देख रहे हो, इधर आ रहा है, इधर आ रहा है, कुछ कुछ वैसा ही तो है, इधर लग रहा है एक्सेलरेशन नॉर्थ वेस्ट में, पहले ईस्ट में था फिर नॉर्थ में गया, लेकिन जो एक्सेलरेशन है वो ऐसे पीछे की तरफ लग रहा है। कुछ कुछ वैसा ही हुआ कि इस क्वेश्चन में, हमारे क्वेश्चन में भी देखो एक्सेलरेशन पीछे है ना, और वेलोसिटी ऐसे थी, ऐसे जाके ऐसे, तो एक्सेलरेशन पीछे, ठीक है ना। तो सर्कुलर मोशन से आप इसको रिलेट भी कर सकते हो, ठीक है। चलो बेटा आगे बढ़ते हैं, आ जाओ। अगला टॉपिक अपना कैलकुलस। कैलकुलस मतलब बेटा डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन। इसकी नीड कब पड़ती है और कैसे इसको अप्लाई करना है, देखो दोनों चीजें मैं आपको बताता हूं। जब भी आपका एक्सेलरेशन कांस्टेंट ना हो तो आप इंटीग्रेट, डिफरेंशिएट ये सब करते हो, ठीक है। तो सर एक्सेलरेशन अगर कांस्टेंट होगा तो क्या करते हैं? अगर कांस्टेंट एक्सेलरेशन दिखा, अगर कांस्टेंट एक्सेलरेशन दिखा तो फिर आप तीन इक्वेशन यूज करते हो, v बराबर u plus A T, है ना, s बराबर ut plus half A T square, v square बराबर u square plus two A S, है ना। ये तीन मेन इक्वेशंस हैं, है ना, और भी मॉडिफाइड वाले हैं, है ना, बट ठीक है, ये तीन आपके मेन इक्वेशंस हैं। लेकिन ये कब लगाना है, इसको काइनेमेटिक इक्वेशन बोलते हैं बेटा, इसको बोलते हैं बेटा काइनेमेटिक इक्वेशन। कब लगाना है भाई? तब लगाना है जब एक्सेलरेशन क्या हो, कांस्टेंट हो। तो सर अगर एक्सेलरेशन कांस्टेंट नहीं है तो, तो बेटा आपके पास जो बेसिक डेफिनेशंस हैं वही यूज होंगी, जैसे कि वेलोसिटी बराबर dx by dt। तो मान लो x देके v पूछ रहा है तो ये लगाओ। इसी से एक और बन सकता है बेटा, यहीं से देखो dx बराबर v dt, ऐसा भी बोल सकते हैं। अच्छा, इसको डिफरेंशिएशन बोलते हैं, राइट, और इसको इंटीग्रेशन बोलते हैं। इसको डिफरेंशिएशन बोलते हैं, इसको इंटीग्रेशन बोलते हैं। अब सब में मैं एक एक छोटा छोटा एग्जांपल लेते जाता हूं, आपको एकदम से क्लियर हो जाएंगी चीजें, है ना बेटा? यस सर, मेरे को एकदम से क्लियर हो जाएंगी सर, आप एक छोटा छोटा एग्जांपल लेते जाओ। देखो मान लो इससे पे मैं एग्जांपल लेता हूं बेटा, है ना, मैं बोलता हूं x बराबर two t square plus five है, वेलोसिटी निकालो, ठीक, x given है, वेलोसिटी निकालो, ठीक है, अभी निकालते हैं। देखो तो वेलोसिटी हो जाएगा बेटे dx upon dt, ठीक है सर, तो ये बनेगा d upon dt, यहां पे x की वैल्यू डाल दो two t square plus five, ये बेटा डिफरेंशिएशन है। टू टी स्क्वायर का डिफरेंशिएशन क्या होगा बेटे, पहले तो टू बाहर आएगा, टी स्क्वायर का हो जाएगा टू टी, फाइव देखो कांस्टेंट है उसका हो गया जीरो, आपका आंसर आ रहा है बेटा फोर इंटू टी, ये आ गई आपकी वेलोसिटी। बोलो हाँ या ना भाई, फोर टी आ गया, बिल्कुल सर। सर इसका भी एग्जांपल करा दो सर। अब देख बेटा, मान ले तेरे को v given है two t square, two t square है ना, ऐसा कुछ गिवन है मान ले टू टी स्क्वायर। अब तेरे से पूछ रहा है डिस्प्लेसमेंट, तो तू क्या करेगा बेटे, डिस्प्लेसमेंट बराबर v dt होता है, v मेरे को गिवन है, डिस्प्लेसमेंट मुझे निकालना है, इंटीग्रेट करेंगे, है ना, जो भी टाइम लिमिट गिवन है, अगर टाइम लिमिट गिवन है तो लगा देंगे। मान लो बोल रहा है कि जीरो से एक सेकंड का टाइम लिमिट है, मान लो ऐसा गिवन है कि जीरो से एक सेकंड का है, ठीक है ना। इंटीग्रेशन एंड डिफरेंशिएशन रिमूव हो चुका है बेटा, ऐसे चक्करों में बिल्कुल मत रहना, है ना, कि इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन रिमूव हो चुका है। बहुत पीडीएफ्स ऐसी सर्कुलेट हुई है मार्केट में जिसमें यह भी लिखा हुआ है कि करंट इलेक्ट्रिसिटी में सीरीज पैरेलल रिमूव हो चुका है। सोचो अगर सीरीज पैरेलल रिमूव हो गया तो बचा क्या फिर, कैसे पढ़ोगे current electricity? Integration differentiation remove हो गया तो तुम कैसे क्वेश्चन करोगे बेटा? सब कुछ करके जाओ। जेईई मेंस में रोलिंग मोशन भी आया था, मैं बता देता हूं तुमको, है ना, यस। तो इसलिए प्लीज ऐसी बातें ना करें बेकार वाली, ठीक है। जीरो से वन का इंटीग्रेशन लिमिट हो गया बेटा। अब देखिए इसको डिफरेंशिएट करेगा, ये डिस्प्लेसमेंट बन जाएगा, ये डिस्प्लेसमेंट बन गया बराबर, यहां पे आ जाएगा बेटा v, v है आपका two t square d t, zero से लेके वन, है ना। टू जो है कांस्टेंट है, बाहर आ गया, बाहर आ गया सर, ठीक है सर। टी स्क्वायर का इंटीग्रेशन क्या होता है, टी क्यूब बाई थ्री होता है, जीरो से वन होता है ना, टी स्क्वायर का टी की power n plus one upon n plus one. अब देखो बस आप वन लगाओगे तो ये वन बाई थ्री बनेगा, आपका आंसर आ जाएगा टू बाई थ्री, है ना, मीटर। तो मैंने आपको ये समझा दिया कि भाई अगर आपको मान लो x given है तो आप v निकाल सकते हो इस फॉर्मूले से, लेकिन अगर उल्टा है, v given है x निकालना है तो भी यहीं से आएगा, इंटीग्रेट करके आएगा। तो वो आपको सोचना पड़ेगा यार कि कौन सा इक्वेशन मैं लगाऊं, है ना। तो ये एक पहला हो गया, ठीक है। दूसरा देखो बेटे, अब आप वेलोसिटी निकालना सीख चुके हैं, एक्सेलरेशन सीख लीजिए। एक्सेलरेशन होता है बेटा dv by D T, तो अगर मैं v दे दूं तो आप a निकाल लोगे डिफरेंशिएट करके, और dv बराबर मैं लिख सकता हूं बेटा a dt, a दे दूं तो आप वेलोसिटी निकाल लोगे, चेंज इन वेलोसिटी निकाल लोगे, है ना, बिल्कुल सर। तो यही कुछ तीन चार फॉर्मूले हैं जिनका इस्तेमाल हमें करना होता है, ठीक है। अब देखो एक क्वेश्चन, Initial velocity of the particle is u, initial velocity आपका u है t बराबर जीरो पे, है ना। Acceleration is given by f, acceleration को वो a नहीं बोल रहा है बेटा, f बोल रहा है। F क्या है सर? एक्सेलरेशन है, ठीक है ना, ये एक्सेलरेशन है। और f की वैल्यू है बेटा at, जहां पे a constant है, है ना, ये जो a है ये कांस्टेंट है। एक बात बताओ, क्या एक्सेलरेशन कांस्टेंट है? नहीं सर, एक्सेलरेशन तो ये है सर, ये तो टाइम पे डिपेंड कर रहा है। देखो at, a is a constant, ये टाइम पे डिपेंड कर रहा है, एक्सेलरेशन is not constant. तो बताइए कौन सा रिलेशन सही है इनमें से? अब बच्चा भावुक हो जाता है, है ना, आंखों से आते हैं आंसू, झर झर झरने की तरह बहते हैं, और बोलता है अरे वाह, काइनेमेटिक इक्वेशन आया है क्वेश्चन में, v बराबर u plus A T, यही तो होता है, सर ने तो पढ़ाया था मुझे। लेकिन सर ने एक बात और बोली थी बेटा कि ये तब लगाना है जब आपका एक्सेलरेशन यानी कि f, यहां पे f कह लो, जब f कांस्टेंट हो तब लगाना होता है। यहां पे है क्या कांस्टेंट बताओ, है क्या कांस्टेंट बताओ? नहीं है सर, f बराबर at है, टाइम डिपेंडेंट है, टाइम डिपेंडेंट है, है ना। आपका आंसर A आ रहा है, अभी चेक कर लेते हैं, मेरे ख्याल से B आएगा, चलो देखते हैं जो भी आ रहा है, है ना, याद थोड़ी बेटा आंसर, देखते हैं क्या आता है। तो कैसे करें सर अब इसको, v बराबर u plus A T तो नहीं लगा सकते, है ना, नहीं लगा सकते क्योंकि कांस्टेंट एक्सेलरेशन नहीं है। तो कैसे करेंगे सर फिर इसको, देख बेटा मैं बताता हूं कैसे करेंगे। तुम लिखोगे एक्सेलरेशन बराबर dv अपॉन dt, ऐसा लिखोगे, ठीक है। ये एक्सेलरेशन है f बराबर dv अपॉन dt, ठीक है सर। अब क्या करोगे तुम, इसको ऐसे लिख लो बेटा, dv बराबर f dt लिख लो, लिख सकते हो ना, वेलोसिटी बराबर f dt, देखो f गिवन है इसलिए ऐसा लिख रहे हैं। अच्छा, इसको भी इंटीग्रेट, इसको भी इंटीग्रेट। वेलोसिटी की लिमिट कहां से होगी सर, u से लेके v, है ना, इनिशियल से लेके फाइनल। और सर टाइम की लिमिट जीरो से लेके t, उसने बोला है ना जीरो से चला और t टाइम तक निकालना है, तो जीरो से t, u से v। अच्छा, इसको जब आप इंटीग्रेट करोगे तो ये बन जाएगा आपका v माइनस you, है ना, इंटीग्रेट करने से v आएगा, लिमिट लगाओगे v माइनस you. अच्छा f कितना गिवन है भाई, ये रहा f, a into t d t, zero से लेके t। अच्छा जी, अब इसको सॉल्व करते हैं। ये रहा आपका v माइनस you बराबर a, बेटा कांस्टेंट है, a is a constant, तो a बाहर आ गया, a बाहर आ गया, अंदर बचा बेटा t dt। t dt का इंटीग्रेशन होता है बच्चे t square by two, t square by two, limit लगाओगे जीरो से t, इतना ही आ जाएगा t square by two. Hence v बराबर u plus a t square upon two.
समझ गए? अच्छा अब मेरी बात सुनना, कई लोग ए बोल रहे थे, ए शुरू में आपने देखा था, कई लोग ए बोल रहे थे। मेरी अंडरस्टैंडिंग कहती है उन्होंने क्या किया है मैं बताता हूं। उन्होंने शायद ये वाला फॉर्मूला लगाया, v बराबर u plus A T, और ये जो एक्सेलरेशन है ना उसके जगह पे शायद ये रिप्लेस कर दिया सीधा सीधा ए टी, है ना, तो A T into T, A T square हो गया। गलत है बेटा। पहली बात बेटा, आप ये इक्वेशन यूज कर ही नहीं सकते हो। V बराबर u plus A T आप यूज कर ही नहीं सकते हो। क्यों नहीं कर सकता सर मैं? क्योंकि ये कांस्टेंट एक्सेलरेशन नहीं है, तो आपको ऐसे ही सॉल्व करना है, वरना आपका आंसर गलत आ जाएगा। एक बार जल्दी से दिल बना दीजिए अगर ये क्लियर हुआ है, है ना। तो dv बराबर एफ डी टी, है ना, ये हो गया v minus U, F क्या वैल्यू डाला ए टी, ए बाहर आया, t square by two integration हुआ, ये आंसर है। ठीक है, कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं है ना? चलो आगे बढ़ते हैं बेटा, आगे बढ़ते हैं बेटा, चलो आगे बढ़ते हैं। बोल रहा है एक्स इतना है, है ना, how long would the particle travel before coming to rest. देखो बेटा, कमिंग टू रेस्ट मतलब वेलोसिटी कितना, जीरो, मतलब ये कंडीशन मेरे को यूज करनी है कि वेलोसिटी जीरो कब होगी। रेस्ट का मतलब क्या होता है, वेलोसिटी जीरो। अच्छा ये तो मेरे को एक्स गिवन है बेटा, तो वेलोसिटी कैसे मिलेगी सर? सर वेलोसिटी ऐसे मिलेगी, dx by D T करके मिलेगी। तो वेलोसिटी हो जाएगा आपका d by D T, और यहाँ पे x को छाप दो, यानी कि 40 प्लस ट्वेल्व टी माइनस टी का क्यूब। करो इसको डिफरेंशिएट, 40t, नहीं खाली 40 है यहाँ पे ना, 40 का हो गया जीरो डिफरेंशिएशन, है ना, 12t का हो गया 12, टी क्यूब का हो गया बेटे थ्री टी स्क्वायर, ठीक है। तो वेलोसिटी इतनी आ रही है। अब मेरे को वेलोसिटी कितना रखना है, जीरो रखना है, तो जीरो बराबर twelve minus three T square, twelve बराबर three T square, three four जा ट्वेल्व, टाइम आ जाएगा बेटा दो सेकेंड। क्या आया ये? ये वो टाइम आया जब वेलोसिटी जीरो होगी, है ना। मैंने वेलोसिटी निकाला, डिफरेंशिएट करके उसको इक्वेट टू जीरो किया, ठीक है। तो दो सेकेंड पे वेलोसिटी जीरो हो रही है, लेकिन वो ये नहीं पूछ रहा कि कितने सेकेंड पे जीरो हो रही है, वो पूछ रहा है कि how long would the particle travel before coming to rest, कितना चल के आया है, कितना चल के आया है। तो देखो, जब मैं यहां पे बेटा t बराबर टू डालूंगा तो फाइनल पोजीशन मिलेगी, हाँ, तो फाइनल पोजीशन देखो क्या मिलेगी, यहां पे 40 है ना, यहां पे टू डाल दो आप, टू डाल दो तो बारह दूनी चौबीस, चौबीस और चालीस हो गया बेटा चौसठ, माइनस यहां पे भी टू डाल दो तो एट आ जाएगा, sixty four minus eight fifty six metre. मतलब उसकी फाइनल पोजीशन 56 मीटर है दो सेकंड चलने के बाद। तो आप इस पे क्लिक मत कर दो सीधा, आप सोचो वो क्या पूछ रहा है, फाइनल पोजीशन पूछ रहा है क्या? नहीं, वो पूछ रहा है कितना चल के आया है, तो यार मेरे को यह पता होना चाहिए कि पहले कहां था पार्टिकल, यानी कि t बराबर जीरो पे x initial कहां था। तो इसमें t बराबर जीरो डाल दो, इनिशियल पोजीशन आ जाएगी, है ना, t बराबर जीरो डालने से। तो ये जीरो, ये जीरो, फोर्टी आ रहा है। अच्छा, मतलब पहले ही वो 40 मीटर मार्क पे था, t बराबर जीरो पे ही वो 40 मीटर पे था। अब कहां पहुंच गया, 56। तो कितना चल के पहुंचा है यहां तक, 16 metre. That is my answer, है ना। मेरे को बताना है कितना चल के आया है particle, how long would the particle travel before coming to rest, है ना। तो 40 से 56 यानी कि 16 चल के आया, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं बेटा। पोजीशन गिवन है, मैक्सिमम स्पीड निकालनी है। देखो मैं बताता हूं कैसे करेंगे आप, है ना। पहले तो आपको x given है, आप v निकाल लो, v यानी कि इसको आप डिफरेंशिएट कर दो, ठीक है। नाइन टी स्क्वायर हो जाएगा टू टी, तो टू टी इंटू नाइन हो जाएगा बेटा एटीन टी। ये डिफरेंशिएशन हो गया नाइन टी स्क्वायर का, सबको आता है ना डिफरेंशिएशन, ठीक है। टी क्यूब का क्या हो जाएगा बेटा, थ्री टी स्क्वायर। ये बेटा वेलोसिटी आया, ये क्या आया, वेलोसिटी। एक बार डिफरेंशिएट किया, कुछ नहीं किया मैंने। टी स्क्वायर का टू टी, नाइन से मल्टीप्लाई एटीन टी, टी क्यूब का थ्री टी स्क्वायर, डन। अब वो कहता है कि भाई पार्टिकल का मैक्सिमम स्पीड जो होगा, है ना, उसका पोजीशन बताइए। जिस फंक्शन का मैक्सिमम निकालना है, इसका मैक्सिमम निकालना है ना, मैक्सिमम, जिस भी फंक्शन का मैक्सिमम चाहिए, मैक्सिमा का तरीका यह है बेटा, इसका मैक्सिमम चाहिए तो इसको डिफरेंशिएट करके जीरो करो। यह मैक्सिमा मिनिमा का कंसेप्ट है जो आप बेसिक मैथ्स में सीखते हो। तो अगर मेरे को v maximum बोल रहा है, मैक्सिमम स्पीड, तो मैं v को जल्दी से डिफरेंशिएट कर दूंगा, इसको इक्वेट टू जीरो कर दूंगा, इससे मैक्सिमा की कंडीशन पता चलेगी। करो उसको डिफरेंशिएट, है ना, v को। तो 18t का हो गया बेटा 18 माइनस थ्री टी स्क्वायर का कितना हो गया, टू टी इंटू थ्री यानी कि सिक्स टी बराबर जीरो। तो 18 बराबर सिक्सटी, छह तिया अठारह, वो टाइम आ रहा है बेटा तीन सेकेंड। तीन सेकेंड जब आपकी वेलोसिटी मैक्सिमम होगी, यानी dy by D two, dv by D T zero होगा। क्लियर? अब ये तीन सेकंड पे पोजीशन क्या होगा पार्टिकल का, पोजीशन, तो यहां पे तीन डाल दो आप, फाइनल पोजीशन ही तो पूछ रहा है, है ना, तो वहां पे आप तीन डाल दो बेटा। तो नौ इंटू यहां पे थ्री डालोगे, थ्री का स्क्वायर थ्री थ्री जा नाइन, और माइनस यहां पे थ्री का क्यूब यानी कि ट्वेंटी सेवन, है ना। तो एटी वन माइनस ट्वेंटी सेवन ये आपका I think fifty four metre आ जाएगा।
है ना। तो जैसा क्वेश्चन है, जो कंडीशन है, लगाओ, आंसर पाओ, ठीक है बेटा। चलो आगे बढ़ते हैं, आ जाओ। V as a function of x, ये एक स्पेशल केस कह लो आप। कई बार आपको v जो होता है वेलोसिटी, ये आपको बेटा as a function of x given होता है। देखो मैं समझाता हूं आपको डिफरेंस क्या है। एक्सेलरेशन का फॉर्मूला क्या है बेटा? Sir dv by dt। अब इसमें वेलोसिटी को as a function of time होना चाहिए, यानी कि मान लो वेलोसिटी बराबर 2t है मान लो, तो कर लोगे ना ये, देखो एक्सेलरेशन लिखोगे आप, यहां लिखोगे d by D T, v के जगह पे डाल दोगे बेटा 2t, देखो यहां भी t यहां भी t, हो जाएगा डिफरेंशिएट, हो जाएगा डिफरेंशिएट, है ना। टाइम को टाइम के रिस्पेक्ट में कर सकते हो आप, आंसर आएगा 2। हाँ सर, लेकिन बेटा अगर वेलोसिटी ऐसा दिया हुआ मान ले 2x, अब तू लिखेगा a बराबर dv by D T, है ना, तो यहां आया d by D T और वेलोसिटी हो गया तेरा 2x। अब कैसे डिफरेंशिएट करेगा भाई, यहां x आ रहा है, यहां t आ रहा है, है ना। तो अगर velocity as a function of x है तो आप इस फॉर्मूले की बजाय जो फॉर्मूला मैं अभी आपको देने वाला हूं वो यूज करना, ठीक है। क्या फॉर्मूला है सर वो देखो, आता यहीं से है, dv by D T से ही आता है। देखो क्या करते हैं हम लोग, हम लोग लिखते हैं a बराबर dv by D T, है ना, dv by D T। अब देखो कोई फर्क नहीं पड़ेगा अगर मैं dx से मल्टीप्लाई कर दूं, dx से डिवाइड कर दूं, बेटा पड़ेगा क्या? नहीं सर, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब आप क्या करो, इसको इसके नीचे लिख दो, ये देखो dx upon dt क्या हो जाएगा वो v, अरे डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम v होता है, है ना, तो dx upon dt v, और ये क्या बचा बेटा dv by dx। तो हो सकता है आपने फॉर्मूला पहले पढ़ा भी होगा, एक्सेलरेशन बराबर v into dv by dx। कब लगाना है? तो जब v as a function of x given रहेगा तब लगाना है। एक्सेलरेशन बराबर v dv by dx, ठीक। अच्छा क्वेश्चन देखो बेटा, neet का PYQ है, क्या कह रहा है देखो, v given है b which is a constant into x power में minus two n, minus two n, n is a constant, b is a constant. तो आपने जैसे इसको देखा मन में लड्डू फूटा कि यार ये तो v as a function of x given है मुझे, है ना, v as a function of x given है। अब वो पूछ रहा है एक्सेलरेशन निकालो, तो मैं समझ गया कि भाई यहां पे a बराबर dv by D T से काम नहीं होगा, नहीं होगा, क्योंकि भाई v as a function of time नहीं है, v तो as a function of x given है मेरे को, ठीक है सर। तो दूसरा फॉर्मूला क्या बताया था मैंने, v dv upon dx, हाँ जी यही वाला लगाना पड़ेगा मुझे, है ना, यही वाला लगाना पड़ेगा मुझे, ठीक है सर, बहुत बढ़िया, लगाते हैं सर। तो a बराबर देखो v, यानी कि जो भी वेलोसिटी गिवन है उसको लिख दो। वेलोसिटी ये है तो बी एक्स की पावर माइनस टू एन को लिख दिया मैंने, v था v लिख दिया। अब dv by D x यानी कि इसका x में डिफरेंशिएशन करना है, तो ये आ जाएगा d by D x और इसका डिफरेंशिएशन यानी कि bx की पावर माइनस टू एन का डिफरेंशिएशन करना है। आइए करते हैं बेटा, आइए देखो बहुत सिंपल है ये तो, चलो बाहर वेट कर रहा है, है ना, बाहर ऐसे ही रखा हुआ है, ठीक है। इसको डिफरेंशिएट करते हैं बेटा, b constant है बाहर आ गया तो b बाहर आ गया। अब देखो x की पावर n, उसका डिफरेंशिएशन क्या होता है, x की पावर n का nx की पावर n minus one है ना बेटा। D by D x, x की पावर n क्या होता है, nx की पावर n minus one, ये फॉर्मूला आप सबको याद है। तो सोचो n की जगह पे क्या है, माइनस टू एन, तो यहां पे क्या आ जाएगा बाहर, माइनस टू एन, एन के जगह पे, इंटू एक्स की पावर n minus one यानी कि minus two n minus one. चमका कुछ नहीं है, ये जो फॉर्मूला है इसमें n के जगह पे माइनस टू एन रख दो, क्योंकि यहां पे माइनस टू एन है, है ना, तो बाहर आ गया माइनस टू एन, एक्स की power minus two n minus one. अब इसको थोड़ा सा रीअरेंज करते हैं, देखो तो ये देखो ये माइनस साइन बाहर आ गया है ना, बी बी मिलके बी स्क्वायर हो गया, ठीक है, बी स्क्वायर हो गया बेटा, और टू एन भी बाहर आ गया, देखो टू एन भी बाहर आ गया। यहां पे क्या है, x की power minus two n minus two n minus one, ये दोनों पावर आपस में जुड़ जाएंगे मल्टीप्लाई होके, है ना, ये जब मल्टीप्लाई होगा तो पावर्स जुड़ जाएंगे, तो बनेगा minus two n minus two n minus four n minus one, ये आपका आंसर है। सिंपल है ना बेटा, पहले यहां पे v लिखो, यहां पे डिफरेंशिएट करो, दोनों को मल्टीप्लाई करो, खत्म। ओके, कौन सा वाला ऑप्शन आ रहा है बेटा देखना एक बार, minus two n b square x की power minus four n minus one a, है ना, ए आ गया प्यारे बच्चों, है ना जी। चलिए जी आगे बढ़ते हैं सर, बढ़िया रिवीजन हो रहा है एकदम, है ना। चलो भाई, इफ पार्टिकल का पोजीशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये ग्राफ में भी काम आएगा, है ना, इसलिए ये सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखो बेटा, बोल रहा है कि x यानी कि position proportional to t square है। एक काम करते हैं, अपन एक क्वेश्चन अपने से बनाते हैं, ठीक है। देखो इसको समझने के लिए, है ना, मैंने बोला x बराबर लेट से क्या ले लूं, टू टी स्क्वायर ले लेता हूं। चलो, क्या टी स्क्वायर के प्रोपोर्शनल आया x? बिल्कुल आया। तो बेटा इसको जब तुम डिफरेंशिएट करोगे तो वेलोसिटी मिलेगा। वेलोसिटी कितनी मिलेगी देखो, टू बाहर आ गया, टी स्क्वायर का हो गया टू टी, तो वेलोसिटी आ रही है बेटा फोर टी, ठीक है सर, फोर टी आ गई सर। अब देखो लास्ट में जब तुम इसको एक बार और डिफरेंशिएट करोगे तो ए मिलेगा, एक्सेलरेशन डीवी बाई dt, है ना, एक्सेलरेशन डीवी बाई dt, इसको फिर से डिफरेंशिएट करो तो ये फोर आ जाएगा। क्या एक्सेलरेशन कांस्टेंट आया?
बिल्कुल आया सर। देखना बेटा, एक्सेलरेशन क्या आया? कांस्टेंट आया, कांस्टेंट। ये टाइम पे डिपेंड नहीं कर रहा है। तो जब जब इस धरती पे x proportional to t square होता है, t square के प्रोपोर्शनल होता है, तब तब आपको एक्सेलरेशन कांस्टेंट मिलता है। ये आप याद रखना, ये आप याद रखना, ठीक है। तो इसका आंसर है बेटा एक्सेलरेशन कांस्टेंट। इसका यूज होगा बहुत जबरदस्त वाला। एक चीज समझो आप, जब भी आप डिफरेंशिएट करते हो, मान लो t की पावर n को आप डिफरेंशिएट करते हो बेटा, ठीक है ना, डिफरेंशिएट कर रहे हो, तो आंसर क्या मिलता है? N t की पावर n minus one. अब आप ध्यान दो इस पे, पावर पे ध्यान दो बेटा, पहले कितना पावर था? N। बोलो पहले कितना पावर था? N। Differentiation के बाद, है ना, डिफरेंशिएशन के बाद पावर कितना हो गया बेटा? N minus one. ओ मतलब आप जितनी बार डिफरेंशिएट करते हो, जो t का पावर होता है वो एक कम होता जाता है। आप इसको देखिए यहां पे, देखिए बेटा, x में था t की पावर में 2, है ना, डिफरेंशिएट किया तो v मिला, देखो v में आया t की पावर में 1, हाँ सर t की पावर में 1 आया सर, मतलब पावर कम हुआ एक। अब जब आप a निकालते हो ना तो वो t की पावर 0 हो जाता है, t की पावर 0, अब एक से कम होके 0 ही तो होगा ना, और t की पावर 0 मतलब t के इंडिपेंडेंट, समझ रहे हो, t के इंडिपेंडेंट, इसका वैल्यू 1 हो जाएगा। Anything raise to power 0 is what, 1, है ना। अच्छा मतलब सर अगर x में प्रोपोर्शनल टू t cube होता मान लो, क्यूब होता मान लो, तो मैं कह सकता हूं क्या v में t square होता, हाँ, और a में t होता t की पावर 1, हाँ। तो क्योंकि x से v निकालने के लिए आप डिफरेंशिएट करोगे, v से a के लिए भी आप डिफरेंशिएट ही करोगे बेटा। तो जितना आप डिफरेंशिएट करते जाओगे, जितना आप डिफरेंशिएट करते जाओगे, पावर एक से माइनस होता जाएगा, माइनस होता जाएगा, है ना, एक से पावर माइनस होता जाएगा, ठीक है। अच्छा अब मेरी बात सुनना ध्यान से, ठीक है। अगर मैं आपको थोड़ा सा यहां पे ग्राफ का बेसिक समझाऊं, ध्यान से सुनना, ग्राफ पढ़ा देता हूं अभी के अभी, खत्म हो जाएगा ग्राफ आपका इसी टॉपिक से, है ना। देखो मान लो बेटा पैराबोला की बात करते हैं, पैराबोला सुना है कभी पैराबोला का नाम? नहीं सर, हम तो हाजमोला सुना है बस। देखो बेटा पैराबोला कैसा दिखता है ना, ये आपका एक्स एक्सिस, ये आपका वाई एक्सिस। हमको बेसिकली चार टाइप के पैराबोला याद होने चाहिए या पता होना चाहिए। कौन कौन से हैं सर? देखो एक ये वाला होता है बेटा, एक ये वाला होता है बेटा, जिसका मुंह कहां खुला हुआ है, वाई एक्सिस में। देखो वाई में आ, है ना। इसका इक्वेशन होता है बेटा एक्स स्क्वायर बराबर फोर ए वाई। अब आप ए क्या है, फोर क्या है उस पर मत जाओ, इतना बस समझो कि x square proportional to y है, x square is proportional to y है, ठीक है ना। अच्छा, x square is proportional to y, अच्छा यानी कि y is proportional to x का स्क्वायर। तो जहां जहां आपको x square या t square का फंक्शन मिलेगा, x square का फंक्शन मिल रहा है, t square का फंक्शन मिल रहा है, आप समझ जाना पैराबोला है। क्या समझ जाओगे बेटे? पैराबोला है, ठीक है। अच्छा, ये एक पहला हो गया है ना, ये पहला हो गया। अच्छा, अगर पैराबोला का मुंह x में खुलता है मान लो, x में खुलता है मान लो, ठीक है, ऐसे ऐसा पैराबोला है वो, तो x में मुंह खुलता है तो ये हो जाएगा y square proportional to x। जहां मुंह खुलता है वो यहां पे आ जाता है, है ना, और दूसरा वाला में स्क्वायर आ जाता है। देखो जहां मुंह खुल रहा है उसमें स्क्वायर नहीं आता है, y में मुंह खुल, मुंह खुल रहा है तो y में स्क्वायर नहीं आएगा, है ना, x में मुंह खुल रहा है तो x में स्क्वायर नहीं आएगा। समझ में आ रही है बात, है ना, ऐसा कुछ होता है बेटा। ये दो हो गए, ठीक है। अब इन दोनों का एक ऑपोजिट भी होता है बेटा, देखो ऑपोजिट मतलब नेगेटिव साइड में देख लो, इसी को इधर बना दो आप, है ना, तो माइनस आ जाएगा, तो ये हो जाएगा minus x square proportional to y, और इधर भी देखो माइनस हो जाएगा आपका, है ना, तो ये minus y square proportional to x. जिधर मुंह खुलता है उसमें स्क्वायर नहीं आता है, y में मुंह खुल रहा है y में स्क्वायर नहीं आया, x में मुंह खुल रहा है x में स्क्वायर नहीं आया, ऐसे, ठीक है बेटा। बट हाँ, पैराबोला में एक साइड स्क्वायर जरूर आता है, देख रहे हो, एक साइड आपका स्क्वायर जरूर आता है। तो बेटे अगर मैं तेरे को बोलूं कि x is proportional to t square, तो कैसा ग्राफ बनेगा बताओ? X is proportional to t square तो कैसा ग्राफ बनेगा, जल्दी बताओ भाई, जल्दी बताओ भाई। X proportional to t square, parabola, है ना, पैराबोला। अच्छा, अब मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, x proportional to t square आपने बोला पैराबोला बनेगा सर, है ना, बिल्कुल। जब इसमें आप v निकालोगे तो पावर एक कम हो जाएगा, यही सिखाया था ना मैंने, पावर टू है वो वन हो जाएगा, तो t की पावर वन। ये कैसा ग्राफ बनेगा बेटा, बोलो बोलो बोलो, ये कैसा ग्राफ बनेगा बेटा? स्ट्रेट लाइन। अरे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, t की पावर वन लीनियर, t की पावर टू था तो पैराबोला, t की पावर वन है तो लीनियर, है ना, straight line, basically straight line, है ना। तो आइए आपको थोड़ा सा ग्राफ का ब्यूटी दिखाते हैं, ठीक है, ब्यूटी देखो बेटा, स्लोप। मुझे पता है ये आपका पेन पॉइंट होता है बहुत सारे बच्चों का, लेकिन जिस तरीके से मैं ग्राफ सिखाता हूं बेटा आपका सारा दर्द दुख सब दूर हो जाएगा, ठीक है। देखो बेटा तीन टाइप के स्लोप होते हैं, देखो एक पॉजिटिव, ये वाला आपका जीरो, ये वाला आपका नेगेटिव, सबको आता है। अगर x के बढ़ने से y भी बढ़ रहा है तो पॉजिटिव, देख रहे हो x भी बढ़ रहा है y भी बढ़ रहा है तो पॉजिटिव, ठीक है बेटा। हाँ 50 टॉपिक्स करेंगे बेटा, है ना, स्पैम मत करो। देखो x बढ़ रहा है लेकिन y कांस्टेंट है जीरो, ये देखो zero slope, zero slope. X तो बढ़ रहा है बट y कम हो रहा है, नेगेटिव स्लोप। तो तीन टाइप के स्लोप होते हैं बेटा, पॉजिटिव, जीरो, नेगेटिव, ठीक, बहुत बढ़िया, पॉजिटिव, जीरो, नेगेटिव, ओके। एक चीज और देखो बेटा, स्लोप इंक्रीजिंग भी हो सकता है, डिक्रीजिंग भी हो सकता है, कांस्टेंट भी हो सकता है। देखो ये y और ये x, अगर मैं एक स्ट्रेट लाइन बनाता हूं, स्ट्रेट लाइन बनाता हूं तो हमेशा बेटा किसी भी स्ट्रेट लाइन के लिए स्लोप हमेशा कांस्टेंट होता है, कांस्टेंट, चेंज नहीं होता। क्यों सर? क्योंकि एंगल चेंज नहीं हो रहा। देखो यहां पे एंगल इतना है, यहां पे भी एंगल इतना है, एंगल इतना है, एंगल इतना है, एंगल इतना है, है ना। स्लोप बराबर tan थीटा है ना, स्लोप बराबर tan थीटा या फिर dy by D x होता है बेटे, है ना, change in y upon change in x या फिर tan थीटा। देखो एंगल पूरा थ्रू आउट सेम है, तो किसी भी स्ट्रेट लाइन का स्लोप हमेशा आपको कांस्टेंट मिलेगा, यानी कि एंगल हमेशा आपको कांस्टेंट मिलेगा। लेकिन अगर मैं इस ग्राफ को थोड़ा ऐसे बनाऊं, ये मान लो y है और ये मान लो x है बेटा, इसको मैं थोड़ा देखो ऐसे बनाता हूं, ड्र। अब बताओ स्लोप कांस्टेंट है क्या? स्लोप के लिए आप क्या करोगे, पता करने के लिए आप टेंजेंट डालोगे बेटा, इस पे एक टेंजेंट डालोगे ऐसे भाई साहब, फिर एक्स एक्सिस से एंगल देखोगे और ये कितना ज्यादा एंगल है, कितना ज्यादा एंगल है शुरू में। यहां पे देखो, यहां पे देखो टेंजेंट डालो बेटा, एंगल थोड़ा सा कम हो गया। ओ यहां पे देखो बेटा टेंजेंट डालो, एंगल और थोड़ा कम हो गया। हम्म, यहां पे देखोगे तो एकदम हॉरिजॉन्टल बन रहा है, एंगल लगभग जीरो हो जाएगा। तो सोचो पहले स्लोप बहुत ज्यादा था, स्लोप मतलब चढ़ाई, चढ़ाई, तीखी चढ़ाई, है ना। यहां पे देखो एकदम तीखी चढ़ाई थी बेटा ग्राफ में, एकदम ऐसे ऊपर जाना पड़ रहा था, फिर थोड़ा सा स्लोप कम हुआ, कम हुआ, कम हुआ। तो इसको हम लोग बोलते हैं बेटा कि इसका स्लोप डिक्रीजिंग है, डिक्रीजिंग स्लोप है, समझे, कांस्टेंट नहीं है, डिक्रीजिंग स्लोप है। ओके, हाँ जी। अब देखो एक और बनाता हूं मैं आपके लिए अभी ग्राफ, ये देखो है ना, ये y हो गया, ये x हो गया, और जो मेरा ग्राफ है वो कुछ ऐसा है बेटा, मान लो। अब बताओ डिक्रीजिंग, इंक्रीजिंग या कांस्टेंट क्या है? अब इंक्रीजिंग है, इंक्रीजिंग है। आप देखोगे अगर ध्यान से बेटा तो शुरू में देखो स्लोप लगभग जीरो आएगा, है ना, यहां चले गए थोड़ा सा बढ़ गया, यहां चले गए और थोड़ा बढ़ गया, यहां तो देखो कैसी तीखी चढ़ाई आ गई, एकदम एकदम ऊपर जा रहे हो आप, एकदम ऊपर जा रहे हो आप, है ना। तो यहां पे हो जाएगा इंक्रीजिंग स्लोप, इंक्रीजिंग स्लोप, ठीक है ना। तो ये है आपका कांस्टेंट स्लोप। कांस्टेंट स्लोप कब मिलता है? स्ट्रेट लाइन में। ये है आपका बेटा डिक्रीजिंग स्लोप, ये देखो ये है आपका डिक्रीजिंग स्लोप, है ना, और ये है आपका इंक्रीजिंग स्लोप। अब मैं स्लोप पढ़ा क्यों रहा था वो देखो आप, ठीक है। आपके पास तीन टाइप के ग्राफ होंगे, एक्स टी, ठीक है, वी टी और ए टी, ठीक है बेटा, X T, V T, A T, ठीक है। अगर आप एक्स टी का स्लोप निकालोगे, क्या निकालोगे? स्लोप, तो dy by D x, y में ये है, x में ये है, तो dy by D x यानी कि आ जाएगा dx by dt। ऐसे लिखते हैं क्या बेटा slope? Change in y axis upon change in x axis. तो चेंज इन y कितना हो गया dx, चेंज इन ये कितना हो गया dt, dx by dt। हाँ सर, ये dx by dt तो कुछ और भी होता है सर, ये जो स्लोप आप बता रहे हो dx by dt, ये तो कुछ और भी होता है सर। क्या बेटे? वेलोसिटी। अच्छा, मतलब अगर मैं इस ग्राफ का, इस ग्राफ का स्लोप निकालता हूं तो मेरे को अगले ग्राफ का इंफॉर्मेशन मिल जाता है। ओ, स्लोप निकालो, आगे बढ़ो। Actually slope is nothing but differentiation. Differentiation भी तो ऐसे लिखते हो ना, dx by dt is called differentiation. तो स्लोप और डिफरेंशिएशन एक्चुअली सेम चीज है। आप जब स्लोप निकालते हो ना किसी भी ग्राफ का, तो अगले ग्राफ का इंफॉर्मेशन मिलता है बेटा। अब सोचो मैं इसका स्लोप निकालता हूं मान लो, ठीक है, इसका स्लोप निकालता हूं, तो इसका स्लोप कितना होगा? देखो इसका स्लोप होगा सर dv by dt, है ना, dv अपॉन dt। ये देखो ना, change in y upon change in x। Sir ये तो सर एक्सेलरेशन होता है। ओ हो हो, मतलब अगर मैं इसका स्लोप निकालूंगा तो अगला इंफॉर्मेशन मिलेगा। गजब। तो सर इसका स्लोप क्या होगा सर? इसका स्लोप क्या देगा? आगे कुछ है ही नहीं, नथिंग।
आपके सिलेबस में नहीं है ये, हालाँकि इसका स्लोप यानी कि dA upon dt, इसको हम लोग जर्क बोलते हैं, जर्क, बट आपके सिलेबस में नहीं है वो, है ना। तो हम उसको यहां से बोलेंगे कि ठीक है, आगे तो कुछ है ही नहीं, स्लोप निकालने से अगला इंफॉर्मेशन मिलता है ना, आगे तो कुछ है ही नहीं। तो जब भी आप किसी भी ग्राफ में स्लोप निकालते हो बेटा, स्लोप पता करते हो उसका, तो आपको अगला इंफॉर्मेशन यानी कि अगला ग्राफ का इंफॉर्मेशन यानी कि वेलोसिटी मिलेगा। इसका स्लोप निकालोगे बेटा, एक्सेलरेशन मिलेगा। हमने बोला बढ़िया स्कीम है सर। अब सर एक काम करते हैं ना, एरिया निकालते हैं, एरिया। मान लो मैंने इसका एरिया निकाला, किसी भी ग्राफ का एरिया क्या होता है, मान लो ये y है, ये x है, तो एरिया होता है y dx, integration y dx, ये देखो y dx, ठीक है। तो सोचो बेटा इसका एरिया क्या होगा, y के जगह पे क्या है a, a, और dx के जगह क्या है dt, a dt, a dt। Sir ये a dt देखा देखा लग रहा है, कहां देखा है सर? देखो बेटा एक्सेलरेशन बराबर dv by dt है ना, तो dv बराबर a dt, सही है बेटा, dv बराबर a dt। ओ हो हो, मैं कह रहा था ना a dt देखा देखा है, तो ये जो a dt है वो dv change in velocity के बराबर होता है और a dt आपको एरिया मिल रहा है। तो क्या समझ आया, जैसे स्लोप निकालते थे ना तो आप आगे बढ़ जाते थे, अगला इंफॉर्मेशन मिलता था, लेकिन जब आप एरिया निकालते हो ना, एरिया देखो ADT, तो ये देखो पिछला इंफॉर्मेशन यानी कि चेंज इन वेलोसिटी दे रहा है, आप यहां पहुंच जाते हो। समझ रहे हो? इसका एरिया निकालो, AT का एरिया निकालो, यहां पहुंच गए आप, वेलोसिटी मिल गई, चेंज इन वेलोसिटी मिल गई। सिमिलरली बेटा, सिमिलरली देखो एरिया से आप पीछे जा रहे हो, है ना, एरिया से आप पीछे जा रहे हो, ये आपको डीवी दे रहा है। अगर मैं इसका एरिया निकालता हूं बेटा तो इसका एरिया हो जाएगा देखो VDT, है ना, y dx VDT। अच्छा VDT बेटा डिस्प्लेसमेंट के बराबर होता है, है ना, क्योंकि v बराबर dx by dt होता है, तो VDT displacement के बराबर। ओ मतलब इसका एरिया निकाला तो फिर डिस्प्लेसमेंट मिल गया, इसका एरिया निकाला पीछे चले गए आप, डिस्प्लेसमेंट मिल गया। तो समझने वाली बात बहुत सिंपल है, किसी भी ग्राफ का स्लोप निकालोगे आगे बढ़ोगे, इसका स्लोप वेलोसिटी देगा, इसका स्लोप एक्सेलरेशन देगा, इसका स्लोप इसके आगे कुछ नहीं है तो कुछ नहीं देगा। लेकिन अगर आप एरिया निकालोगे तो पीछे जाओगे, इसका एरिया निकालोगे एटी का एरिया चेंज इन वेलोसिटी मिलेगा, इसका एरिया निकालोगे, है ना, इसका एरिया निकालोगे वीडीटी तो आपको डिस्प्लेसमेंट देगा। अब सोचो अगर इसका एरिया निकालूंगा, इसके पीछे तो कुछ है ही नहीं, तो ये कुछ नहीं देगा, नथिंग। इसके पीछे क्या है, कुछ नहीं है, है ना बेटा। तो स्लोप निकालो, आगे बढ़ो, एरिया निकालो, पीछे आ जाओ, ठीक है। ये आपका बेसिक आइडिया है ग्राफ का। अब देख बेटा, सम इंपॉर्टेंट ग्राफ्स, है ना, इंपॉर्टेंट ग्राफ्स। देखो पहला, मान लो तुम्हारा जो xt ग्राफ है वो स्ट्रेट लाइन है। क्या है बेटा, स्ट्रेट लाइन है, ठीक है। अच्छा अब देखो, मेरे को आप बस दो इंफॉर्मेशन बताओ, इसका स्लोप क्या देगा, वेलोसिटी, है ना, इसका स्लोप क्या देगा, वेलोसिटी। तो चलो इसके स्लोप के बारे में बात करते हैं, ठीक है। हमने पूछा स्लोप से, भाई तुम पॉजिटिव हो, नेगेटिव हो कि जीरो हो? बोलता है अरे दिखता नहीं है, मैं ऊपर जा रहा हूं, एक्स भी बढ़ रहा है, वाई भी बढ़ रहा है, तो यानी कि स्लोप पॉजिटिव है। फिर बोला भाई तुम कांस्टेंट हो कि इंक्रीजिंग स्लोप हो कि डिक्रीजिंग स्लोप हो? बोलता है अरे मैं तो स्ट्रेट लाइन हूं, स्ट्रेट लाइन का स्लोप तो कांस्टेंट होता है, ना इंक्रीजिंग ना डिक्रीजिंग, हर जगह एंगल सेम है, हर जगह एंगल सेम है एक्स एक्सिस के साथ। तो मेरे को दो इंफॉर्मेशन निकालनी होती है बेटा स्लोप में, पहली पॉजिटिव है, नेगेटिव है कि जीरो है, तो पॉजिटिव है, ऊपर जा रहा है। दूसरी कांस्टेंट है, इंक्रीजिंग है कि डिक्रीजिंग है, तो कांस्टेंट है। तो मैंने बोला यार इसका स्लोप तो वेलोसिटी बताता है, यानी कि अगर स्लोप पॉजिटिव कांस्टेंट है तो वेलोसिटी भी क्या होगा, पॉजिटिव कांस्टेंट होगा। अब पॉजिटिव कांस्टेंट कैसे बनाऊंगा, ऐसे, ये देखो ये पॉजिटिव है, देखो पॉजिटिव है ना, वेलोसिटी ऊपर बना है, पॉजिटिव है और कांस्टेंट है, चेंज नहीं हो रहा। तो ऐसे इस ग्राफ को देख के मैंने ये वाला ग्राफ बना दिया। दूसरी चीज, अगर ये लीनियर था तो x प्रोपोर्शनल टू t की पावर वन था, x प्रोपोर्शनल टू t की पावर में वन था, तो सोचो जब तुम डिफरेंशिएट करके v में आओगे तो v प्रोपोर्शनल टू t की पावर जीरो हो जाएगा, एक पावर कम हो जाता है। और t की पावर जीरो का मतलब इंडिपेंडेंट ऑफ टाइम, इसीलिए यूनिफॉर्म बना है, टाइम पे डिपेंड नहीं कर रहा है। सो दोनों चीजें आपको आनी चाहिए, है ना। यहां t की पावर वन था, है ना, t की पावर वन था, तो यहां आते आते t की पावर जीरो हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, तो कांस्टेंट, ठीक है। अब देखो बेटा, इसका स्लोप एक्सेलरेशन देगा, देगा नहीं देगा भाई? अरे देगा नहीं देगा, बोलो रे बाबा।
इसका जो स्लोप तुम निकालोगे वो एक्सेलरेशन देगा, अगला इंफॉर्मेशन। तो इसके स्लोप के बारे में पूछते हैं। पहला सवाल हमने इससे पूछा, भाई पॉजिटिव हो? बोलता है नहीं। नेगेटिव हो? बोलता है वो भी नहीं हो। तो क्या जीरो हो? बोलता है हाँ जीरो हूँ, जीरो, इसको जीरो बोलते हैं। तो स्लोप is zero. हमने बोला अगर स्लोप ही जीरो है तो क्या निकाले फिर, और कांस्टेंट ही होगा, है ना, स्ट्रेट लाइन है, कांस्टेंट ही होगा। तो स्लोप जीरो, एक्सेलरेशन भी जीरो। तो जीरो एक्सेलरेशन हम लोग ऐसे दिखाएँगे, यूँ, ये रहा जीरो एक्सेलरेशन। इस ग्राफ को बोलते हैं बेटा ग्राफ ऑफ यूनिफॉर्म मोशन, ऐसा मोशन जिसका एक्सेलरेशन जीरो हो, ठीक है। तो यहाँ पे आप लिख लो यूनिफॉर्म मोशन, है ना, यानी कि वेलोसिटी बराबर कांस्टेंट। समझ आया? तो पहला वाला लीनियर है, लीनियर है, इसका स्लोप पॉजिटिव है, कांस्टेंट है, तो वेलोसिटी ऐसे आ गई, एक्सेलरेशन आपका जीरो आ गया, कांस्टेंट वेलोसिटी से चल रहा है। क्लियर है बेटा? कोई दिक्कत यहाँ तक? यूनिफॉर्म मोशन एकदम अच्छे से क्लियर? यस। चलिए अब देखिए एक और ग्राफ बनाते हैं अपन, है ना, इंटरेस्टिंग सा। ऐसे कन्वर्जन आना चाहिए आपको, ठीक है ना, कि भाई एक्स टी देख के क्या मैं वी टी बना पा रहा हूं, तो एक्स टी यहां लिख लिया मैंने, वी टी, और लास्ट में मैंने लिखा बेटा ए टी। अब देखना बच्चे, देखना आप कैसा ग्राफ दे रहा हूं मैं आपको, देखना है ना। सो, अब मैं आपको बोलता हूं कि ऐसा सा कोई ग्राफ है, x proportional to T square है, पैराबोला है ना, x proportional to T square है, पैराबोला है, ठीक है बेटा। अच्छा अब बताओ बेटा, इससे पूछोगे स्लोप का इंफॉर्मेशन तुम, है ना, तो देखो स्लोप मैं पूछूँगा भाई पॉजिटिव है तू या जीरो है या नेगेटिव है, बोलेगा अरे अंधा है क्या, ऊपर जा रहा हूँ देख पॉजिटिव है, एक्स भी बढ़ रहा है वाई भी बढ़ रहा है, पॉजिटिव है तो पॉजिटिव है, ठीक है भाई। अच्छा इंक्रीजिंग हो कि डिक्रीजिंग हो कि कांस्टेंट हो, बोलता है स्ट्रेट लाइन तो मैं हो नहीं तो कांस्टेंट तो हो नहीं सकता। इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग अभी बता देते हैं। देखो पहले स्लोप काफी कम है बेटा, जीरो है, यहाँ आए थोड़ी सी चढ़ाई बढ़ गई, यहाँ आए और चढ़ाई बढ़ गई, और बढ़ गई, बढ़ रहा है स्लोप। क्या हो रहा है बेटा, बढ़ रहा है स्लोप। तो स्लोप इंक्रीजिंग है, स्लोप इंक्रीजिंग है। और इनिशियल स्लोप देखो जीरो है, इनिशियल स्लोप आप देखोगे शुरू में तो इनिशियल स्लोप जीरो है।
तो मैंने जो जो चीजें स्लोप के लिए लिखी है अब वही वही चीजें वेलोसिटी के लिए भी मैं यूज करूंगा। मैं बोलूंगा देखो इनिशियल स्लोप जीरो था तो इनिशियल वेलोसिटी भी जीरो होगी, ग्राफ यहां से स्टार्ट होगा। सिंपल है ना, slope gives velocity, slope of this graph gives velocity. तो अगर इनिशियल स्लोप जीरो है तो इनिशियल वेलोसिटी भी जीरो होगी। अब देखो स्लोप पॉजिटिव है तो वेलोसिटी भी पॉजिटिव होगी और इंक्रीजिंग होगी। ये देखो बेटा इंक्रीज कर रहा है कि नहीं वेलोसिटी, देखो हाँ इतने टाइम पे इतना हो गया बढ़ गया, इतने टाइम पे और बढ़ गया, इतने टाइम पे ये बढ़ गया। अब तुम पूछोगे सर लीनियर है ये कैसे पता चला आपको? तो देख बेटा पावर एक कम होती है ना, अगर x में पावर टू गिवन था तो जाहिर सी बात है v proportional to t की पावर वन हो जाएगा, और पावर वन मतलब लीनियर। तो फिर से सुनो, इसके स्लोप के बारे में मैंने इंफॉर्मेशन निकाली है ना, स्लोप पॉजिटिव था तो देखो वेलोसिटी भी पॉजिटिव आई, हाँ पेन गिरने वाला था, वेलोसिटी पॉजिटिव आ गई। स्लोप इंक्रीजिंग था, देखो इंक्रीजिंग तो वेलोसिटी देखो बढ़ रही है, बढ़ रही है बेटा, है ना। और जीरो था शुरू में, शुरू में स्लोप देखो जीरो था, इनिशियल स्लोप वाज जीरो, तो वेलोसिटी भी इनिशियल में जीरो आई है, स्ट्रेट लाइन है ना। हाँ जी सर। अब देखो इसका स्लोप पता करो, उससे एक्सेलरेशन मिलेगा। इसका स्लोप तो सिंपल है, बोलेगा भाई मैं तो स्ट्रेट लाइन हूं, मैं तो क्या हूं, स्ट्रेट लाइन हूं और पॉजिटिव हूं, देखो ऊपर जा रहा है, पॉजिटिव है, तो स्लोप is positive और कांस्टेंट है कि नहीं बेटा, स्ट्रेट लाइन यानी कि कांस्टेंट। तो अगर स्लोप पॉजिटिव कांस्टेंट है तो एक्सेलरेशन भी पॉजिटिव कांस्टेंट होगा। और देखो यहां पे t की पावर वन था तो यहां आ जाएगा a proportional to t की पावर जीरो, यानी t के इंडिपेंडेंट यानी कि कांस्टेंट। इस ग्राफ को बोलते हैं बेटा यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन का ग्राफ। इस ग्राफ को हम लोग बोलते हैं uniform acceleration, uniformly accelerated motion. पिछला ग्राफ बेटा जीरो एक्सेलरेशन का था, देख रहे हो, पिछला ग्राफ आपका जीरो एक्सेलरेशन का था, यानी कि कांस्टेंट वेलोसिटी है ना। देखो एक्सेलरेशन में आप जीरो पे आ गए थे। तो अगर ये स्ट्रेट लाइन है ना, पावर t की पावर वन, तो ये t की पावर जीरो कांस्टेंट, ये कांस्टेंट, तो एक्सेलरेशन जीरो। ये अगर पैराबोला टी स्क्वायर, तो ये t की पावर वन हो जाएगा, एक पावर कम हो जाएगा, स्ट्रेट लाइन, एक पावर कम हो जाएगा स्ट्रेट लाइन। और ये अगर इसका स्लोप कांस्टेंट है तो एक्सेलरेशन भी कांस्टेंट होगा। अरे मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा यार ग्राफ पढ़ने में, है ना, जबरदस्त चीज है ना बेटा। देखो आखिरी ग्राफ आपको पढ़ाता हूं बेटा, ये हो गया अपना एक्स टी, है ना, ये हो गया बेटा अपना वी टी, और ये हो गया अपना बच्चों ए टी, ठीक है। अच्छा जी, अब देखो ध्यान से सुनना मेरी बात, है ना, ध्यान से सुनना मेरी बात। मैं अब ग्राफ बोलता हूं ऐसा, ये देखो बेटा <clears throat> ऐसा है, ठीक है जी सर, ऐसा है। और वही है, मान लो पैराबोला है, है ना, पावर टू वाला पैराबोला बेटा। अब देखो मैं इससे पूछता हूं भाई स्लोप से, है ना, बताओ भाई स्लोप क्या क्या तुम्हारे कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। बोलेगा देख भाई मैं पॉजिटिव हूं क्योंकि ऊपर जा रहा हूं, ठीक है पॉजिटिव है तू। दूसरा बोलेगा देख डिक्रीजिंग हूं, है ना, यहां पे ज्यादा है यहां पे कम है, देखो पहले ज्यादा चढ़ाई है, कम होते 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 कम हो गया, तो डिक्रीजिंग भी है, है ना, डिक्रीजिंग भी है। और जो इनिशियल स्लोप है, इनिशियल वो नॉन जीरो है, इनिशियल एक्चुअली पॉजिटिव है, नॉन जीरो है, नॉन जीरो है, देख रहे हो जीरो नहीं है बेटा, कुछ एंगल है शुरू में। तो सोचो अगर इनिशियल स्लोप नॉन जीरो है तो इनिशियल वेलोसिटी भी नॉन जीरो होगी। ग्राफ यहां से स्टार्ट नहीं होगा, यहां से होगा। समझो ये छोटी छोटी बारीकियों को समझो बेटा। यहां पे इनिशियल स्लोप जीरो था तो इनिशियल वेलोसिटी भी जीरो हुई, बट यहां पे देखोगे तो इनिशियल स्लोप जीरो नहीं है तो इनिशियल वेलोसिटी भी जीरो नहीं होगी, यहां से शुरू होगा। अब समझो डिक्रीजिंग स्लोप है, स्लोप डिक्रीज कर रहा है तो वेलोसिटी भी डिक्रीज करेगी, तो यहां से ऐसे नीचे आएंगे आप लीनियरली। अब देखो वेलोसिटी देखो पॉजिटिव साइड में बना हुआ है, पॉजिटिव साइड में, हाँ क्योंकि स्लोप पॉजिटिव था, स्लोप पॉजिटिव था, hence velocity is positive. Negative तब होगा ना जब इधर आ जाओगे आप, इधर जाना ही नहीं है, ठीक है, यहां पे जाके रुक जाना है। स्लोप बाद में जीरो हो गया, वेलोसिटी देखो जीरो हो गई। तो जो जो स्लोप करेगा वो वेलोसिटी भी करेगी, ठीक है, ऐसा ग्राफ बन जाएगा। अब देखो इसका स्लोप देखो बेटा, इसका स्लोप देखो बेटा नेगेटिव आ रहा है, आ रहा है नहीं आ रहा, नेगेटिव देखो नीचे जा रहा है ना, है ना, तो देखो टी बढ़ रहा है बट we कम हो रहा है, नेगेटिव स्लोप, और कांस्टेंट है, स्ट्रेट लाइन मतलब कांस्टेंट है, ठीक है। तो इसमें आप जो एक्सेलरेशन बनाएंगे वो यहीं से तो पता चलेगा, नेगेटिव कांस्टेंट, नेगेटिव कांस्टेंट, तो एक्सेलरेशन हो गया आपका नेगेटिव कांस्टेंट, नेगेटिव कांस्टेंट, ये देखो माइनस ए, है ना। ये भी यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड है बट यहां पे एक्सेलरेशन नेगेटिव है, तो आप इसको यूनिफॉर्मली डिसेलरेटेड मोशन भी बोल सकते हैं, है ना, यूनिफॉर्म डिसेलरेशन है, ठीक है ना, यहां पे आपका डिसेलरेशन हो रहा है। तो यहां पे क्या था बेटा, यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन, उसका एक्सटी ऐसा बनता है, है ना। ये क्या था बेटा, जीरो एक्सेलरेशन, कांस्टेंट वेलोसिटी, उसका एक्सटी ऐसा बनता है। दो बार रिवाइज करोगे सब समझ में आ जाएगा, है ना बेटा। तो इसको एक बार अच्छे से रिवाइज कर लेना। अब देखो इस पे क्वेश्चन किस टाइप के बनते हैं, मैं आपको थोड़ा सा आइडिया देता हूं, है ना।
ये वाला क्वेश्चन देखो बेटा क्या बोलता है। एक कार है जो स्टार्ट करता है रेस्ट से और एक्सेलरेट करता है यूनिफॉर्मली चार सेकंड तक, फिर उसके बाद यूनिफॉर्म वेलोसिटी से मूव करने लग जाता है, मतलब जीरो एक्सेलरेशन से, है ना, जीरो एक्सेलरेशन से। तो बताइए उसका एक्सटी ग्राफ कैसा बनेगा? मैं बताता हूं, देखो मैंने आपको बताया बेटा एक्सटी ग्राफ पहले क्या है, एक्सेलरेट यूनिफॉर्मली। तो बताया एक्सटी कैसा बनता है, ऐसा, याद आया है ना, एक्सटी ऐसा बनता है ना यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन में। हाँ उन्होंने बताया हुआ है, एक बार आप रिवाइज करोगे आपको याद हो जाएगा। एक्सटी ऐसा बनता है पहले यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, फिर इसके बाद चार सेकंड हो गए, अब यहां पे आ गया, उसके बाद यूनिफॉर्म वेलोसिटी, तो यूनिफॉर्म वेलोसिटी का एक्सटी स्ट्रेट लाइन बनता है। Hence the correct answer is D. D. कई लोग सी बोल रहे हैं। Uniform velocity, uniform velocity, uniform velocity में एक्स बनाना है आपको, एक्स तो ऊपर जाएगा ना बेटा, ये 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 तो कांस्टेंट एक्स हो जाएगा, है ना, ये वेलोसिटी थोड़ी ना यहाँ पे है ना, यहाँ पे तो एक्स है, तो कांस्टेंट एक्स ऐसे जाएगा, ठीक है। देखो कुल मिला के हुआ क्या है ना इस क्वेश्चन में, मैं बताता हूं आपको। एक बार तीनों ग्राफ आप रिवाइज कर लोगे ना, कभी दिक्कत नहीं आएगी आपको। देखो बेटा ये यूनिफॉर्म वेलोसिटी है, देखो यूनिफॉर्म मोशन यूनिफॉर्म वेलोसिटी है ना, तो इसका एक्सटी कैसा बना है, ऐसा, तो यही तो बनाया मैंने ग्राफ में वहां पे। और ये देखो यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन है, है ना, उसका एक्सटी कैसा बना है, ऐसा। तो मैंने क्या किया देखो, पहले यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन था, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, तो पहले मैंने ये वाला बना दिया, ऐसे ऐसे बना दिया। फिर देखो यूनिफॉर्म वेलोसिटी था, यूनिफॉर्म वेलोसिटी मतलब ये, इसका एक्सटी कैसा बनता है, ऐसा, है ना, तो उसके ऊपर मैंने ऐसे रख दिया, ठीक है ना, हो गया आंसर। कांस्टेंट वेलोसिटी में तुम ये वाला ऑप्शन ले रहे थे, ये वाला सी ऑप्शन, ये वाला, अरे वीटी थोड़ा ना पूछ रहा है वो, कांस्टेंट वेलोसिटी में वीटी ऐसा बनेगा, वीटी ऐसा बनेगा कांस्टेंट वेलोसिटी, बट वो तो एक्सटी पूछ रहा है बेटे, एक्सटी तो ऐसे बनेगा। अब क्लियर है? यस, चलिए बहुत बढ़िया। अब देखो बेटा टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस है ना, ग्राफ में टाइप्स ऑफ क्वेश्चन। देखो पहला बोलेंगे कि भाई मान लो ये x है, ये t है, एक ग्राफ ऐसे बना है, ठीक है ना, इसका एंगल आपका 30 डिग्री है, वेलोसिटी निकालो।
थर्टी डिग्री है, है ना, वेलोसिटी निकालो। तो वेलोसिटी क्या होता है बेटा, इसका स्लोप वेलोसिटी देता है, तो स्लोप हो जाएगा simply tan thirty, tan thirty one by root three, ये हो गया आपका वेलोसिटी। आप बोल रहे हो सर क्या मजाक है, ऐसा क्वेश्चन भी neet में आता है क्या? तो आप पीवाईक्यू खोल के देखो, बाईस में या फिर तेईस में आया है, I think तेईस में ही आया है। एक एंगल थर्टी डिग्री गिवन था, एक एंगल शायद फोर्टी फाइव गिवन था, वेलोसिटी का रेशियो निकालना था। ऐसा क्वेश्चन आ जाता है, है ना। दूसरा देखो बेटा, दूसरा देखो बेटा, मान लो आपको, है ना, मान लो आपको ऐसा दे दिया कि भाई ऐसे करके कोई ग्राफ है, ठीक है, राइट, हाँ, यहां का टाइम है टू सेकेंड और यहां का टाइम है बेटा फोर सेकेंड। यहां का जो x है, है ना, x है वन मीटर और यहां का जो x है बेटा वो है फाइव मीटर। आपको बोलेगा अगर ये a है और ये b है, है ना, तो आप एवरेज वेलोसिटी निकालो। ये तो इंस्टेंटेनियस था बेटा, किसी एक इंस्टेंट का था, इंस्टेंटेनियस है ना। इसमें बोलेगा कि एवरेज निकालो, एवरेज निकालो। तो एवरेज में आप क्या करेंगे बेटा, ए से बी को ऐसे ज्वाइन कराएंगे, उसका स्लोप निकाल लेंगे। एवरेज वेलोसिटी बराबर ए से बी को आपने ऐसे ज्वाइन कराया, ठीक है। अब देखो ये हाइट कितनी हो गई, फाइव माइनस वन फोर, ये विड्थ कितना हो गया, फोर माइनस टू टू, तो वी एवरेज आ जाएगा बेटा फोर बाई टू, इसका स्लोप है ना वाई अपॉन एक्स, तो आंसर आएगा टू मीटर पर सेकेंड। क्लियर हो रहा है, है ना। तो एवरेज में ऐसे करते हैं, दो पॉइंट का स्लोप बना के, कॉर्ड बना के उसका स्लोप निकाल लेते हैं। इंस्टेंटेनियस में ऐसा होता है बेटा, है ना, मान लो ऐसे बोलेगा एक्स है, ये टी है, ये कुछ ऐसे ग्राफ है, ठीक है, वो खुद ही तुमको बोलेगा कि मैं यहां का टेंजेंट दे रहा हूं, यहां का टेंजेंट ऐसे है, इसकी वैल्यू सिक्सटी डिग्री है, तुम बोलोगे ठीक है टेन सिक्सटी, ये हो गया we instantaneous. तो इंस्टेंटेनियस तो बहुत आसान है बेटा वेलोसिटी निकालना, एवरेज भी आसान ही है, है ना, दो पॉइंट को ज्वाइन कराओ उसका स्लोप निकाल लो, ये हो गया आपका एक्स टी ग्राफ, ठीक है। अब देखो तीसरा हो गया था ना, चलो जो भी है नंबरिंग से फर्क क्या फर्क पड़ता है। मान लो आपको मैं दे दूं बेटा वीटी ग्राफ, ठीक है, वीटी ग्राफ दे दो मैं आपको, और बोलूं कि देखो ये ऊपर गया, नीचे आया, फिर ऐसे आया, ठीक है, ये जीरो है, ये मान लो आपका टू है, ये मान लो आपका बेटा माइनस टू है, ये टाइम है वन सेकेंड, ये टाइम है टू सेकेंड। बोलता है डिस्टेंस निकालो और डिस्प्लेसमेंट निकालो, ठीक है। तो देख बेटा वीटी का जब तुम एरिया निकालोगे तो पिछला इंफॉर्मेशन मिलता है क्या एरिया से? हाँ, पिछला मतलब डिस्प्लेसमेंट है ना। अब डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट में फर्क ये है बेटा कि अगर वो डिस्टेंस पूछेगा ना तो ऊपर का एरिया और नीचे का एरिया जोड़ देना, जोड़ देना, जोड़ो कितना आ रहा है देखो, मैं अभी जोड़ के दिखाता हूं। ये एक ट्रायंगल बन रहा है बेटा ऊपर, है ना, ट्रायंगल बन रहा है, तो इसका एरिया क्या हो जाएगा, हाफ इंटू बेस, बेस कितना है बेटा, बेस कितना है बेटा वन इंटू हाइट, हाइट कितना है टू, तो ये आ रहा है बेटा वन, एरिया आ रहा है वन। आई थिंक नीचे का भी एरिया वन ही आएगा, है ना, ये हो गया आपका वन, ये हो गया आपका टू, इसका एरिया भी वन ही आ जाएगा, तो इसका एरिया भी है वन। डिस्टेंस में दोनों एरिया जुड़ जाएंगे, तो वन और वन टू मीटर। लेकिन डिस्प्लेसमेंट में ये वेक्टर क्वांटिटी है, एक ऊपर है एक नीचे है, दोनों एरिया घट जाएंगे, डिस्प्लेसमेंट जीरो। डिस्प्लेसमेंट कितना बेटा, जीरो, है ना। क्यों सर जीरो, क्यों सर? क्योंकि एरिया आपको घटाना पड़ेगा, घटाना पड़ेगा, जो ऊपर है जो नीचे है उसको माइनस करना पड़ेगा। ये एक वैरायटी हो गया बेटा, है ना। बस फिर क्या है, बाकी सारे क्वेश्चंस आपसे हो जाएंगे, है ना। बस आपको यही देखना है कि एरिया निकालना पड़ेगा या स्लोप निकालना पड़ेगा, दैट्स it, ठीक है। चलिए, तो यहां पे अपना जो ग्राफ है वो खत्म हुआ, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, आइए। काइनेमेटिक इक्वेशन मैंने बोल ही दिया था आपको, है ना, तीन टाइप के होते हैं, तीन होते हैं, तीनों मैंने आपको लिखवाए थे, बट ठीक है उसी पे और डिस्कशन कर लेते हैं हम लोग, ठीक है ना। हम्म, हम्म, हम्म। अच्छा ये बताना, which of the following relates, relations represent displacement x of a particle describing motion with constant acceleration? Constant acceleration यानी कि यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन किसमें मिलेगा बताओ? इसमें मिलेगा। देखो बेटा, ये तो चलो पावर में माइनस टू माइनस टू है, उसको तो देखो ही मत आप। यहां पे पावर मैक्सिमम थ्री जा रहा है, मैक्सिमम पावर थ्री जा रहा है। ये कभी भी आपको यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन नहीं देगा। मैंने आपको सिंपल सी बात सिखाई है, x proportional to t square ये आपको देता है v proportional to t की power one, a proportional to t की पावर जीरो। तो अगर मैक्सिमम पावर टू तक जा रही है ना, तो देखो a independent of time आएगा, यानी कि कांस्टेंट आएगा, और वो यहां पे हो रहा है, है ना, मैक्सिमम पावर टू है, hence it will give you uniform acceleration motion, ठीक है। चलिए बेटा, अब इसमें तीन इक्वेशन बताई दी मैंने आपको, है ना, ये तीनों, v बराबर u plus a t, u t plus half a t square, v square बराबर u square plus two a s। U यानी कि इनिशियल वेलोसिटी, v बोले तो फाइनल वेलोसिटी, a बोले तो यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, t time है, s displacement है। डन बेटा? Yes sir. Equation of motion हो गया, ठीक है, सबको आता है ये, राइट। अच्छा, A particle starts its motion from rest under the action of constant force. Constant force मतलब constant acceleration. Constant force मतलब constant acceleration. अच्छा, if the distance covered in first 10 second is S1, तो that covered in first 20 second S2 है। तो बताइए S1 S2 में क्या रिलेशन है। देखो मैं आपको एक शॉर्टकट भी सिखाता हूं जो मोशन अंडर ग्रेविटी में भी काम आएगा। गैलीलियोस लॉज को बोलते हैं बेटा। देखो u बराबर जीरो से आपका पार्टिकल चला, ठीक, u बराबर जीरो से चला। मान लो पहला 10 सेकेंड में उसने इतना डिस्टेंस कवर किया, इसको बोलते हैं S1। 10 second में कवर जो किया डिस्टेंस उसको बोलते हैं मान लो S1, ठीक है, 10 सेकेंड। मैं इस क्वेश्चन से थोड़ा हट के बता रहा हूं, है ना। मान लो अब उसकी कुछ वेलोसिटी हो गई, एक्सेलरेट करके कुछ वेलोसिटी हो गई, है ना बेटा। अब अगर मैं अगले 10 सेकंड का डिस्टेंस निकालूंगा, अगले 10 सेकंड का, कि देखो पहले 10 सेकंड में S1 चला तो अगले 10 सेकंड में कितना चलेगा, अगले 10 सेकंड में कितना चलेगा, तो बताओ उसका आंसर क्या आता है, 3s1। मैं प्रूफ करके दे दूंगा, टेंशन मत लो। 3s1, अगले 10 सेकंड में कितना चलेगा बेटा, 3s1। अच्छा, उसके बाद फिर से मान लो एक और 10 सेकंड लिया आपने, है ना, ये देखो एक और 10 सेकंड लिया बेटा आपने, एक और 10 सेकंड लिया, देखो टाइम इंटरवल सेम है, 10 सेकंड 10 सेकंड 10 सेकंड। अब ये चलेगा बेटा 5s1, 5s1, क्योंकि हर बार क्या है ना, इसकी इनिशियल वेलोसिटी बढ़ती जा रही है। देखो यहां पे इनिशियल वेलोसिटी जीरो थी, यहां आ गया बढ़ गई इनिशियल वेलोसिटी, एक्सेलरेट कर गया वो, यहां आते आते और ज्यादा बढ़ गई, तो हर बार वो ज्यादा डिस्टेंस कवर करेगा और ये ऑड मल्टीपल में होता है, ठीक है। S1 3s1 5s1, एक और ले लोगे आप बेटा अगर यहां पे 10 सेकेंड, तो ये आएगा आपका 7s1, है ना। ऐसा आपने एक जगह और पढ़ा होगा, अगर किसी पार्टिकल को u बराबर जीरो से ड्रॉप कर दें तो मान लो पहले t time में, t time में वो अगर h height चला, है ना, h height cover किया, है ना, तो पता है अगले t time में, t time में वो 3h चलता है, ठीक है, उसके अगले t time में वो 5h चलता है, और जो रेशियो होता है बेटा बराबर टाइम में डिस्प्लेसमेंट का, बराबर टाइम में t t t, तो आता है one is to three is to five is to seven is to nine. Galileo law इसको हम लोग बोलते हैं, ठीक है ना, 1 3 5 7। तो देख अब इस क्वेश्चन को तेरे को अगर अप्रोच करना है इस वाले को, है ना, वो क्या बोल रहा है सुनना ध्यान से बेटा। वो बोलता है कि पहले 10 सेकंड में वो S1 चला, ठीक है, 10 सेकंड में S1 चला, तो बोल रहा है कि बताओ 20 सेकंड में कितना चल जाएगा, 20 सेकंड में कितना चल जाएगा। तो अगर आप सॉल्व नहीं करना चाहते हैं तो आपके पास डायरेक्ट आंसर आ जाएगा। देखो कैसे, मेरे को पता चल गया कि पहले 10 सेकेंड में अगर S1 चला है तो अगले 10 सेकेंड में 3S1 चलेगा, ये मेरे को याद रखना है। सेम टाइम में 1 3 5 ऐसे चलता है। तो 20 सेकंड का मतलब बेटा यहां से लेके यहां तक, तो ये कितना हो गया 20 सेकंड, कितना हो गया S1 3 S1 4 S1, तो 20 सेकंड में 4 S1 चलेगा, यही मेरा आंसर है। ये देखो S1 plus three S one four S one, है ना, hence the correct answer is four S one. But जिस बच्चे को ये लग रहा है कि भाई ठीक है सर ये तो आपने रटा दिया ना मुझे कि ये S1 है, ये थ्री एस वन, ये फाइव एस वन, ये सेवन एस वन, बट सर इसको अगर मेरे को प्रूफ करना पड़ गया तो, तो देख बेटा u बराबर जीरो से चला दो इसको, है ना, 10 सेकंड तक चला दो, 10 सेकंड तक, तो आपको S1 मिल जाएगा। तो फॉर्मूला क्या होता है बेटा, S बराबर U T plus half A T square, है ना। तो S1 आ जाएगा आपका, u तो जीरो है, देखो u तो जीरो है आपका, है ना, तो ये आ जाएगा हाफ ए टी कितना है 10 सेकंड, 10 का स्क्वायर हो गया 100, ये आ जाएगा आपका 50 इंटू ए, ये आया S1, ठीक, 50 इंटू ए। अब वो बोलता है कि यहां से 20 सेकंड तक जाओ, 20 सेकंड तक जाओ, है ना, और उसको वो S2 बोल रहा है बेटे, S2 बोल रहा है उसको वो। तो देखो S2 का फॉर्मूला क्या बनेगा, यहीं से शुरू किया है बेटा, तो u बराबर zero plus half A, acceleration same है, टी स्क्वायर, अब कितना लेना है 20 सेकंड, 20 का स्क्वायर यानी कि 400, है ना, 400। तो आप देखो बेटा S2 आ रहा है दो सौ इंटू ए। अब आप दोनों का रेशियो निकाल लो, 4 गुना आ रहा होगा, आ रहा नहीं आ रहा, फिफ्टी ए उसको 4 टाइम्स करोगे तो टू हंड्रेड ए, पचास इंटू चार दो सौ होता है बेटा, लो प्रूफ कर दिया, ठीक है, तो फोर एस वन। बट ये है आम जिंदगी, ये सच बता रहा हूं मैं, ये है आम जिंदगी। मेंटोस जिंदगी तो तब है जब आप बोलो कि यार अगर सेम इंटरवल लूंगा मैं 10 10 10 10 का, और पहले वो एस वन चला है पहले 10 में, तो अगले 10 में वो थ्री एस वन चलेगा, 3 गुना, अगले 10 में 5 चलेगा, अगले 10 में 7 चलेगा। अब उसने क्या पूछा, पहले 20 में कितना चलेगा, तो 20 में क्या है, ये प्लस ये फोर एस वन, खत्म। ये मेंटोस जिंदगी है बेटा, ठीक, यस। चलो आगे बढ़ते हैं, आ जाओ। अगला टॉपिक है बच्चों स्टॉपिंग डिस्टेंस। स्टॉपिंग डिस्टेंस क्या होता है, ये भाई साहब कार में जा रहे थे, है ना, और ये भाई साहब फोन चलाते हुए रोड क्रॉस कर रहे थे बिना देखे कि कार आ रही है। तो ये क्या करेंगे, ब्रेक मारेंगे, ब्रेक मारेंगे तो कुछ दूर जाके रुकेंगे, है ना, कितना दूर जाके इनकी गाड़ी रुकेगी, that is called stopping distance. कैसे निकालते हैं देखो, कैसे निकालते हैं देखो, मान लो ये एक हमने कार बना ली, है ना, डब्बा कार, ये डब्बा कार है बेटा, ये we velocity से जा रही थी, चलो यू लिख लो आप, है ना, यू लिख लो, you velocity से मस्त भाई साहब जा रहे थे, है ना, झलक दिखला जा गाना चल रहा था अंदर, एक बार आ जा आ जा, है ना, ये वाला। अच्छा, अब इन्होंने देखा कि कोई तो नमूना सामने है जो रोड क्रॉस कर रहा है फोन चलाता हुआ, इन्होंने ब्रेक मारा, ब्रेक मारा, ठीक है।
ब्रेक मारा तो यहां से ब्रेक लगते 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 मान लो यहां पे वो रुक गए, ठीक है, इसको बोलते हैं बेटा स्टॉपिंग डिस्टेंस। तो फाइनल वेलोसिटी कितनी हो जाएगी बेटा कार की? फाइनल वेलोसिटी जीरो, क्योंकि रुकना है ना, इनिशियल you था तो फाइनल कितना होगा? जीरो, जीरो होगा, है ना, बिल्कुल। तो v बराबर जीरो। तो मैं इक्वेशन क्या यूज करूंगा सर? देखो v square बराबर u square plus two A S. अच्छा v कितना है? जीरो, u कितना है? U ही है। यहां पे माइनस आएगा, क्यों सर माइनस क्यों? क्योंकि ये रिटार्ड कर रहा है, कार का रिटार्डेशन हो रहा है, है ना, तो एक्सेलरेशन ऑपोजिट है। भाई आप, आप ब्रेक मारते हो तो क्या होता है? रिटार्डेशन, यानी कि डिसेलरेशन, डिसेलरेशन बोलते हो नेगेटिव एक्सेलरेशन, है ना। तो माइनस टू ए और S, S is the stopping distance, stopping distance का फॉर्मूला आएगा बेटा u square by two A. ये मोशन अंडर ग्रेविटी में भी काम आएगा, ए के जगह जी आ जाता है, बताएंगे आपको, है ना। तो कभी भी आपको निकालना है कि कितने दूर चल के गाड़ी रुक जाएगी, तो आंसर है बेटा u square by two A, ठीक है। अच्छा जी, u square by two A, okay sir. यानी कि जो स्टॉपिंग डिस्टेंस है बेटा वो स्पीड के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल है। स्पीड थ्रिल्स बट किल्स, ऐसा आपने पढ़ा होगा इंडियन हाईवेज में, है ना। अब देखो कैसे स्पीड थ्रिल्स बट किल्स, ये कैसे ट्रू है, है ना। देखो बेटा, एक भाई साहब थे, जंगल के बीच से जा रहे थे, गाड़ी चल रही थी उनकी मस्त, है ना, अच्छी खासी रफ्तार में चल रही थी, ठीक है। मान लो उनकी रफ्तार थी कुछ 20 किलोमीटर पर आवर, है ना, ओके। उनको अचानक से जंगल के बीचों बीच सफेद साड़ी में एक महिला दिखाई दी, है ना, सफेद साड़ी में, ठीक है, इनको सफेद साड़ी पहना देते हैं। सफेद साड़ी में एक महिला दिखाई दी, ठीक है, उसने हाथ मारा। इनको थॉट आया कि यार भूत हो सकती है, बट था तो ये आदमी, है ना, अकेला जीवन में। सोचा एक चांस ले लेते हैं। उसने ब्रेक मारा, उसने बेटा ब्रेक मारा, ठीक है, ब्रेक मारा तो वो कुछ 10 मीटर चल के रुक गया, 10 मीटर चल के रुक गया, है ना। इसको अपन मीटर पर सेकंड में ले लेते हैं, है ना, 20 मीटर पर सेकंड, 10 मीटर चल के रुक गया, ठीक है। तो भूतनी को फिजिक्स आता था, है ना। भूतनी कहती है कि अच्छा तुम 20 की रफ्तार में आ रहे थे, 10 मीटर में रुक गए, तो चलो पहले ये बताओ कि अगर तुम 40 की रफ्तार में आ रहे होते तो तुम कितनी दूरी पे जाके रुकते। अगर तुम ये बता दोगे तो मैं तुमको छोड़ दूंगी, और नहीं तो फिर तुम आज खत्म हो, है ना। तो ये क्या है ना, फिजिक्स में अच्छी थी ये काफी, ठीक है।
तो उसने सवाल समझे ना बेटा, उसने बोला अच्छा तुम 20 की रफ्तार में आ रहे थे तो 10 मीटर में रुक गए ब्रेक मारने से, अगर उतना ही ब्रेकिंग फोर्स तुम लगाते 40 की रफ्तार में तो कितना दूर चल के रुक जाते भाई। तो इसने अपनी जान बचाने के लिए मुझको फोन किया कि ऐसा ऐसा है, फंस गया हूं, आप तो फिजिक्स पढ़ाते हो, बताओ ना कितनी दूरी में मैं रुक जाता। मैंने उसको बताया देख बेटा, स्टॉपिंग डिस्टेंस हमेशा आपकी स्पीड के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होता है, स्पीड के स्क्वायर के, है ना। तो stopping distance proportional to speed का स्क्वायर। तो मैंने पूछा तेरा स्पीड कितना बढ़ाया तूने, कितना टाइम्स बढ़ा दिया? तो बोलता है 20 से 40 कर दिया। 20 से 40 मतलब क्या, डबल। स्पीड कितनी हो रही है, डबल। तो स्पीड अगर डबल हो रही है तो स्टॉपिंग डिस्टेंस कितना हो जाएगा? देखो यहां पे आप ऐसा बोलो कि भाई स्पीड में 2 का फैक्टर आ गया, अब उसका स्क्वायर भी तो होगा। स्पीड में 2 का फैक्टर आया तो उसका स्क्वायर भी तो होगा, स्क्वायर भी तो है। तो 2 का स्क्वायर कितना होता है, 4, तो स्टॉपिंग डिस्टेंस आएगा 4 गुना। तो जो गाड़ी 10 मीटर में रुक रही थी ना, अब वो 40 मीटर चल के रुकेगी बेटा। समझ आ रही बात है ना? तो stopping distance is proportional to, proportional to U का स्क्वायर। तो इसीलिए बोला जाता है स्पीड थ्रिल्स बट किल्स। सोचो आप 20 के स्पीड में चल रहे हो, ब्रेक मारोगे आप 10 मीटर में रुक जाओगे, लेकिन जैसे ही आपने स्पीड मान लो डबल कर दी, 40 कर दी, अब आपको रुकने के लिए 40 मीटर चाहिए, 4 गुना ज्यादा डिस्टेंस चाहिए। तो हम लोग मजाक मजाक में स्पीड तो बढ़ा देते हैं, डबल कर देते हैं, बट हमारे दिमाग में ये भी चलना चाहिए कि अगर सामने कुछ आ गया और मेरे को ब्रेक मारना पड़ गया तो it will take 4 times more distance to stop the car. अगर मान लो 50 की स्पीड में गाड़ी चल रही है, है ना, 50-60 की स्पीड में, और मान लो 10 मीटर में रुक जाती है ब्रेक मारने से, तो अगर आपने स्पीड 120 कर दी तो अब वो 40 मीटर में रुकेगी। इसीलिए जब हाई स्पीड में सामने कुछ आ जाता है तो बचना मुश्किल हो जाता है। लो स्पीड में फिर भी आप जल्दी रोक लोगे गाड़ी को, बट हाई स्पीड में अगर स्पीड डबल है 4 गुना डिस्टेंस ज्यादा लगेगा उसको। और सोचो अगर स्पीड ट्रिपल कर दी बेटा, मान लो मैंने गलती से स्पीड क्या कर दी, ट्रिपल कर दी, ट्रिपल, तो ट्रिपल का स्क्वायर क्या हो जाएगा, 9 टाइम्स ज्यादा डिस्टेंस चाहिए। इसीलिए जितना आप स्पीड बढ़ाते जाओगे उतना खतरनाक होता जाता है मामला, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा। ये आपका होमवर्क है बच्चों, ठीक है, ये आपका होमवर्क है। देखो बोल रहे 50 की स्पीड में चल रहे थे तो ब्रेक मारने से 6 मीटर पे रुक गए, 100 की स्पीड से चलेंगे तो कितने में रुक जाएंगे? सिंपल है यार, 50 से 100 यानी कि स्पीड हुआ डबल, स्पीड हुआ डबल तो डिस्टेंस होगा 4 गुना, 4 गुना, 4 गुना। तो 6 पे रुक रहे थे, 6 चौक 24, 24 पे रुकोगे, खत्म, है ना। Yes, C is the answer. अगला टॉपिक है बेटा एनथ सेकेंड डिस्प्लेसमेंट। ये क्या होता है भाई? देखो कोई पार्टिकल मान लो चल रहा है, u बराबर जीरो से चलना शुरू किया है ना, व्हाटएवर, मान लो चार सेकंड बाद वो यहां पहुंच गया, चार सेकंड बाद, है ना, और पांच सेकंड बाद वो यहां पहुंच गया। मान लेते हैं चार सेकंड में इतना डिस्टेंस कवर किया, पांच सेकंड में इतना। तो अगर मेरे को यह पता करना है कि चार से पांच सेकंड जो एक सेकंड का इंटरवल है उसमें कितना चला है, उसको बोलते हैं बेटा एनथ सेकंड डिस्प्लेसमेंट, यहां पे हो जाएगा फिफ्थ सेकंड डिस्प्लेसमेंट, है ना। तो अगर मैं एनथ सेकंड बोल रहा हूं, मान लो मैं बोलता हूं sixth second displacement, sixth second, तो इसका मतलब यह है बेटा फाइव से सिक्स में कितना चला, फाइव से सिक्स में कितना चला, है ना। मैं बोलता हूं बेटे फिफ्थ सेकंड डिस्प्लेसमेंट, तो यह है फोर से फाइव में कितना चला, देख रहे हो, फोर से फाइव में कितना चला, है ना। एक एक सेकंड का इंटरवल लेना है। तो इसका फॉर्मूला होता है बेटा एस एन एथ बराबर u plus a by two two n minus one. एक डाउट पूछते हैं कुछ बच्चे, सर ये तो डिस्प्लेसमेंट है मीटर में है, और ये तो सर वेलोसिटी है मीटर पर सेकंड में है। तो सर हमने एक प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी पढ़ा था सर यूनिट एंड डायमेंशन में, कि लेफ्ट हैंड साइड का यूनिट राइट हैंड साइड का यूनिट सेम होना चाहिए सर। ये तो सर फेल हो गया मामला। हम्म, ये डिस्प्लेसमेंट है एनथ सेकंड, ये मीटर में आएगा, ये वेलोसिटी है मीटर पर सेकंड। तो बेटा उसका आंसर ये है कि कभी भी फिजिक्स गलत तो हो नहीं सकती। एक्चुअली जो टाइम इंटरवल है ना यहाँ पे वो वन सेकंड का है, तो यहाँ पे बेसिकली वन सेकंड मल्टीप्लाइड होता है, जो हम लोग लिखते नहीं है। अब u into one लिखेंगे अच्छा थोड़ा ना लगेगा, u into one लिखेंगे अच्छा थोड़ा ना लगेगा। तो वो एक सेकंड का जो इंटरवल है ना उसका यूनिट है सेकंड, तो इसमें सेकंड मल्टीप्लाइड है और ये एक्चुअली मीटर ही है, तो डरने की बात नहीं है, ठीक है ना। वो एक सेकंड का जो इंटरवल है वो वहां पे मल्टीप्लाइड होता है। सो it is dimensionally बिल्कुल करेक्ट है ना। तो ऐसा थॉट मत लाना अपने मन में कि सर ये तो डायमेंशनली इनकरेक्ट फॉर्मूला है, बिल्कुल करेक्ट है, कोई इशू नहीं है। क्लियर हुआ बेटा? U plus a by two, two n minus one. N क्या है बेटा? एनथ सेकेंड डिस्प्लेसमेंट, ठीक है, एनथ सेकेंड डिस्प्लेसमेंट। अब देख बेटा, मैं बोलता हूं पार्टिकल, पार्टिकल u बराबर जीरो से चला, इसका एक्सेलरेशन मान लो two metre per second square, तो बताओ टेंथ सेकेंड में ये कितना चल लेगा? टेंथ सेकेंड में। तो एनथ सेकेंड डिस्प्लेसमेंट का फॉर्मूला क्या है? U plus a by two, two n minus one. तो u कितना लिखोगे? जीरो, a कितना लिखोगे? Two upon two, two n minus one, n कितना आ जाएगा? टेन, टेन है तो टेन, तो टेन माइनस वन, तो कितना आ रहा है बेटा? ये तो वन हो गया, ये हो गया आपका टेन टू जा twenty, twenty minus one is nineteen metre. खत्म। तुमसे पहले तो मैंने कर दिया, तुम्हारा तो आंसर भी नहीं आया अभी तक, अब आया सौरभ का, है ना। U plus a by two, two n minus one.
हम्म, अरे ठीक है, नून रोटी खाएंगे, जिंदगी संग ही बिताएंगे, ठीक है। आइए बेटा, vertical motion under gravity. Vertical motion में क्या होता है बेटा, देखो ध्यान से सुनना। <clears throat> हाँ, वर्टिकल मोशन में हम दो टाइप का मोशन पढ़ते हैं, ठीक है। देखो, एक होता है कि आपने नीचे से ऊपर भेज दिया किसी चीज को, ठीक है। देखिए, you velocity से आपने ऊपर फेंका, ऐसे ऐसे, ठीक है। तो क्या होता है बेटा, जो भी चीज आप ऊपर फेंकोगे वो नीचे आएगा। तो राजनीति मूवी आपने अगर देखी है, उसमें मनोज बाजपेयी का एक बहुत फेमस डायलॉग है कि आसमान में थूकने वाले को यह पता होना चाहिए कि थूक पलट के उसी के चेहरे पे गिरेगी। सोचो आप आसमान की तरफ ऐसे थूकोगे, है ना, ऊपर जाएगा, आप ही के चेहरे पे आएगा। तो लोगों को लगा कि राजनीति सिखा रहे हैं मनोज बाजपेयी साहब, लेकिन एक्चुअली वो मोशन अंडर ग्रेविटी सिखा रहे थे कि आसमान में थूकने वाले को पता होना चाहिए कि थूक पलट के उसी के चेहरे पे गिरेगी, है ना, वहीं पे गिर जाएगी, ठीक है बेटा। तो इसमें दो चीजें निकालनी होती हैं कि कितने टाइम बाद गिरा, यानी कि time of flight, time of flight, और कितना मैक्सिमम हाइट तक गया। दो चीजें निकालनी होती है, कितनी देर बाद गिर जाएगा और कितना सबसे ऊपर मैक्सिमम हाइट कितना अचीव करेगा। तो बेटा टी का फॉर्मूला होता है टू you by जी और एच मैक्स का फॉर्मूला होता है U square by two G. मैं दोनों का डेरिवेशन अभी करवा देता हूं। डेरिवेशन इसलिए जरूरी है क्योंकि आपको एक आइडिया रहेगा कि आखिर कैसे काइनेमेटिक इक्वेशन का इस्तेमाल करना होता है। लेकिन डेरिवेशन पे जाने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा बेटा। वो रिक्वेस्ट ये है, अभी जो मैं दो मिनट आपको साइन कन्वेंशन समझा रहा हूं ना, उसको अच्छे से समझना। मोशन अंडर ग्रेविटी में बेटा साइन बहुत इंपॉर्टेंट है। हमने साइन इस तरीके से बनाया है, इसके लिए प्रैक्टिकल करके दिखाओ। हाँ बहुत बढ़िया बेटा, देखो हमने साइन ऐसे बनाया है कि जो भी वेक्टर ऊपर की तरफ होगा, वेक्टर कौन कौन सा हो सकता है, वेलोसिटी हो सकता है, डिस्प्लेसमेंट हो सकता है, एक्सेलरेशन हो सकता है। तो अगर वो ऊपर की तरफ है बेटा तो उसको पॉजिटिव लेंगे, और अगर वो वेक्टर नीचे की तरफ है तो नेगेटिव लेंगे।
फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल देखो, जब आपने पार्टिकल को ऊपर फेंका तो u किधर है? ऊपर, तो u आपका पॉजिटिव होगा, ऊपर है तो पॉजिटिव होगा। ये मोशन अंडर ग्रेविटी में लगाना है। अच्छा सोचो, जब आप ऊपर फेंकोगे, है ना, ऊपर जा रहा होगा पार्टिकल, तो g कहां लग रहा होगा बेटा? एक्सेलरेशन टू ग्रेविटी, सर वो तो नीचे लग रहा होगा सर, g तो सर नीचे लग रहा होगा सर, तो g को क्या लोगे बेटा आप? नेगेटिव। अच्छा, g को इसलिए नेगेटिव नहीं लिया है कि वो डिसेलरेशन है या रिटार्डेशन है, उस लॉजिक से नहीं लेना है, हमको खाली साइन कन्वेंशन देखना है कि मैंने तो ऊपर फेंका बट g तो नीचे लग रहा है, नीचे वाला वेक्टर नेगेटिव आएगा। इवन जब आपका पार्टिकल नीचे आ रहा होगा, नीचे आ रहा होगा तो भी क्या ग्रेविटी बेटा नीचे ही लग रही होगी? अरे तुम ऊपर फेंक दो चाहे नीचे फेंक दो, ग्रेविटी तो नीचे ही लगेगी ना। हाँ, तो ग्रेविटी यहां भी नीचे ही लग रही होगी, तो यहां पे भी जी को आप नेगेटिव ही लेंगे। सिंपल आइडिया है, ऊपर जाने वाला वेक्टर पॉजिटिव, नीचे आने वाला वेक्टर नेगेटिव। समझ आ गया? ठीक। अब देखो बेटा डेरिवेशन कैसे होता है समझो। डेरिवेशन के लिए आप दो बार इक्वेशन लगाएंगे। पहली बार ऐसे लगाएंगे, आपने बोला u से फेंका था, ये नीचे आ गया है ना, अच्छा तो मैं क्या करूंगा बेटा, इसको इनिशियल पॉइंट लूंगा और इसी को फाइनल पॉइंट ले लूंगा। यहीं पे गिरा है ना, टक टक वहीं पे गिरा है ना, तो उसी को इनिशियल उसी को फाइनल ले लिया मैंने। तो सोचो अगर यहीं से फेंका यहीं पे गिर गया तो नेट डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ? जीरो। अरे यार ऊपर गया नीचे आया, डिस्प्लेसमेंट जीरो। तो डिस्प्लेसमेंट बराबर क्या होता है? ut plus half A T square. अच्छा तो डिस्प्लेसमेंट है जीरो। अच्छा u कितना है बेटा? u है सर, t को t लिख लो, है ना। कितना टाइम लगा ऊपर जाके आने में, वही होता है टाइम ऑफ फ्लाइट, तो कैपिटल T लिख लो। कितना टाइम लगा ऐसे जाके नीचे आने में, टाइम ऑफ फ्लाइट है वो, तो T लिख लो। अब यहां पे minus half G T square, बताओ माइनस क्यों? क्योंकि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी को मुझे नेगेटिव लेना है, क्योंकि वो नीचे की तरफ लग रहा है, जी जो है नीचे की तरफ लग रहा है, इसलिए मैंने माइनस लिया है। अब इसको मैं सॉल्व करूंगा तो देख बेटा, ut बराबर हाफ जी टी स्क्वायर, एक टी ने एक टी को मारा, टी आ जाएगा टू you upon जी। तो यही तो लिखा था मैंने पिछले स्लाइड में, देखो टू you upon जी, ठीक है, two U upon G, done, yes sir, two U by G आ गया। अब देखो एच मैक्स निकालते हैं। एच मैक्स क्या है? यहां से लेके यहां तक की हाइट है ना, ये आपका एच मैक्स है। तो एक काम करो, अब इसको इनिशियल मानो और इसको फाइनल मान लो बेटा। अब मुझे बताना, जवाब देना, ठीक है, जब मैं पूछूंगा, अगर ये इनिशियल है तो इनिशियल वेलोसिटी कितनी है? यू है ना बेटा, इनिशियल वेलोसिटी कितनी है? यू। और अगर ये फाइनल है तो फाइनल वेलोसिटी कितनी है? कुछ आइडिया?
टॉप मोस्ट पॉइंट पे वेलोसिटी कितनी होती है? जीरो। जब आप किसी चीज को फेंकते हैं तो वेलोसिटी कम कम कम, टॉप मोस्ट पॉइंट पे जीरो, फिर नीचे आता है पार्टिकल, है ना। तो टॉप पे जो वेलोसिटी होती है बेटा वो जीरो होती है। तो सोचो यार, initial velocity u, final velocity zero, आप लगा दो फॉर्मूला v square बराबर u square plus two A S, है ना। तो फाइनल जीरो हो गया, इनिशियल u है, यहां पे माइनस टू जी एस आ जाएगा। एस के जगह पे आप चाहो तो एच मैक्स लिख दो, है ना, एच मैक्स लिख दो, ठीक है। सॉल्व करोगे बेटा तो एच मैक्स बराबर आएगा u square by two G. अच्छा एक चीज देखो, रिलेट करके पढ़ना जरूरी है। स्टॉपिंग डिस्टेंस का फॉर्मूला क्या आया था जब आप कार में ब्रेक लगाते थे, है ना? स्टॉपिंग डिस्टेंस का फॉर्मूला क्या आया था? तो डिस्टेंस स्टॉपिंग कितना आया था? वो आया था sir u square by two A. यहां क्या आया? U square by two G. O similar आया है। सिमिलर क्यों आया सर, सेम क्यों आया सर? जैसे कार पहले यू से चल रही थी, चलते चलते डिसेलरेशन हुआ, डिसेलरेशन हुआ, डिसेलरेशन हुआ और फिर v zero हो गया। वही तो हो रहा है यहां पे भी, u से चला, ऊपर जाते जाते वेलोसिटी जीरो हो गई, है ना। Hence you get same formula, है ना, u square upon two G. ठीक है बेटे, चलो सर बहुत बढ़िया। ये वाला क्वेश्चन अभी मैं आपको ट्राई करवाता हूं, है ना। उसके पहले एक चीज बताता हूं, देखो और देखो बेटा, आपने किसी चीज को ऊपर फेंका है ना, तो दो फॉर्मूले हैं, time of flight two U by G, H max U square by two G. ये था ऊपर फेंकने वाला केस, नीचे से ऊपर फेंका। लेकिन आपने अगर शोले मूवी देखी है तो शोले मूवी में क्या होता है बेटा, ऐसे पानी की टंकी होती है, है ना, पानी की टंकी, उसके ऊपर कोई तो चढ़ जाता है, मैं भूल गया कौन चढ़ा था, जय वीरू, उसमें से कोई चढ़ जाता है, तो चढ़ गया ऊपर, है ना, मान लो हाइट एच है। अब आप वहां से कुछ ड्रॉप करो, अगर u बराबर जीरो से आप ड्रॉप, ड्रॉप करो तो अलग अलग केसेस देखो। इसमें नीचे से फेंका था, ये राजनीति मूवी है बेटा, मनोज बाजपेयी ने बोला आसमान में थूकोगे तो थूक पलट के मुंह पे आएगी, ये अलग चीज है <coughs> ये अलग है। आप ऊपर से ऐसे ड्रॉप कर रहे हो, है ना। तो जब आप किसी चीज को ऊपर से ड्रॉप कर देते हो तो उसको टाइम कितना लगता है नीचे तक आने में, उसका भी फॉर्मूला है, देखो बताते हैं अभी आपको कितना टाइम लगेगा यहां तक आने में। तो देखो डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ बेटा, एच, मैं लगाऊंगा ये वाला formula U T plus half A T square. अब देख बेटा ध्यान से सुनना ना, साइन इंपॉर्टेंट है। जब कोई पार्टिकल ऊपर से नीचे आ रहा है तो डिस्प्लेसमेंट कहां होगा, नीचे की तरफ।
ऊपर से नीचे तो नीचे की तरफ, तो डिस्प्लेसमेंट को मैं लिखूंगा बेटा माइनस एच बराबर यू कितना है जीरो, तो ये जीरो हो गया। यहां पे भी आ जाएगा minus half G T square, minus important है ध्यान देना, देख रहे हो ना नीचे आ रहा है, नीचे आ रहा है, इसलिए माइनस एच। जी भी देखो नेगेटिव होता है इसलिए माइनस जी। इसको अगर मैं सॉल्व करता हूं स्क्वायर, ओहो हाँ स्क्वायर भी है वहां पे, है ना। इसको अगर मैं सॉल्व करता हूं बेटा तो टी आएगा under root two H, under root two H divided by G. तो ये फॉर्मूला भी अपने को याद रखना है। किसी चीज को ऊपर से ड्रॉप कर दो जीरो वेलोसिटी से तो नीचे तक आने में root two H by G इतना टाइम लग जाता है, ठीक। अच्छा, इसमें फाइनल वेलोसिटी कितनी होगी? जब ये नीचे गिरेगा तो फाइनल वेलोसिटी कितनी होगी? तो देखो we square बराबर U square plus two A S, तो we square बराबर यू तो चलो जीरो है, है ना, टू ए एस यानी कि आपका हो जाएगा ये आपका माइनस टू जी एच। अब रूट लोगे बेटा तो v बराबर under root two G H लिख दो, है ना, एच भी नेगेटिव था तो प्लस हो गया वो, देखो ना g भी नेगेटिव एच भी नेगेटिव, तो माइनस माइनस प्लस हो गया, ठीक है। तो under root two G H इतनी वेलोसिटी से कोई पार्टिकल नीचे गिरता है जब आप ऐसे उसको ड्रॉप कर देते हो, ठीक है। तो ये तीन चार फॉर्मूले बेटा मोशन अंडर ग्रेविटी में याद रखना है इसको, और एक क्वेश्चन आपको ट्राई करना है, आप इसको ट्राई करो, मैं अभी एक मिनट में आया, ठीक है, इसको ट्राई करो, चलो कम ऑन।
हाँ जी बेटा, क्या आंसर आया? सी आ रहा है। ओके, देखो क्या है, कहता है कि एक बॉल है जिसको टॉप ऑफ टावर से रिलीज किया गया है ना, एच हाइट से रिलीज किया गया, मतलब यू बराबर जीरो, तो ये टी टाइम में पूरा नीचे आ गया, टी टाइम इसको लगा नीचे तक आने में। तो बताओ तो बेटा टी और एच में क्या रिलेशन होगा? सर अभी अभी आपने बताया था टी बराबर under root two H upon G, या फिर दोनों तरफ स्क्वायर ले लो तो टी स्क्वायर बराबर टू एच बाई जी, या फिर आप देखोगे तो एच बराबर हाफ जी टी स्क्वायर, है ना, वॉट एवर, ऐसा आ जाएगा यहीं से सॉल्व करके, है ना, एच बराबर हाफ जी टी स्क्वायर, ये टी और एच के बीच का रिलेशन हो गया। अब बोलता है कि मेरे को टी नहीं चाहिए, टी बाई थ्री पे क्या पोजीशन होगा, है ना। तो सोचो यहां से आपने रिलीज किया, टी बाई थ्री में यहां कहीं पे होगा, है ना, तो वो पोजीशन मुझे बतानी है बेटा। तो मैं सिंपल है ये वाला फॉर्मूला यूज करूंगा, एस बराबर U T plus half G T square A T square, है ना। तो डिस्प्लेसमेंट चाहिए मुझे, है ना, यू तो चलो जीरो हो गया, यू तो चलो जीरो हो गया, तो कितना डिस्प्लेसमेंट होगा टी बाई थ्री में, तो आ जाएगा माइनस हाफ ए की जगह जी और टी के जगह टी बाई थ्री का स्क्वायर, है ना बेटा। माइनस क्या बता रहा है, डिस्प्लेसमेंट नीचे की तरफ है, माइनस बस इतना बता रहा है कि पार्टिकल नीचे की तरफ आ रहा है, ठीक है। तो डिस्प्लेसमेंट का मैग्नीट्यूड क्या आ जाएगा, half G T square into one by nine, है ना बेटा, देख रहे हो, टी बाई थ्री का स्क्वायर कितना आएगा, टी स्क्वायर बाई नाइन, है ना, तो वन बाई नाइन आ रहा है। तो जो टोटल हाइट है वो है हाफ जी टी स्क्वायर, लेकिन जो ये टी बाई थ्री में कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ वो है half G T square into one by nine. अच्छा, यानी कि यहां से यहां तक का जो डिस्प्लेसमेंट है बेटा एच वन, वो है एच बाई नाइन। समझ आया? वन नाइन्थ ही ट्रैवल कर रहा है, है ना बेटा? थ्री का स्क्वायर नाइन, वन नाइन्थ ट्रैवल कर रहा है। अब तुम एच बाई नाइन देखोगे, भावुक होके ये वाला ऑप्शन लगा दोगे एच बाई नाइन, लेकिन उसने एक वर्ड यूज किया है फ्रॉम the ground. सारे ऑप्शन में देखो from the ground, from the ground, from the ground. तो बेटा जो एच बाई नाइन मेरा आंसर आया है वो तो ऊपर से आया है ना, यू बराबर जीरो से यहां तक का आया है। तो अगर मैं ग्राउंड से निकालूं, ग्राउंड से इसकी हाइट कितनी है, तो वो हो जाएगा टोटल एच, टोटल एच है माइनस ये हो गया H by nine, H by nine, तो मेरे को ये वाला हाइट मिल जाएगा which is eight H by nine, है ना। तो आंसर है eight H by nine from the ground, है ना, ग्राउंड से निकालना था, ठीक है। हाँ जी, ये क्वेश्चन आपका होमवर्क है बेटा, प्लीज इसको करना, ठीक है ना। पीडीएफ आपको मिल जाएगा, ये होमवर्क क्वेश्चन है, इसको करिएगा आप लोग। ये अच्छा क्वेश्चन है, ये मैं करवाता हूं आपको। देखो, एक बॉडी को ड्रॉप किया गया टॉप ऑफ the tower से, ये कवर करता है seven x distance, seven x distance in the last second of its journey, है ना। जो उसका लास्ट सेकंड था उसमें सेवन एक्स चला। जहां पे एक्स क्या है बेटा, एक्स है distance covered in the first second. तो how much time does it take to reach the ground? अच्छा क्वेश्चन है, कितने टाइम में ये ग्राउंड पे पहुंच गया होगा। पहले मैं आपको क्वेश्चन को समझाता हूं, ठीक है। देखो, आपने किसी चीज को रिलीज किया u बराबर जीरो से, ये ऐसे नीचे आ रहा है, ठीक है ना। मान लो इतना नीचे आया, ठीक है, इतना नीचे आया, तो वो बोल रहा है कि जो पहले सेकंड में जर्नी हुई, पहले सेकंड में वो है x, जो डिस्टेंस उसने कवर किया फर्स्ट सेकंड में वो है x। तो क्या आप x निकाल सकते हो? हाँ सर, डिस्प्लेसमेंट बराबर ut plus half g t square, t हो गया वन, है ना, तो इंटू वन, यानी कि x है बेटा हाफ जी। समझ में आया सभी को x कैसे निकाला, समझ में आया ना? ut plus half a t square, u तो जीरो है तो बचा सिर्फ हाफ ए टी स्क्वायर, तो जी टी स्क्वायर टाइम का स्क्वायर वन सेकेंड है तो वन आ गया, ठीक। तो बोल रहा है पहले सेकेंड में वो इतना चला, और बोलता है लास्ट सेकेंड में, लास्ट सेकेंड में वो सेवन एक्स चला। एक्स तो आपको ऑलरेडी पता है बेटा, ये एक्स तो आपको ऑलरेडी पता है, यानी कि जो लास्ट सेकेंड में चला है ना वो है सेवन एक्स, यानी कि seven into G by two इतना चला है। एक्स की वैल्यू कितनी है, जी बाई टू। तो मेरे को बताना है कितना टाइम लगा उसको पूरा नीचे तक आने में, टोटल टाइम कितना लगा। हम ऐसा बोलते हैं कि मान लो इसको नीचे तक आने में एन सेकेंड लगे हैं, जो मुझे निकालना है एन सेकेंड, है ना। तो सोचो ये जो लास्ट सेकेंड का डिस्प्लेसमेंट है, क्या मैं उसको कह सकता हूं एनथ सेकेंड डिस्प्लेसमेंट? अरे हाँ सर बेटा, ये जो लास्ट सेकेंड का डिस्प्लेसमेंट है सेवन एक्स, अगर इसको टोटल टाइम एन लगा है नीचे तक आने में, यहां से यहां तक आने में एन टाइम लगा है, तो लास्ट सेकंड का मतलब क्या हुआ, एनथ सेकंड, एनथ सेकंड। मान लो टेन सेकंड लगता टोटल, दस सेकंड में नीचे आता, तो लास्ट क्या होता, टेंथ, है ना। तो वैसे अगर एन सेकंड लगा है तो एनथ। अच्छा, तो ये तो एनथ सेकंड डिस्प्लेसमेंट गिवन है मेरे को सेवन एक्स। तो एनथ सेकंड डिस्प्लेसमेंट का फॉर्मूला होता है u plus a by two, two n minus one. U तो चलो जीरो हो गया, यू तो चलो जीरो हो गया, है ना। ए बाई टू यानी कि g by two, two n minus one, और ये एनथ सेकंड डिस्प्लेसमेंट किसके बराबर है, सेवन एक्स के बराबर है, सेवन एक्स के बराबर है। तो ये रहा आपका सेवन एक्स यानी कि सेवन जी बाई टू, है ना। G by two, g by two cancel हो गया बेटा, टू एन माइनस वन बराबर है ना, ये आ जाएगा आपका सेवन, तो टू एन बराबर आ गया एट, एन बराबर आ गया चार सेकंड। ये आपका आंसर है। This is a nice question, है ना, चार सेकंड आंसर आएगा, ठीक है। तो देखा कितना बढ़िया तरीके से फ्रेम किया है क्वेश्चन को कि भाई पहले एक सेकंड में वो एक्स चलता है और लास्ट सेकंड में वो सेवन एक्स चलता है। तो एक्स ऐसे निकल जाएगा, half g t square, t की वैल्यू वन, और लास्ट सेकंड वाला आप कैसे निकालेंगे, ऐसे u plus a by two, two n minus one, because n second लगे हैं तो last second is n second only, है ना, उसको सेवन एक्स से मल्टीप्लाई मतलब इक्वेट कर दो। अच्छा क्वेश्चन है, इसको दोबारा जरूर ट्राई करिएगा, ठीक है। चलिए बेटा, चलिए बेटा, चलिए बेटा, एक आयरन बॉल है, एक वुडन बॉल है, सेम रेडियाई है, हाइट एच से रिलीज किया वैक्यूम में, है ना, तो time taken by both of them to reach the ground will be exactly the same, है ना। एक आयरन एंड फेदर एक्सपेरिमेंट का आपको वीडियो मिलेगा यूट्यूब में, सर्च करना बॉल एंड फेदर एक्सपेरिमेंट। तो उन्होंने एक वैक्यूम ट्यूब क्रिएट किया बहुत बड़ा, और उसमें एक बॉल को गिराया है, हैवी बॉल को, और एक फेदर को, दोनों साथ में गिरते हैं बेटा, क्योंकि एयर रेजिस्टेंस नहीं है, है ना, एयर रेजिस्टेंस नहीं है।
खाली क्या है बेटा कि कितना टाइम लगा नीचे तक आने में। तो देखो time taken to reach the ground कितना होता है, under root two H by G. Height दोनों के लिए सेम है, जी दोनों के लिए सेम है, तो टाइम भी सेम ही आएगा। बट हाँ, एयर रेजिस्टेंस नेग्लेक्टेड है, ठीक है। चलिए अब आते हैं बेटा आगे। अब अपना टॉपिक आएगा बेटा प्रोजेक्टाइल मोशन, है ना। ग्राफ तो हो ही गया, ठीक है। अब अपना अगला टॉपिक है बच्चों प्रोजेक्टाइल मोशन। देखो यार, प्रोजेक्टाइल मोशन कोई अलग टॉपिक नहीं है एक्चुअली। अगर आप इसको स्मार्टली पढ़ोगे ना तो ये अलग टॉपिक नहीं है, इसमें ज्यादा अलग फॉर्मूले हैं भी नहीं। देखो होता क्या है, आपने किसी चीज को ऊपर फेंका ऐसे वर्टिकली, <coughs> ठीक है, तो बोलो बेटा कितने देर में वापस आ जाता है ये, टाइम ऑफ फ्लाइट कितना होता है, टू you by जी होता है सर, अभी अभी आपने पढ़ाया था। और एच मैक्स कितना होता है बेटा, मैक्सिमम हाइट कितना होता है, U square by two G होता है, ठीक है ना। प्रोजेक्टाइल में ऐसे वर्टिकली ना फेंक के थोड़ा एंगल पे फेंकते हैं बस, है ना, ऐसे एंगल पे, ठीक है। तो ये ऐसे जाता है, ऐसे गिर जाता है। खास बात ये है बेटा कि इसको अगर आप वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल में तोड़ दो, ठीक है, इसको आप ले लो मान लो you vertical, you Y, इसको आप ले लो you horizontal, तो पता है वर्टिकल मोशन यहां पे और यहां पे सिमिलर ही हो रहा है। देखो ये भी ऊपर गया नीचे आया, ये भी देखो ऊपर गया फिर नीचे आया। तो अच्छी बात यह है कि आपको दोबारा से करने की जरूरत नहीं है सारा डेरिवेशन। आप टाइम ऑफ फ्लाइट को प्रोजेक्टाइल में डायरेक्टली लिख लो टू you by जी, लेकिन बस आप यू को रिप्लेस कर दो यू वाई के साथ। वर्टिकल मोशन रिमेन्स सेम। तो बस होता यह है कि आपने यू से फेंका है तो यू का एक कंपोनेंट आएगा that is called U Y. तो बस जो फॉर्मूला है ना two U by G vertical motion में, उसमें आप यू के जगह यू वाई लगाओ। सिमिलरली एच मैक्स का भी सेम चीज करो आप बेटा, एच मैक्स में भी आप सेम चीज करो बेटा, यहां पे आ जाएगा U Y square divided by two G. समझ आ रहा है? तो वर्टिकल मोशन अंडर ग्रेविटी जो मैंने डेराइव करवाया था और projectile motion, formula time of flight और एच मैक्स का सेम है। इसमें कोई हॉरिजॉन्टल रेंज नहीं होता था, हॉरिजॉन्टल रेंज जीरो होता था। देखो ये कुछ भी आगे नहीं गया है ना, जहां से फेंका वहीं पे गिर गया। बट ये आपने ऐसे मारा है तो ऐसे जाके आगे गिरता है, तो ये कहलाता है बेटा हॉरिजॉन्टल रेंज। तो बस एक नया फॉर्मूला यहां पे जुड़ जाता है हॉरिजॉन्टल रेंज का, है ना। अब हॉरिजॉन्टल रेंज कैसे निकालेंगे सर?
तो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस बराबर हॉरिजॉन्टल स्पीड इंटू टाइम। तो हॉरिजॉन्टल स्पीड कौन सी है? Ux, ux, और टाइम कितना लगा? इतना, तो टाइम से मल्टीप्लाई कर दो। एक्चुअली x में कोई एक्सेलरेशन होता नहीं है, है ना, x में एक्सेलरेशन जीरो होता है, there is no acceleration in x direction. जो भी एक्सेलरेशन है वो y में ही होता है, इसलिए रेंज में आप सीधा सीधा ux into T लिख सकते हैं। Velocity in this direction into time taken, velocity into time taken, ठीक है। तो जो तीन फॉर्मूले निकल के आए वो क्या क्या है देखो। पहला फॉर्मूला आया बेटा टाइम ऑफ फ्लाइट का, है ना, which is U Y square upon, sorry तो मैं एच मैक्स का लिख रहा हूं, <clears throat> टू यू वाई अपॉन जी, है ना। एच मैक्स हो गया आपका बेटा U Y square upon two G, और रेंज हो गया बेटे आपका you x into T. अब इसको थोड़ा थोड़ा ओपन करेंगे, ठीक है। ये तो बेसिक कंसेप्ट हो गया कि मेरे को वर्टिकल मोशन अगर आता है तो मेरे को प्रोजेक्टाइल मोशन भी आता है, वर्टिकल मोशन दोनों में सेम ही होता है, है ना। तो two U Y by G, U Y square by two G, range हो गया horizontal speed into time of flight. अब देखो ये जो आपका प्रोजेक्टाइल है, है ना, ये आपने u से फेंका, ये एंगल मान लो थीटा है। तो बेटा हमें ये बताना है कि आखिर ये x वाली रफ्तार है कितनी, ux कितनी है। तो ये आएगा बेटा u cos theta. Clear आता है सभी को कंपोनेंट लेना। देखो ये u है, ये थीटा है, तो u cos theta हो गया। ऊपर कितना आएगा सर, तो वो आ जाएगा बेटे u sin theta, है कि नहीं, u sin theta. तो ये आ गया तेरा uy। Acceleration in y कितना होगा, माइनस जी। ये देखो ना, g तो नीचे ही लग रहा है, g तो नीचे ही लग रहा है, तो माइनस जी हो जाएगा, ठीक है। और जो x में एक्सेलरेशन होता है वो होता है zero, there is no acceleration in x direction. अब इसमें खास बात सुनना आप, ठीक है। अगर मैं x वाली वेलोसिटी की बात करता हूं बेटा, तो शुरू में कितनी है, ux। तो कैन you tell बेटा थोड़ी देर बाद यहां पे कितनी वेलोसिटी होगी x में? सर ux ही होगी। क्यों बेटे, क्यों सेम क्यों होगी सर? सेम इसलिए होगी क्योंकि x में ना कोई एक्सेलरेशन काम नहीं कर रहा है। तो जब एक्सेलरेशन नहीं है तो वेलोसिटी चेंज नहीं हो सकती, है ना, तो वेलोसिटी सेम रहेगी। यहां पे भी ux, ठीक है, यहां पे भी ux, even top most point पे भी ux, even आपका यहां पे भी ux, जब गिरेगा तो भी ux, तो एंड तक इसका स्पीड सेम रहेगा। कौन सी डायरेक्शन में बेटा? x direction में सेम रहेगा। बट y में क्या होगा सर? देखो y में क्या होगा ना, y में मान लो शुरू में uy था, बहुत बड़ा वेक्टर बनाया मैंने, हाँ, थोड़ी देर बाद ऊपर जाते जाते कम हो जाएगा और कम हो जाएगा, यहां पहुंचते पहुंचते बेटा uy ना जीरो हो जाता है।
वर्टिकल वाला जीरो हो जाता है। जब किसी चीज को ऊपर फेंको तो टॉप मोस्ट पॉइंट पे जीरो वेलोसिटी हो जाती है ना, बस वही हो रहा है, ठीक है। तो देखो बहुत बड़ा वेक्टर, फिर छोटा वेक्टर, फिर और छोटा, यहाँ पे और छोटा बना दो, यहाँ आते आते जीरो, अब वो पलट जाएगा, अब इधर आ जाएगा, ऐसे ऐसे यहां आ जाएगा। और एक चीज और याद रखना, आपने अगर यूवाई से फेंका था तो यहां भी वो यूवाई से ही नीचे आएगा। एनर्जी कंजर्वेशन, जितना काइनेटिक एनर्जी से ऊपर फेंका है उतना ही काइनेटिक एनर्जी से वो नीचे भी आएगा। तो आप बोलोगे सर अगर मैं बंदूक से गोली मारूं, है ना, गोली, तो गोली अगर जितनी स्पीड से निकली है क्या उतनी स्पीड से ही वापस आती है? हाँ, लेकिन ऐसा वैक्यूम में होता है क्योंकि हमने यहां पे एयर ड्रैग को जीरो लिया हुआ है, है ना। एयर ड्रैग हम लोग कंसीडर नहीं कर रहे हैं, एयर ड्रैग बराबर जीरो। लेकिन जो बंदूक की गोली होती है बेटा, उसमें बहुत भयंकर एयर ड्रैग भी लगता है। Hence due to air drag जितनी वेलोसिटी से आपने फेंका था उतनी से तो नीचे नहीं आता, बट तो भी काफी अच्छी खासी वेलोसिटी होती है। इसलिए आप देखेंगे कई बार ऐसे न्यूज आता है ना कि शादी में ऐसे फायरिंग कर दी, है ना, कई जगह करते हैं लोग, इलीगल है, नहीं करना चाहिए, बट रिटर्निंग गोली किसी को लग गई, उससे किसी को, किसी की जान चली गई, इंजर्ड हो गया वो, है ना, ठीक है। एयर ड्रैग की वजह से वो कम हो जाता है, बट हाँ अगर एयर ड्रैग ना हो तो जितनी वेलोसिटी से बंदूक की गोली ऊपर गई है उतनी वेलोसिटी से नीचे भी आएगी बेटा, ठीक है, स्लो हो जाती है ड्यू टू एयर ड्रैग, ठीक है। बट हमने यहां पे एयर ड्रैग नहीं लिया है तो हम क्या बोलेंगे, जितने से गया उतने से आया। डन। चलिए अब आते हैं बेटा यहां पे फॉर्मूले में आते हैं बेटा। यू वाई को क्या लिख सकते हैं अपन, यू वाई को क्या लिख सकते हैं अपन, you sine theta, और you x को क्या लिखेंगे, you cos theta. Hence अब देखो ये फॉर्मूला कैसे चेंज होगा, है ना। मैंने जैसे ही यू वाई को लिखा u sine theta, it will become two u sine theta by g. Time of flight का फॉर्मूला बन गया two u sine theta by g. इसको जैसे मैंने लिखा यू वाई, यू बन जाएगा u square sine square theta upon two g. समझ आ रहा है? अरे यार बस यू वाई को रिप्लेस कर रहा हूं you sine theta से, और कुछ नहीं किया है मैंने, कोई जादू नहीं किया। अब देखो बेटा u x into time of flight, u x क्या है सर, you cos theta है वो तो, u cos theta into time of flight कितना है सर, ये रहा टू you sine theta, है ना, two u sine theta divided by g है। इसको आप सॉल्व करोगे तो ये आएगा two u square cos theta sine theta divided by g. और ये जो two cos theta sine theta होता है बेटा, it is given by sine two theta, तो ये बन जाएगा u square sine two theta upon g. ये सब कुछ फॉर्मूले हैं जो आप याद रखना, ठीक है। तो two cos theta sine theta बराबर साइन टू थीटा होता है, ट्रिग्नोमेट्रिक रिलेशन है।
देखो यार मैं तो ये याद रखता हूं अपने टाइम से, जब से मैं पढ़ रहा हूं तब से, ये two u y by g, u y square by two g, u x into t, बाकी सब तो अपने आप आ जाता है। जैसे यू वाई की वैल्यू डाल दोगे you sine theta, ये आ जाएगा, ये आ जाएगा, यहां डाल दोगे you cos theta, ये आ जाएगा, है ना। हाँ जी, तो ये तीन फॉर्मूले हैं, ठीक है। चलो लिखो फटाफट लिखो बेटा। रेंज के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें, है ना। रेंज की वैल्यू मैक्सिमम तब होती है जब थीटा की वैल्यू 45 हो जाए। अभी रेंज का फॉर्मूला आपने लिखा था u square sine two theta divided by g, तो सोचो मैक्सिमम रेंज कितना आएगा, तो ये आएगा u square by g sine 90, है ना। थीटा 45 ले लिया तो 45 इंटू टू नाइनटी, नाइनटी हो गया 1। तो किसी भी प्रोजेक्टाइल का मैक्सिमम रेंज होता है यू स्क्वायर बाई जी, ठीक है। किसी भी प्रोजेक्टाइल का मैक्सिमम रेंज कितना दूर जा सकता है, वो मैक्सिमम 45 डिग्री पे जाता है और इतना जाता है यू स्क्वायर बाई जी, ठीक है। कॉम्प्लीमेंट्री एंगल के लिए रेंज सेम होता है, रेंज जो है बेटा वो सेम होता है कॉम्प्लीमेंट्री एंगल के लिए। कॉम्प्लीमेंट्री एंगल, कॉम्प्लीमेंट्री क्या हो गया, एक थीटा दूसरा 90 माइनस थीटा। एग्जाम्पल, एग्जाम्पल मान लो यहां 30 लिख लो तो यहां 60 आ जाएगा। बेसिकली दोनों को जोड़ने से 90 आना चाहिए, है ना, उसको कॉम्प्लीमेंट्री एंगल बोलते हैं बेटा। तो एक थीटा एक 90 माइनस थीटा, यहां 20 लिखोगे यहां 70 आएगा, ये निकाल नहीं पाओगे आप, है ना, बट ऐसी एग्जाम्पल के लिए बोल रहा हूं मैं। तो रेंज दोनों के लिए बराबर आएगा, चाहे आप इसका रेंज निकालो चाहे आप इसका रेंज निकालो, इन दोनों का जो रेंज है वो सेम आने वाला है, ठीक है। अच्छा जी, at the top of the trajectory of the projectile direction of velocity and acceleration. देखो टॉप पे क्या होगा, देखो वेलोसिटी ऐसे होगी, खाली x वाली बचेगी, y वाली तो जीरो है, और एक्सेलरेशन g नीचे लगेगा वो तो, है ना, 90 डिग्री, ठीक है, परपेंडिकुलर टू ईच अदर, ठीक है बेटा, परपेंडिकुलर टू ईच अदर, है ना। अच्छा हाँ, projectile is projected at angle of 45 with horizontal, तो बताइए ratio of range and maximum height. देखो ये क्वेश्चन ना कई बार आया है, या तो आपसे पूछ लेंगे कि h अपॉन are निकालो, है ना, या फिर आपसे पूछ लेंगे r बाई एच निकालो। तो 45 तो हम बाद में रखेंगे, पहले मैं आपको h बाई are और r बाई एच निकाल के दिखाता हूं, है ना। कोई भी एक निकाल लो, कोई भी एक निकाल लो आप, ठीक है, r बाई एच निकाल लो, चलो ठीक है। तो देखो बेटा R upon H. देखो रेंज का फॉर्मूला आपको याद होगा, u square into two sine theta cos theta divided by g, ये था ना रेंज का फॉर्मूला। इसी को हमने बाद में क्या लिख लिया था, साइन टू थीटा लिख लिया था। मैंने ऐसे लिखा है ताकि कैंसिल हो जाए, ठीक। अपॉन हाइट, मैक्सिमम हाइट है ना, मैक्सिमम हाइट, तो इसका फॉर्मूला था बेटा u square, u y square upon two g, तो u square sine square theta divided by two g, है ना बच्चों। हाँ सर यही फॉर्मूला था। अब देखते हैं क्या क्या कैंसिल हो रहा है, तो u square u square cancel हो रहा है, ठीक है, जी और जी भी कैंसिल हो रहा है। तो मेरे को क्या मिल रहा है, आर बाई एच का वैल्यू मेरे को क्या मिल रहा है बेटा, ऊपर बचा two sine theta cos theta divided by one, है ना, इसको कुछ नहीं बचा है। यहां बचा two upon sine square theta, है ना, इसको डिवाइड कर दिया, ठीक है, तो ऊपर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, है ना बेटा। अब देखो ये साइन थीटा और ये साइन थीटा कैंसिल हो गया बेटा, राइट। अब मेरे को मिल रहा है बेटा आर बाई एच बराबर, ये देखो टू टू जा four into cos theta upon sine theta, तो फोर अपॉन टेन थीटा, ये आंसर है। या फिर अगर एच बाई are पूछेगा तो बेटे टेन थीटा बाई फोर। ये अगर आप डायरेक्ट याद रखोगे ना तो आपसे ये क्वेश्चन तुरंत हो जाएगा, और ये बहुत बार पूछते हैं नीट वाले, है ना, तो आपको ये दोनों में से कोई एक जो है याद रख लेना है, ठीक है। तो आर बाई एच करोगे तो फोर कॉट थीटा, हाँ ऐसा भी बोल सकते हैं। देखो आर बाई एच है तो four upon tan theta, one upon tan theta is cot theta, है ना, what ever, ठीक है। मेरे को क्या निकालना था बेटा, the horizontal range and the maximum height will be in the ratio, मतलब यही चीज निकालनी है क्या, आर बाई एच निकालनी है क्या इस क्वेश्चन में, हाँ। तो आर बाई एच बराबर four upon tan theta, theta forty five है, टेन फोर्टी फाइव वन हो जाएगा, फोर इज द आंसर, है ना, four is to one is the answer. तो ये कहीं पे ना फॉर्मूले में लिख लेना, चाहे आप ये लिख लो चाहे आप ये लिख लो, जो आपको आसान लगे याद करना, है ना, एक ही बात है। तो आप लिख लेना बेटा एच बाई are बराबर टेन थीटा अपॉन फोर होता है, ये आपका टाइम बचाएगा, है ना। चलिए आगे बढ़े। हम्म। देखो दो पाथ गिवन है, है ना, u1 u2 को कंपेयर करना है, दोनों का वेलोसिटी को कंपेयर करना है बेटा, और दोनों का टाइम ऑफ फ्लाइट को भी कंपेयर करना है, ठीक है। ये आपका u1 velocity है, ये आपका u2 velocity है, ठीक है। बताओ तो कौन सा आंसर है बच्चों, बताओ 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 फटाफट। कितनी देर और, मैक्सिमम आधा घंटा, ठीक है, दस बजे खत्म हो जाएगा।
हम्म, करेक्ट आंसर है टी वन बराबर टी टू, ठीक है, करेक्ट आंसर है टी वन बराबर टी टू। अगर आपका भी आ रहा है तो बहुत बहुत बधाई हो आपको, बाकी सब इसमें गलत है। देखो कैसे, मेरे को बेटा दो प्रोजेक्टाइल गिवन है, है ना, ऐसे कुछ, ये पहला वाला हो गया मान लो, है ना, पहला वाला पहले गिर रहा है, ठीक है, और हाँ हाँ, अरे दूसरा वाला बाद में गिर रहा है, है ना। दोनों का कुछ तो बेटा सेम गिवन है। क्या चीज सेम गिवन है बताओ तो? मैक्सिमम हाइट है ना बेटा। देखो मैं समझाता हूं आपको, इसकी वेलोसिटी है u1, इसकी वेलोसिटी है u2, angle भी दोनों का अलग अलग है, है ना, इसका थीटा वन होगा तो उसका थीटा टू होगा, बट जो चीज सेम है, सेम है वो है एच मैक्स। देखो इसका भी उतना ही है, इसका भी उतना ही है, है ना। तो मैं यहां पे लिख सकता हूं बेटा कि एच वन बराबर एच टू, दोनों का हाइट सेम है। तो अगर एच वन बराबर एच टू है तो एच वन का फॉर्मूला क्या होता है, two U Y one by G बराबर two U Y two by G, ये फॉर्मूला होता है ना, टू you, क्या कर रहा हूं मैं, U Y square by two G है ना, टाइम ऑफ फ्लाइट का डाल दिया था गलती से, हाँ, U Y one square by two G बराबर U Y two square by two G, है ना, U Y square by two G, दोनों का सेम होगा। तो सोचो two G two G cancel हो गया, तो मेरे को स्क्वायर स्क्वायर भी मान लो कैंसिल हो गया, तो मेरे को मिल रहा है बेटा यू वाई वन बराबर U Y two. O vertical velocity same है। अब सोचो टाइम ऑफ फ्लाइट क्या होता है, two U Y by G. यार जब जी सेम है दोनों में, टू सेम है दोनों में, यू वाई सेम है दोनों में, तो टाइम ऑफ फ्लाइट भी तो सेम ही आएगा, है ना, because time of flight depends on U Y, और यू वाई तो सेम है, तो टी वन बराबर टी टू, ठीक है, तो टी वन बराबर T two, hence your correct answer is T one बराबर टी टू। ये तो ऐसे ही गलत हो गया। अब इन दोनों में देखना, ठीक है, कई बच्चे सोचते हैं सर ये भी तो सही होगा, ये वाला you one बराबर you to, कैसे सर आपने लिखा है ना, देखो you one बराबर you to, बेटा there is a difference when I write U one बराबर you to And when I write U Y one बराबर यू वाई टू, बहुत डिफरेंस है। You one you to बराबर का मतलब दोनों का प्रोजेक्शन वेलोसिटी सेम है, लेकिन इसका मतलब है दोनों का वर्टिकल वेलोसिटी का कंपोनेंट सेम है, डिफरेंस है। इसको आप ऐसा लिख सकते हो, एलेबोरेट करोगे तो यू वाई वन क्या हो जाएगा, U one sine theta one बराबर यू वाई टू क्या हो जाएगा, U two sine theta two. Actually ये सेम है, बट इसका मतलब ये थोड़ा हुआ कि you one you to भी सेम होगा, थीटा वन थीटा टू भी तो अलग अलग है, है ना, तो U one U two same नहीं हो सकता, ठीक है ना, तो hence it is also wrong. अब you one बड़ा बोल रहा है, देखो दोनों का टाइम ऑफ फ्लाइट सेम है, दोनों का टाइम ऑफ फ्लाइट सेम है बेटा, लेकिन फिर भी टू जो है ज्यादा दूर में जाके गिर रहा है, मतलब ऑब्वियसली you to ज्यादा होना चाहिए you one से, ये गलत है, ठीक है ना। चलो बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। प्रोजेक्टाइल में बेटा एक आपको ना ट्रेजेक्टरी इक्वेशन भी याद करना होता है, वो यहां पे लिखा हुआ है देखो, ठीक है। इससे क्वेश्चन neet में तो नहीं आता है, बहुत मतलब देखा ही नहीं गया है वैसे तो, बट फिर भी आप इसको याद रखो तो आपको काम आएगा ये कभी, है ना। और जो अभी आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस करवाएंगे ना हम लोग इलेवेंथ का, उसमें इससे रिलेटेड क्वेश्चन डाल देंगे, ठीक है। तो देखो इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी मतलब y और x के बीच का रिलेशन है ये, x tan theta minus g x square divided by two u square cos square theta, और इसको ऐसा भी लिख सकते हैं, x tan theta को बाहर ले लिया, one minus x upon r, जहां पे r है बेटा रेंज, है ना, जहां पे r है बच्चों रेंज, ठीक है। तो ये दो इक्वेशन याद रखो, इस पे क्वेश्चन प्रैक्टिस आपको करवा दिया जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है बेटा हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल। हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल क्या होता है? मान लो आपने एक ऐसे टावर लिया, है ना, उसका हाइट आपका बेटा h है, ठीक है, और आपने ऐसे u velocity से इसको लॉन्च कर दिया। कितने वेलोसिटी से लॉन्च किया सर? U velocity से। तो ये कुछ ऐसे जाएगा बेटा, है ना, ऐसे जाएगा, ऐसे गिरेगा। तो कितने टाइम में नीचे गिरेगा, कितने टाइम में नीचे गिर जाएगा, पता है इसका फॉर्मूला है under root two h by g. Sir ये फॉर्मूला देखा देखा लग रहा है, हम्म, याद है शोले मूवी, ऊपर से किसी चीज को ऐसे ड्रॉप करो, है ना, ड्रॉप करो, तो यही फॉर्मूला आया था। अब आप बोलोगे सर लेकिन वहां पे ड्रॉप किया था, मतलब वहां पे तो सर you zero था, यहां पे तो यू है, फिर कैसे सेम आंसर आ गया? आप खाली वर्टिकल डायरेक्शन को देखो, मैंने हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी दी है ना, तो वर्टिकल वेलोसिटी कितनी है, जीरो। तो वर्टिकल मोशन बिल्कुल सेम है कि जब आप किसी टावर से कोई चीज ड्रॉप करते हो u बराबर जीरो से, तो h height travel करता है, यहां भी वो h height travel कर रहा है, hence time of flight same आता है under root two h by g. तो हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल में बेटा time of flight under root two h by g. Range क्या होगा, यहां से यहां तक की दूरी कितनी होगी, तो रेंज तो सर होता है horizontal velocity multiplied by time of flight. तो रेंज हो जाएगा आपका horizontal velocity u multiplied by time of flight under root two h by g. इसको बोलते हैं बेटा हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल, ऊपर से लॉन्च किया गया है, ठीक है ना, एच हाइट से लॉन्च किया गया है। अच्छा जी, एक क्वेश्चन कर लेते हैं सर इस पे। एक एरोप्लेन है flying at height of 1960 metre, ठीक है, speed of the aeroplane is 100 metre per second. एक बॉम्ब गिराया गया एरोप्लेन से, calculate the time taken by bomb to reach the ground and horizontal distance travelled by it. मतलब टाइम पीरियड निकालना है, टाइम ऑफ फ्लाइट निकालना है और रेंज निकालना है। तो टाइम ऑफ फ्लाइट क्या बताया मैंने हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल में, देखो एरोप्लेन ऐसे उड़ रहा है तो हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल हो गया। तो टाइम ऑफ फ्लाइट कितना हो गया बेटा, under root two h divided by g, है ना। तो ये बनेगा under root of two into nineteen sixty divided by nine point eight, है ना बेटा, nineteen sixty divided by nine point eight. Nine point eight से कितने बार में कैंसिल होगा बेटा ये, हम्म, मेरे ख्याल से 200 बार में, है ना। हाँ, 9.8 इंटू टू हो गया आपका 19.6, 200 इंटू दो हो गया 400, तो टाइम ऑफ फ्लाइट आ जाएगा 20 सेकेंड, है ना, अंडर रूट 400 which is 20 second. अच्छा सर टाइम ऑफ फ्लाइट आ गया, 20 आ गया। अच्छा अब बताओ हॉरिजॉन्टल रेंज कितना होगा, तो हॉरिजॉन्टल रेंज होता है बेटा ux into T, है ना। ux कितना है सर, ux horizontal speed कितनी है, 100 है बेटा, और टाइम ऑफ फ्लाइट कितना है, 20 है, तो ये आ जाएगा आपका 2000 मीटर। हो गया खत्म, ठीक है। तो this is called बेटा हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल। आ गया था आपका आंसर? दिल बना दो यार अगर आ गया था तो, कम ऑन। दिल विल प्यार व्यार मैं क्या जानू रे, है ना बेटा। चलो नेक्स्ट लिखो आप रिलेटिव मोशन, है ना, रिलेटिव मोशन। देखो बेटा एक पार्टिकल है वी ए वेलोसिटी से चल रहा है, और एक दूसरा पार्टिकल है वीबी वेलोसिटी से चल रहा है। तो जब आप ऐसे लिखते हो ना कि वीए है वेलोसिटी, वीबी है वेलोसिटी, तो ये ना हमेशा विथ रेस्पेक्ट टू ग्राउंड होता है। ग्राउंड को हमने रेस्ट पे माना हुआ है और ग्राउंड के रेस्पेक्ट में इतनी रफ्तार है। तो मान लेते हैं वीए की रफ्तार 70 है, इसकी रफ्तार 40 है, metre per second, metre per second, ठीक है। तो ए की रफ्तार ग्राउंड के रेस्पेक्ट में 70, बी की रफ्तार ग्राउंड के रेस्पेक्ट में 40। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं कि भाई ए की रफ्तार बी के रेस्पेक्ट में कितनी है, देखो इसको कैसे पढ़ते हैं, इसको ऐसे पढ़ते हैं, वेलोसिटी ऑफ ए, और जो बाद में लिखा होता है बेटा वो होता है विथ रेस्पेक्ट टू, है ना। तो velocity of A with respect to B. तो इसका एक डायरेक्ट फॉर्मूला याद रखिए आप लोग, V A minus V B vector. तो कितना आ जाएगा बेटा, देखो वी ए कितना है बेटे 70, वी बी कितना है बेटे 40, तो आंसर आ जाएगा 30 मीटर पर सेकेंड। बेसिकली ए जो है वो बी के रेस्पेक्ट में कितना फास्ट है, 30, है ना, उसकी वेलोसिटी बी के रेस्पेक्ट में 30 है, इसको रिलेटिव वेलोसिटी बोल देते हैं, ठीक है ना। तो अब देखो अगर मैं अब निकालता हूं बी की रफ्तार ए के रेस्पेक्ट में, तो क्या लिखोगे, V B minus V A, उल्टा हो जाएगा। तो बी का 40 है माइनस 70, अब आ जाएगा minus thirty metre per second. Sir ये माइनस समझाना एक बार तो थोड़ा सा मजा आएगा, है ना। देखो मैं समझाता हूं आपको। जब आप निकाल रहे हो वी ए बी, है ना, तो आप निकाल रहे हो विथ रेस्पेक्ट टू बी, जिसके रेस्पेक्ट में निकालते हैं एक्चुअली हम वहीं पे बैठे हुए हैं, यही हमारा फ्रेम ऑफ रेफरेंस है। कहां बैठे हुए हैं हम लोग, बी में। अब सोचो अगर आप बी में बैठे हो तो आपको ए ज्यादा तेज जाता हुआ दिखाई दे रहा होगा, है ना, आपकी 40 है उसकी 70 है, तो आपको ऐसा लगेगा ना कि ए 30 से आगे बढ़ रहा है। कोई गाड़ी आपको ऐसे ओवरटेक कर रही है, है ना, वो आगे जा रही है, 30 से आगे जा रही है, आप पीछे रह गए, तो वो आगे जाते जा रही है, जाते जा रही है। लेकिन अगर मान लो आप ए में बैठे हो, आप ओवरटेक कर रहे हो, आप यहां बैठे हो, तो ये जो पीछे रह गई गाड़ी, ये आपको ऐसा लगता है कि ये पीछे जा रही है। आप किसी गाड़ी को ओवरटेक करो, है ना, और मिरर में देखो उस गाड़ी को, आपको ऐसा लगेगा कि यार ये तो पीछे जाती जा रही है, पीछे जाती जा रही है, बट ऐसा नहीं है कि वो पीछे जा रही है, वो भी आगे आ रही है, आप भी आगे आ रहे हैं, बट रिलेटिवली आपको ऐसा लगता है कि अच्छा मैं ऐसे आगे बढ़ रहा हूं, ये धीरे धीरे आ रही है, तो आपको ऐसा फील होगा कि वो पीछे छूटती जा रही है, पीछे छूटती जा रही है, इसीलिए माइनस साइन आता है।
With respect to ए। देखो विथ रेस्पेक्ट टू ए, तो अगर आप फास्ट वाली गाड़ी में बैठे हो, है ना, फास्ट वाली गाड़ी में बैठे हो और स्लो वाली गाड़ी को देख रहे हो, हालाँकि ये भी आगे ही आ रहा है, बट आपके रेस्पेक्ट में ये आपको पीछे जाता हुआ दिखाई देगा, माइनस साइन वही रिप्रेजेंट कर रहा है। आप देखना कभी भी आपकी गाड़ी ओवरटेक करेगी किसी गाड़ी को ना, तो ऐसा लगेगा कि वो दूसरी वाली गाड़ी पीछे जा रही है। अरे ऐसा नहीं होता, आप आगे जाते हो आपको लगता है पेड़ पीछे जा रहा है, है ना, पहाड़ पीछे जा रहे हैं, सब कुछ पीछे जा रहा है, एक्चुअली तो आप आगे जा रहे हो ना। यस, तो माइनस साइन वही बता रहा है कि बी ए के रिस्पेक्ट में पीछे जाता हुआ प्रतीत होगा। ठीक है बेटा, तो ये तो सिंपल सा फॉर्मूला हो गया। ठीक है, अब एक कंसेप्ट है बेटा, जिस फ्रेम पे आप होते हैं उसको रेस्ट पे मान लिया जाता है। जिस फ्रेम पे आप होते हैं ना, जिसको आपने फ्रेम माना है ना, उसको आप रेस्ट पे मान लेते हैं, उसको आप रेस्ट पे मान लेते हैं। तो सर इसका क्या फायदा होता है, देखो मैं क्वेश्चन करके दिखाता हूं फिर आपको समझ में आएगा। मान लो <clears throat> मान लो ये एक भाई साहब है पुलिस वाले, पुलिस वाले, ठीक है, और यहां पे 100 मीटर दूरी पे, 100 मीटर की दूरी पे चोर हैं, थीफ, थीफ, ठीक है, थीफ, टी फॉर थीफ, ठीक है, वेलोसिटी ऑफ थीफ, थीफ, ठीक है, अच्छा चोर है। अब यहां पे बैंक था, इन्होंने बैंक में लूटपाट करी, ठीक है, और फिर ये भागे। जब ये भागे तो इनकी रफ्तार थी 9 मीटर पर सेकेंड। तो किसी ने पुलिस को फोन किया, पुलिस को फोन किया, पुलिस ने फोन उठाया, बोला अच्छा चोरी हो गई है, हम अभी आते हैं। तो ये 100 मीटर दूरी पे थे, ये भागे बेटा 10 मीटर पर सेकेंड की रफ्तार से। क्वेश्चन है कितनी देर में पुलिस चोर को पकड़ लेगा, है ना, कितनी देर में ये लोग इसको पकड़ लेंगे। तो यार ये भी भाग रहे हैं, वो भी भाग रहे हैं। एक तरीका तो है कि दोनों को भगाओ, जब दोनों का डिस्टेंस इतना हो जाए कि उसका कवर्ड बराबर इसका कवर्ड प्लस 100, तो फिर आ जाएगा। उसमें थोड़ा कंफ्यूजन आ जाता है। तो हम लोग इसको बेटा रिलेटिव से देखो कैसे फटाफट सॉल्व कर सकते हैं। देखो मैं बोलूंगा कि भाई इस फ्रेम पे मेरे से सॉल्व नहीं हो रहा है, ये ग्राउंड फ्रेम पे है, ग्राउंड की फ्रेम पे है, है ना, ग्राउंड से इतना स्पीड, ग्राउंड से इतना स्पीड। मैं बोलूंगा मेरे को पुलिस की वेलोसिटी चाहिए थीफ के रेस्पेक्ट में, थीफ के रेस्पेक्ट में, यानी कि फ्रेम कौन सा हो गया, ये अपना फ्रेम हो गया, है ना, थीफ अपना फ्रेम हो गया। जो भी फ्रेम है बेटा वो रेस्ट पे आ जाता है, वो रेस्ट पे आ जाता है, जिसके रेस्पेक्ट में आप निकाल रहे हैं वो रेस्ट पे आ जाता है, यानी कि इस फ्रेम पे थीफ की वेलोसिटी जीरो हो जाएगी।
अब आप कार के अंदर बैठे हो तो आपके रेस्पेक्ट में कार रेस्ट पे होता है ना। आप कार के अंदर बैठे हो, कार का गियर है, कार का स्टीयरिंग है, आपके रेस्पेक्ट में तो रेस्ट पे है ना बेटा, आपसे दूर जा रहा है क्या स्टीयरिंग? नहीं ना। तो जिस फ्रेम पे आप बैठे हो वो रेस्ट पे है आपके लिए, ठीक है। अच्छा, तो we thief जो है वो जीरो हो जाएगा। तो velocity of police with respect to thief कितना होगा इस फ्रेम पे? ये हो जाएगा वीपी माइनस वीटी, यानी कि 10 माइनस 9, यानी कि 1 मीटर पर सेकेंड। अब ये क्वेश्चन देखा आसान हो गया। अब क्या है, इनके बीच का गैप 100 है, 1 मीटर पर सेकेंड की रफ्तार है और इसको पकड़ना है, इतना डिस्टेंस कवर करना है। तो कितना टाइम लगेगा बेटा? टाइम लगेगा सर डिस्टेंस है ना, डी जितना भी है डिस्टेंस अपॉन रिलेटिव वेलोसिटी जितनी भी है, है ना, रिलेटिव वेलोसिटी जितनी भी है। तो टाइम आ जाएगा बेटा, डिस्टेंस 100 है, रिलेटिव वेलोसिटी 1 है, 100 सेकेंड में आप उसको पकड़ लेंगे। ऐसे सॉल्व करो, फटाफट हो जाता है, ठीक है ना। तो जिसको फ्रेम माना है, जिसका विथ रेस्पेक्ट टू लिखा है, वो रेस्ट पे आ गया। और ये अब कितनी स्पीड से जाएगा, वीपीटी है ना, velocity of police with respect to thief. तो दोनों घट जाएँगे, आंसर आ जाएगा आपका। क्लियर हुआ? क्लियर हुआ? हाँ जी बिल्कुल। अब देखो <clears throat> एक और क्वेश्चन ऐसा भी आता है बेटा, यहां पे मान लो हाइट है ना, ये क्वेश्चन प्रिंटेड भी होगा, प्रिंटेड में ही कर लेते हैं, है ना, वैल्यूज वगैरह नहीं तो अपने से लेना पड़ेगा ना, इसमें ऑलरेडी होगा अपने पास सारा वैल्यू। ये वाला देखो, in the situation shown in the figure if both the balls are thrown at the same time when will they collide. देखो एक ऊपर से पत्थर आया 20, एक नीचे से पत्थर गया 30 की रफ्तार से, हाइट ऑफ टावर था बेटा 100, ये दोनों कब एक दूसरे से टकराएँगे, है ना, ये दोनों कब एक दूसरे से टकराएँगे। अब दोनों को मूव कराओगे तो दिक्कत आ जाएगी, तो आप क्या करो, किसी एक को मूव कराओ, एक को रेस्ट पे रखो। यानी कि आप ऐसा लिख लो, velocity of let's say B with respect to A. अब क्योंकि मैं ए को फ्रेम मान रहा हूं बेटा, तो मेरे फ्रेम पे ए क्या हो गया, रेस्ट पे हो गया। तो अब नया डायग्राम बना लो, देखो ए को आप रेस्ट पे रखो, ए जो है वो रुका हुआ है। अब बी मूव करेगा कितनी रफ्तार से, इतनी रफ्तार से। ये कैसे निकालेंगे सर, VB माइनस वी ए, ये सब देखो वेक्टर होता है बेटे, है ना, वेक्टर होता है। तो VB कितना है, ऊपर की तरफ है तो 30 माइनस VA कितना है, नीचे की तरफ है तो माइनस ट्वेंटी। समझे, डायरेक्शन इंपॉर्टेंट है। ऊपर को अगर तुमने पॉजिटिव लिया प्लस थर्टी, तो जो नीचे है ए का उसको आप माइनस ट्वेंटी लोगे, है ना। अब इस फ्रेम पे बी की जो रफ्तार आ रही है ए के रेस्पेक्ट में वो आ रही है 50, है ना। अब ठीक है, इतनी रफ्तार से, इतनी रफ्तार से 100 मीटर की दूरी कवर करनी है, ये देखो 100 मीटर की दूरी कवर करनी है, तो टाइम कितना लगेगा, डिस्टेंस 100 और रफ्तार 50, यानी कि आ जाएगा 2 सेकेंड।
अच्छा एक चीज और, जब दोनों पार्टिकल एक दूसरे की तरफ आ रहे हैं और आप रिलेटिव वेलोसिटी निकालोगे तो ये दोनों जुड़ता है। देखो 50 आया था ना रिलेटिव, देखो दोनों जुड़ गया था 50 होता है ना, एक कार इधर से आ रही है 20 से, एक कार इधर से आ रही है 30 से, टक्कर हो गई, बहुत जबरदस्त टक्कर होगी, हेड ऑन कोलिजन बहुत खतरनाक होता है बेटा, क्योंकि इसका भी मोमेंटम इसका भी मोमेंटम है, है ना। तो ऐसे में रिलेटिव वेलोसिटी बढ़ जाती है, जुड़ जाती है, ठीक है ना, जुड़ जाती है घटने के बजाय। बट हाँ, अगर ये भी इधर जा रहा है मान लो 50 से, ये भी इधर जा रहा है मान लो 20 से, अब आप रिलेटिव निकालोगे वी ए बी तो ये घटेगा 50 माइनस 20, 30 आएगा आंसर, है ना। लेकिन अगर ये 50 से इधर जा रहा है और ये 20 से इधर आ रहा है तो दोनों जुड़ जाएँगे, 70 आएगा आंसर, क्योंकि आप एक को प्लस लोगे एक को आप माइनस लोगे, ठीक है। अच्छा जी, अच्छा एक बात बताओ, अगर आपकी रफ्तार भी इधर 4 है और एक दूसरी बॉडी की रफ्तार भी 4 है, ये आपका वी ए है, ये आपका वी बी है, तो बताओ वी ए बी कितना आएगा बेटा? 0। V A minus V B, four minus four, zero, है ना। ठीक है सर। अब लिखो next topic, rain man problem, ठीक है। क्या है बेटा नेक्स्ट टॉपिक? Rain man. बहुत आसान लगेगा आपको, बहुत आसानी से पढ़ा दूँगा मैं आपको, don't worry. Rain man, ठीक है। देखो बेटा, जब भी पानी गिरता है, है ना, पानी की बूंदें जब गिरती हैं तो कैसे गिरती है? मान लो ऐसे गिरती है, मान लो किसी एंगल पे, है ना, ऐसे किसी एंगल पे मान लो गिर रही है, ठीक है ना। तो अगर मैं बोलूं कि भाई पानी की जो रफ्तार है वो मान लो ऐसे है v, है ना, ये बारिश हो रही है, ठीक है ना, रेन हो रही है, ठीक है। तो बेटा हम ऐसा बोल सकते हैं ना कि इसको ऐसे बना लो, चलो कोई बात नहीं, चलो ठीक है, जैसा था वैसा रहना तो कोई इशू नहीं है। हम ऐसा बोल सकते हैं ना, इसके दो कंपोनेंट हो सकते हैं, एक होगा वेलोसिटी ऑफ रेन का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, है ना, वेलोसिटी ऑफ रेन का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, और एक होगा बेटा वेलोसिटी ऑफ रेन का वर्टिकल कंपोनेंट। हो सकता है कि नहीं भाई? बिल्कुल सर। तो कितने एंगल पे आपको अम्ब्रेला लगाना चाहिए, वो ये वाला एंगल है वर्टिकल के साथ, है ना। तो आपको छाता ऐसे लगाना चाहिए बेटा, है ना, ऐसे ऐसे लगाना चाहिए। तो कई बार पूछते हैं कि अच्छा अम्ब्रेला का एंगल कितना होगा वर्टिकल के साथ, ये बताओ अगर बारिश ऐसे गिर रही है। तो एक क्वेश्चन बना के आपको बताता हूँ मैं, है ना। मान लो बोलता है कि भाई बारिश ऐसे गिर रही है, ऐसे गिर रही है, ऐसे गिर रही है, ठीक है, इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है 4, वर्टिकल कंपोनेंट है 3, है ना, मीटर पर सेकेंड, मीटर पर सेकेंड, यानी कि रेन का वेलोसिटी हॉरिजॉन्टल में 4 है, वर्टिकल में 3 है। तो बताओ जो अम्ब्रेला होगा, है ना, जो छाता होगा, है ना, वो आप वर्टिकल से कितने एंगल पे होल्ड करोगे? तो ये वाला एंगल पूछ रहा है, वर्टिकल से कितना एंगल होगा, है ना। तो देखो यार, बहुत सिंपल सा कैलकुलेशन है, राइट।
ये आपका फोर हो गया और ये आपका थ्री हो गया। तो आप बोलेंगे सर tan theta निकाल लेते हैं, tan theta हो जाएगा सर फोर बाई थ्री। देखो ना ये फोर है वो थ्री है, है कि नहीं यार, परपेंडिकुलर बाई बेस, ठीक है, फोर बाई थ्री। अच्छा tan theta four by three की वैल्यू कितनी होती है सर? अगर नहीं याद है बेटा तो एक ट्रायंगल याद रखना हमेशा, इसको फोर ले लो, इसको थ्री ले लो, इसको फाइव ले लो, ठीक। हमेशा याद रखना एक शॉर्ट ट्रिक बन जाता है इसमें कि फाइव और थ्री वाले साइड के बीच का एंगल आ जाता है फिफ्टी थ्री, ये नाइंटी और ये थर्टी सेवन। तो याद करने का तरीका क्या है, फाइव और थ्री के बीच में फिफ्टी थ्री, फाइव और थ्री के बीच में फिफ्टी थ्री। तो सोचो यहां से अगर तुम टेन फिफ्टी थ्री निकालोगे तो कितना आएगा, फोर बाई थ्री, देखो परपेंडिकुलर बाई बेस, और यहां पे भी फोर बाई थ्री है, मतलब आपको अम्ब्रेला होल्ड करना चाहिए फिफ्टी थ्री डिग्री पे। <clears throat> समझ आया कितने डिग्री पे बेटा, फिफ्टी थ्री डिग्री पे आपको अम्ब्रेला होल्ड करना चाहिए विथ रेस्पेक्ट टू वर्टिकल, ऐसे तो आप पानी से बच जाओगे। होता है ना कई बार बारिश एंगल पे हो रही होती है तो आप ऐसे रखते हैं, है ना, अम्ब्रेला को। अब मेरे से किसी ने सवाल पूछा कि अच्छा सर मैं तो रेस्ट पे नहीं था सर, मैं तो भाग रहा था सर, रेन ऐसे गिर रही थी, इधर थ्री मीटर पर सेकंड उसकी रफ्तार थी, है ना, और नीचे की तरफ फोर थी और वो ऐसे गिर रही थी एंगल पे, ठीक है। लेकिन सर मैं छाता लेके, है ना, भाग रहा था, थ्री मीटर पर सेकंड से मैं भाग रहा था, ठीक है। तो ये हो गया वेलोसिटी ऑफ मैन। अब भागेगा तो हॉरिजॉन्टली भागेगा, है ना, ऐसे हवा में तो उड़ेगा नहीं, हॉरिजॉन्टल भाग रहा था। तो अब मैं अम्ब्रेला कितने एंगल पे रखूं, ये सवाल है। तो देखो बेटा, ये मैन की वेलोसिटी है, ये रेन की हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी है। तो यार एक बात बताओ, अगर ये भी थ्री से जा रहा है, ये भी थ्री से आ रहा है, तो इनके बीच में बेटा रिलेटिव वेलोसिटी कितनी होगी? देखो velocity of rain with respect to man ये कितना हो गया? तो सर इसका फॉर्मूला तो ये होता है sir, V R minus V M, है ना। तो we rain भी थ्री है, we man भी थ्री है, सर ये तो जीरो हो गया, जीरो हो गया। तो रेन की वेलोसिटी मैन के लिए, मैन के फ्रेम ऑफ रेफरेंस से रेन की वेलोसिटी जीरो है, मतलब हॉरिजॉन्टल में कोई वेलोसिटी नहीं है, जो भी है वो वर्टिकल में है बस। तो इस इंसान के ऊपर इस नए वाले फ्रेम पे जो रेन गिरेगी ना, वो ऐसे गिरेगी बेटा, हॉरिजॉन्टल जीरो हो गया, हॉरिजॉन्टल में नहीं गिर रही है, वर्टिकली गिर रही है, है ना। तो छाता आप बस उल्टा लगा लो ऐसे वर्टिकल में, है ना, क्योंकि आप भी रेन की हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी के साथ ही भाग रहे हो, तो हॉरिजॉन्टल वाला तो जीरो हो गया, बचा खाली वर्टिकल वाला, उसी से आपको बचना है, तो वर्टिकल है, ऐसे लगा लो छाता, ठीक है ना। अगर आपको इसका प्रैक्टिकल करना है ना तो बारिश के टाइम पे बाइक लेके निकल जाना कभी, सारा मस्त प्रैक्टिकल हो जाएगा। देखो मैं समझाता हूं क्या प्रैक्टिकल कर सकते हो आप, है ना। मान लो बेटा रेन मान लो ऐसे गिर रही है, ठीक है, थ्री फोर, ठीक है बेटा, थ्री फोर, ठीक है। अगर आप चुपचाप खड़े हैं बस, अगर आप चुपचाप खड़े हैं बस, है ना, ये देखिए ऐसे खड़े हैं, तो आपको रेन इसी एंगल पे दिखाई देगी, ऐसे ऐसे दिखाई देगी, ठीक है। लेकिन मान लीजिए आप भागने लगे, ठीक है, मान लीजिए बेटा आप भागने लगे, कितनी रफ्तार से, थ्री, तो देखो ये आपका थ्री इसका थ्री जीरो हो गया, तो आपको रेन ऐसे वर्टिकल दिखाई देगी। ऐसे जा रही थी, आप भगाएँ अपनी गाड़ी भगाएँ, तीन से भगाएँ, आपको वर्टिकल दिखाई देगी। और मान लो बेटा आप अपनी रफ्तार और बढ़ा लो, ये तो रेन का है, है ना, ये रेन का है, ये तो चलो रेन का है। आप मान लो बेटा अपनी रफ्तार बढ़ाते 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 बढ़ाते, मान लो आप अपनी रफ्तार कर देते हो लेट से सेवन, ठीक है, सेवन कर दिया आपने, आप रेन से भी तेज चल रहे हो। तो जब भी आप गाड़ी तेज चलाओगे बेटा, जब भी आप गाड़ी तेज चलाओगे, ब्रुम ब्रुम, है ना, बहुत तेज जाओगे, तो रेन देखना हमेशा आपको ऐसे हिट करती है, एकदम ऐसे इस एंगल पे आती है। कभी नोटिस किया है? हमेशा ऐसे आती है बेटा, जब आप तेज रफ्तार में गाड़ी चलाएँगे रेन आपको ऐसे हिट करता है, बड़ा दर्द होता है, कहीं कहीं लग जाएगा बड़ा दर्द होता है। ऐसा क्यों होता है सर, ऐसे ही क्यों हिट करती है? अब देखो आप, मैं बताता हूं आपको। आपकी रफ्तार कितनी है, सात, रेन की कितनी है हॉरिजॉन्टल में, थ्री। तो अगर आप निकालोगे velocity of rain with respect to man, obviously in horizontal direction, तो क्या होगा, V R minus V M होगा। वी आर कितना है बेटा, थ्री है सर, मैन का कितना है, सेवन है, ये कितना आ रहा है, minus four, minus four. Minus four का मतलब है कि वैसे तो रेन इधर जा रही है, बट रिलेटिवली आपको रेन इधर आती हुई नजर आएगी। माइनस वही बता रहा है, आप उससे ज्यादा फास्ट चल रहे हो ना, आप बहुत तेज जाओगे तो रेन आपको पीछे जाती हुई दिखाई देगी, है ना। तो फोर से पीछे और फोर से नीचे, तो आपको अगर ये भी फोर है ये भी फोर है बेटा, तो ये एंगल तो आप निकाल ही सकते हो ना, फोर्टी फाइव हो जाएगा ना, तो आपको फोर्टी फाइव पे रेन ऐसे आती हुई दिखाई देगी। तो कभी भी आप गाड़ी अगर बहुत तेज चलाते हो तो रेन आपको सीधा ऐसे सीने पे आके यूँ लगती है, क्योंकि आप बहुत तेज हो तो रेन का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट पीछे हो गया, पीछे हो गया तो आपको ऐसे आके लगेगा, है ना, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल का रिजल्टेंट ऐसे आएगा। तो अगर आप खड़े हैं तो रेन ऐसे गिर रही है, आप इक्वल हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी चल रहे हैं तो रेन हॉरिजॉन्टल गिर, वर्टिकल गिर रही है, सॉरी, आप ज्यादा तेज चल रहे हैं तो रेन आपको ऐसे लगेगी, है ना। अच्छा, एक क्वेश्चन ट्राई करते हैं। Rain drop fall vertically at a speed of twenty. देखो जो एक्चुअल रेन हो रहा है, है ना, ये क्लाउड्स हैं आपके, है ना, जो एक्चुअल रेन हो रहा है वो वर्टिकल हो रहा है उस दिन, ठीक है, कोई हवा नहीं चल रही है, कुछ नहीं है, रेन वर्टिकली नीचे गिर रहा है। बोलता है at what angle do they fall on wind screen of a car moving with a velocity of fifteen metre per second. अच्छा, यहां पे एक कार है बेटा, ठीक है, यहां पे एक कार है, अच्छा सर, ये ना इसका विंड स्क्रीन है, विंड स्क्रीन समझते हो ना आप, ये, ये जो शीशा लगा होता है ना सामने, ये विंड स्क्रीन है। बोलता है कि भाई जो विंड स्क्रीन है वो वर्टिकल के साथ 23 डिग्री पे है। अच्छा जी, तो मान लो ये वर्टिकल है तो वर्टिकल के साथ ये कितने डिग्री पे बेटा, 23 डिग्री पे है। तो रेन इस विंड स्क्रीन पे कितने एंगल पे आके लगेगी, कितने एंगल पे आके लगेगी अगर कार की रफ्तार है 15 मीटर पर सेकेंड। Wow, what a question है ना, बढ़िया क्वेश्चन। देखो मैं बताता हूं, सुनो। रेन तो बेटा वर्टिकल है बस, है ना, 20 से, लेकिन मेरी रफ्तार कितनी है बेटा आगे की तरफ 15 है। तो अगर मैं velocity of rain with respect to man निकालूं तो रेन का है 20, मैन का है 15, ये आ जाएगा बेटा कितना, 5। अच्छा रेन का तो जीरो है ना हॉरिजॉन्टल में, मैं गलत लिख रहा हूं, ये हॉरिजॉन्टल में लगा रहे हैं ना बेटा हम लोग, हॉरिजॉन्टल में, रेन का तो हॉरिजॉन्टल में जीरो है, तो आ जाएगा जीरो माइनस फिफ्टीन यानी कि माइनस फिफ्टीन मीटर पर सेकेंड। यानी कि कार को ऐसा लगेगा कि अगर कार आगे जा रही है तो रेन पीछे जा रही है, कितने से, 15 से। तो कार के फ्रेम ऑफ रेफरेंस से रेन की दो वेलोसिटी होगी, एक तो जो वर्टिकल है वो है, एक पीछे की तरफ 15 भी होगी। तो इसका एंगल कितना होगा बेटा वर्टिकल के साथ, देखो ये मान लो थीटा है, है ना, तो मैं लिखूंगा tan theta बराबर ये हो गया आपका 15 अपॉन 20, है ना, पांच तिया पंद्रह, पांच चौक बीस, तो तीन बाई चार, है ना। Tan theta three by four होता है बेटा, थीटा बराबर 37 डिग्री पे, थीटा बराबर 37 डिग्री पे, सही है ना, tan theta 37 होता है थ्री बाई फोर के लिए। तो इसका मतलब ये हुआ बच्चे कि जो रेन है वो कार पे 37 डिग्री पे आ रही है। अब ये इसका विंड स्क्रीन है, ये इसका विंड स्क्रीन है, ठीक है ना, शीशा है सामने वाला, शीशा हो या दिल हो आके टूट जाता है। तो विंड स्क्रीन का एंगल है बेटा 23, है ना, वर्टिकल के साथ कितना है बच्चे, 23। तो मेरे को ये निकालना है भाई कि विंड स्क्रीन और रेन के बीच में ये वाला कितना एंगल होगा। तो दोनों जुड़ जाएंगे क्या बेटा, 23 और 37 जुड़ नहीं जाएंगे? बिल्कुल जुड़ जाएंगे सर। तो आंसर आ जाएगा अपना 60 डिग्री। इतने एंगल पे आपको रेन आता हुआ दिखाई देगा, है ना, 60 डिग्री पे आपको आता हुआ दिखाई देगा। कैसे निकाला, अगर डाउट आ रहा है तो देख लो, है ना, इस लाइन को आगे बढ़ा लो, रेन वाली लाइन को, और एक वर्टिकल ड्रॉप कर दो। तो रेन का वर्टिकल के साथ 37 है और ये विंड स्क्रीन का वर्टिकल के साथ 23 है, तो विंड स्क्रीन और रेन का कितना हो गया, टोटल 60 हो गया, है ना, टोटल जुड़ जाएगा। ठीक है बेटा, चलो बहुत बढ़िया, बस अब कंप्लीट होने ही वाला बेटा, है ना, इतने सारे टॉपिक्स थे तो टाइम तो लग ही जाता है, है ना। 60 डिग्री is the answer, ठीक है, 60 डिग्री is the answer. अब है बेटा रिवर बोट प्रॉब्लम्स, है ना, देखो ये एक रिवर है, ठीक है, पानी बह रहा है इसमें, ये देखो बेटा ऐसे पानी बह रहा है, ठीक है ना, ऐसे आपका पानी बह रहा है। पानी की रफ्तार है वी आर, यानी कि रिवर की वेलोसिटी, है ना, रिवर की वेलोसिटी, ठीक है। बोटमैन जिधर ट्राई करता है बेटा जाने का, जहां वो ट्राई करता है, जहां वो जाना चाहता है, उसको बोलते हैं बेटा वीबीआर। अच्छा वीबीआर क्या है sir? Velocity of boat with respect to river, इसको हम लोग वीबीआर बोलते हैं। तो मान लो ये रिवर का बैंक है, किनारा है, है ना, पानी ऐसे फ्लो हो रहा है, यहां से यहां तक की जो दूरी है बेटा वो है मान लो W। तो वीबीआर ऐसे ट्राई किया उसने थीटा एंगल पे, थीटा एंगल पे उसने जाने का ट्राई किया, है ना, ये आपका वीबीआर हो गया, ठीक है। आगे की तरफ कौन सी वेलोसिटी है? वीआर, यानी कि रिवर की वेलोसिटी हो गई बेटा। बट होगा क्या, वो जाना तो इधर जाना चाहता है, बट रिवर का पानी ऐसे बह रहा है तो इसको ऐसे शिफ्ट करा देगा, तो जहां वो एक्चुअली पहुंचेगा, जहां वो एक्चुअली पहुंचेगा वो वाला डायरेक्शन होता है बेटा वीबी, वो कहलाता है velocity of boat with respect to ground, क्योंकि आप ग्राउंड से देखोगे तो आपको यही दिखाई देगा कि वो एक्चुअली कहां गया, hence it is with respect to ground, ठीक है। यहां से यहां जितना वो आगे चला गया उसको बोलते हैं बेटा एक्स, यानी कि ड्रिफ्ट, ठीक है, ड्रिफ्ट कि जाना था जापान पहुंच गया चीन, है ना, यहां से यहां पहुंचना था यहां पहुंच गए, दैट इज कॉल्ड ड्रिफ्ट। तो ये कुछ टर्मिनोलॉजीज हैं जो आपको याद रखनी है, ठीक है ना। मैं एक और साफ सुथरा डायग्राम यहां पे बना देता हूं जल्दी से। ये हो गया आपका विड्थ ऑफ द रिवर, ये इधर जाना चाह रहा है वीबीआर, इसको इंजन की रफ्तार भी बोलते हैं बेटा, इंजन वेलोसिटी भी बोलते हैं इसको, है ना, इसको वेलोसिटी इन स्टिल वाटर भी बोलते हैं बेटा, वेलोसिटी इन स्टिल वाटर भी बोलते हैं वीबीआर को, ठीक है। वीबीआर हो गया, थीटा हो गया, ये एक्चुअली आपका वीबी हो गया और ये आपका देखो वीआर हो गया। अब देखो हमें ये निकालना होता है बेटा इसमें कि कितने टाइम में क्रॉस कर जाएगा और कितना आगे ड्रिफ्ट हो जाएगा, ये दो ही चीजें निकालनी होती हैं। अब देखो मैं आपको सिंपल सा तरीका बताता हूं, बस ये चीज अगर आप याद रखोगे आपसे सारा क्वेश्चन बनेगा। वेलोसिटी डायग्राम देखो, देखो बेटा, ये कौन सी वेलोसिटी है? वीबीआर। ये एंगल कितना है? थीटा। इसके दो कंपोनेंट होंगे बेटा, वीबीआर के दो कंपोनेंट होंगे, एक होगा इधर, है ना, ये वाला कंपोनेंट हो जाएगा आपका वीबीआर कॉस थीटा, सही है ना, वीबीआर का कॉस कंपोनेंट। एक कंपोनेंट हो जाएगा बेटा इधर, that will be VBR sine theta. अब आप देखो, इसका तो आपने कंपोनेंट ले लिया, इसकी जरूरत नहीं है। कितनी वेलोसिटीज बच गई? एक, दो, तीन। तो वेलोसिटी डायग्राम में ऊपर बचेगा वीबीआर कॉस थीटा, है ना, इंजन रफ्तार या फिर स्टिल रफ्तार, और इधर बचेगा बेटा, है ना, VR minus VBR sine theta. देखो ये वेलोसिटी डायग्राम आपको रट लेना है, इसको आप याद कर लो। कभी भी रिवर बोट प्रॉब्लम दिखे, कभी भी रिवर बोट प्रॉब्लम दिखे तो तुरंत आपको याद आना चाहिए कि रिवर को क्रॉस करने वाली रफ्तार कितनी होती है, वीबीआर कॉस थीटा, है ना, वीबीआर कॉस थीटा। और आगे ले जाने वाली रफ्तार कितनी होती है, VR, VR minus VBR sine theta. अगर इसका पिक्चर आपके दिमाग में बन गया तो आप कोई भी क्वेश्चन कर जाओगे। देखो कैसे करोगे। मान लो बेटा ये विड्थ है W, ठीक है ना, विड्थ है आपका W। तो विड्थ यहां से यहां ले जाने में कौन सी वेलोसिटी काम आ रही है, ये वाली। तो टाइम कितना लगेगा, टाइम होता है distance that is width upon speed in that direction. तो देखो विड्थ की डायरेक्शन में कितनी स्पीड है, ये स्पीड है, तो नीचे आ जाएगा वीबीआर कॉस थीटा। याद बस इतना रखना है कि इस डायरेक्शन की रफ्तार इतनी, वीबीआर कॉस थीटा इधर इतनी, हो गया, ठीक है, टाइम आ गया, टाइम आ गया, इतने टाइम में क्रॉस हो जाएगा वो, ठीक है। अच्छा अब देखो बेटा, मैंने बोला कि एक्चुअली वो इधर जाएगा, मतलब इनका रिजल्टेंट कुछ इधर आएगा वीबी, है ना, तो ये चीज आपका ड्रिफ्ट कहलाएगा एक्स। अगर मान लो आपको एक्स निकालना है तो एक्स कैसे निकालोगे, हॉरिजॉन्टल वाली रफ्तार, ये वाली रफ्तार, यानी कि VR minus VBR sine theta multiplied by time. जैसे रेंज निकालते थे ना बेटा, रेंज कैसे निकालते थे आप, ux into T, बस वही करना है आपको। इधर का वेलोसिटी ये रहा इंटू टी, यानी कि वहां से आ जाएगा टाइम। तो ये दो चीजें ही आपसे पूछी जाती हैं। अगर आपको वेलोसिटी डायग्राम याद है, दोबारा बता रहा हूं, देखो एक वेलोसिटी इधर होती है वीबीआर कॉस थीटा, एक वेलोसिटी इधर होती है VR minus VBR sine theta. इतना याद रखो, ये पिक्चर बना लो इसकी, इसकी पिक्चर बना लो आप, है ना। तो इधर, इधर आपका विड्थ होता है, तो टाइम कितना लगेगा विड्थ को क्रॉस करने में, विड्थ अपॉन उधर वाली वेलोसिटी वीबीआर कॉस थीटा। इधर आपका बेटे ड्रिफ्ट होता है, ड्रिफ्ट एक्स, तो एक्स कितना हो जाएगा, हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी यानी कि VR minus VBR sine theta multiplied by time, ठीक है। ये दो चीजें निकालनी होती है, ठीक है, लिखो इसको जरा।
डन है। चलिए अब देखिए बेटा, इसमें दो स्पेशल केसेस होते हैं। पहला होता है बेटा मिनिमम टाइम में अगर आप क्रॉस करना चाहते हो, मिनिमम टाइम में आप रिवर को क्रॉस करना चाहते हो, ठीक है। तो देखो टाइम का क्या फॉर्मूला था बच्चों, width upon VBR cos theta. अब सोच बेटा, रिवर की विड्थ तो चेंज नहीं कर पाएगा, वो तो फिक्स है। ये बोट की रफ्तार विथ रेस्पेक्ट टू रिवर यानी कि इंजन रफ्तार, वो भी फिक्स्ड है। तो जो चेंज कर सकते हो बेटा वो है एंगल। तो कॉस थीटा की वैल्यू अगर मैक्सिमम रखोगे तो देखो टाइम मिनिमम लगेगा। तो टी विल बी मिनिमम अगर कॉस थीटा इज मैक्सिमम, और कॉस थीटा की मैक्सिमम वैल्यू कितनी होती है बेटा, वन। कब होती है बेटे, थीटा बराबर जीरो डिग्री पे। अच्छा, यानी कि अगर मैं किसी एंगल पे ट्राई ना करके, है ना, पहले मैं क्या कर रहा था, ऐसे एंगल पे ट्राई कर रहा था जाने का, है ना, ऐसे थीटा एंगल पे, ऐसे ना जाके अगर मैं जीरो एंगल पे जाऊँ, जीरो एंगल मतलब बिल्कुल नाक की सिधाई पे ऐसे, ये देखो ये आपका आ गया थीटा बराबर जीरो, तो आपको मिनिमम टाइम लगता है, ठीक है ना, तो आपको मिनिमम टाइम लगता है। थीटा बराबर जीरो डिग्री पे अगर आप जाएँगे बेटा तो आपको जो है मिनिमम टाइम लगेगा, ठीक है। देखो एक क्वेश्चन करते हैं, ठीक है। आपको बोला गया कि बोट की, है ना, स्टिल वाटर में जो स्पीड है वो है फाइव मीटर पर सेकेंड। कितनी बेटा, फाइव मीटर पर सेकेंड, ओके, ठीक है सर। जो विड्थ है रिवर का, विड्थ जो है बेटा वो है मान लो दस मीटर, ठीक है, दस मीटर का विड्थ हो गया, ठीक है बच्चों। जो आपका रिवर का रफ्तार है, है ना, जो रिवर का रफ्तार है वो है मान लो आप फोर मीटर पर सेकेंड, ठीक है, फोर मीटर पर सेकेंड। ये तीन चीजें आपको गिवन है। अच्छा देखो, जो बोट की स्टिल वाटर रफ्तार होती है वो होती है वीबीआर, है ना, तो वो गिवन है वीबीआर, स्टिल वाटर वाली रफ्तार। अब आपसे पूछ रहा है कितने टाइम में क्रॉस कर लेगा अगर मिनिमम टाइम की कंडीशन गिवन है, और ड्रिफ्ट कितना होगा, ड्रिफ्ट कितना होगा, ठीक है। तो देखो आप बोलोगे मिनिमम टाइम की कंडीशन है, मिनिमम टाइम की कंडीशन है मतलब आपको ऐसे ट्राई करना चाहिए जाने का, तो वीबीआर एकदम ऐसे हो गया, एकदम सीधा हो गया बेटा, वीबीआर एंगल पे है ही नहीं, है ना। तो टाइम कितना लगेगा, टाइम लगेगा sir width upon VBR cos theta, cos zero one हो गया, तो टाइम लग जाएगा, विड्थ है दस मीटर और स्पीड है बेटा पांच, तो आपको लग जाएँगे दो सेकेंड।
क्लियर हुआ? दो सेकंड आ रहा है, देखो width upon VBR, width upon VBR। भाई इतना विड्थ आपको कवर करना है 10 मीटर और स्पीड है 5, है ना। अच्छा अब देखो हॉरिजॉन्टल में कितनी रफ्तार आई, सिर्फ वीआर, वीबीआर का तो कोई कंपोनेंट आएगा नहीं बेटा, है ना, वीबीआर का तो कोई कंपोनेंट आएगा नहीं, सिर्फ वीआर आएगा। तो एक्स की वैल्यू क्या लिखते थे आप, velocity in x direction multiplied by time. X direction की वेलोसिटी कितनी गिवन है, 4, इंटू टाइम कितना गिवन है बेटा, 2, आंसर कितना आ गया 8 मीटर। तो ये 8 मीटर आगे पहुंच जाएगा, ड्रिफ्ट करता हुआ 8 मीटर आगे पहुंच जाएगा। ठीक है बेटे, हाँ जी। अच्छा इसको आप अगर देखो जो मैंने बोला था ना वेलोसिटी डायग्राम, उससे भी कर सकते हो। वेलोसिटी डायग्राम मैंने क्या बोला था बेटा, ऊपर लेना है वीबीआर कॉस थीटा, इधर लेना है VR minus VBR sine theta. और जैसे तुमने देखा कि मिनिमम टाइम की कंडीशन है बेटे, मिनिमम टाइम की कंडीशन है, तुमने बोला थीटा होगा जीरो, थीटा होगा जीरो। जैसे तुम थीटा जीरो डालोगे कॉस जीरो वन हो जाएगा, साइन जीरो जीरो हो जाएगा, साइन जीरो जीरो हो जाएगा। तो जो ये बनेगा वो ऐसा बनेगा, ऊपर बचेगा सिर्फ वीबीआर, इधर बचेगा सिर्फ वीआर। वैसे ही मैंने सॉल्व कर दिया, ठीक है ना। देखो ऊपर मैंने कितना लिया था वीबीआर, इधर कितना लिया था वीआर। तो आपको बस ये याद रखना है कि वेलोसिटी डायग्राम ऐसा बनता है और मिनिमम टाइम की कंडीशन के लिए थीटा को हम लोग जीरो ले लेते हैं, ठीक है। अब है बेटा मिनिमम ड्रिफ्ट का कंडीशन या फिर शॉर्टेस्ट पाथ कह लो आप, है ना, शॉर्टेस्ट पाथ भी बोलते हैं, मिनिमम ड्रिफ्ट भी बोलते हैं, ठीक है। देखो मिनिमम ड्रिफ्ट या फिर आप कह लो शॉर्टेस्ट पाथ, ओके। देखो बेटा पहले तो मैं आपको समझाता हूं जीरो ड्रिफ्ट क्या होता है। जीरो ड्रिफ्ट है ना, जीरो ड्रिफ्ट क्या होता है, कोई ड्रिफ्ट ना हो। आप यहां से चले, इधर जाने की कोशिश कर रहे थे वीबीआर से, थीटा एंगल पे आपने ट्राई किया जाने का, ठीक है। फाइनली आप कहां पहुंच गए, सीधा आप यहां पहुंच गए, मतलब ये आपका वीबी हो गया, यहीं पहुंच गए। तो ड्रिफ्ट कितना हो गया, जीरो। इधर आगे नहीं गए हो आप, है ना, यहां से निकल के यहां पहुंच गए, तो ड्रिफ्ट कितना हो गया बेटा, जीरो। जीरो ड्रिफ्ट की कंडीशन आप सीधा याद रख लीजिए, साइन थीटा बराबर we are upon VBR होता है। मान लो, मान लो मैं कहता हूं कि भाई रिवर की वेलोसिटी है 1 किलोमीटर पर आवर, ठीक है, और जो आपकी बोट की वेलोसिटी है स्टिल वाटर में वो है आपकी 2 किलोमीटर पर आवर। तो बताओ जीरो ड्रिफ्ट की कंडीशन कब आएगी? जीरो ड्रिफ्ट, ड्रिफ्ट बिल्कुल भी कब नहीं होगा। यहां से निकल के आप यहां कब पहुंच जाओगे? जब आप कितने एंगल पे ट्राई करोगे, साइन थीटा बराबर V R upon V B R, V R हो गया 1, वीबीआर हो गया 2, थीटा बराबर 30 डिग्री। इस क्वेश्चन में अगर आप 30 डिग्री पे ट्राई करोगे कोई भी ड्रिफ्ट नहीं होगा। लेकिन कई बार बेटा कई बार क्या होता है, रिवर की वेलोसिटी बहुत ज्यादा होती है वीबीआर से। अब सोचो अगर रिवर का करंट बहुत स्ट्रांग है, बहुत स्ट्रांग है, है ना, वीआर ज्यादा है, रिवर बहुत तेजी से बह रही है, तो आप जीरो ड्रिफ्ट तक नहीं पहुंच पाओगे, थोड़ा बहुत आपका ड्रिफ्ट हो ही जाएगा क्योंकि रिवर बहुत तेज बह रही है, है ना। तो ऐसे केस में बेटा जीरो ड्रिफ्ट तो पॉसिबल नहीं है, जीरो ड्रिफ्ट नहीं है पॉसिबल, बट हाँ हम मिनिमम ड्रिफ्ट जरूर निकाल सकते हैं। और उसके लिए जो एंगल होता है ना साइन थीटा, वो बस इसका उल्टा हो जाता है, देखो उल्टा, तो यहां पे वीबीआर ऊपर चला जाता है और वीआर नीचे आ जाता है, क्योंकि आप सोचो यार sine theta less than one ही हो सकता है, मैक्सिमम वन हो सकता है, बट उसको लेस देन वन होना पड़ेगा यहां पे, है ना। तो लेस देन वन कब होगा, देखो अगर वीआर छोटा है तो ऊपर छोटा नीचे बड़ा, ठीक है, देखो छोटा अपॉन बड़ा। लेकिन अब देखो यहां पे मैं कह रहा हूं कि वीआर बड़ा है, रिवर की वेलोसिटी बड़ी है, तो बड़ी चीज को तो नीचे आना पड़ेगा ना, इसलिए फॉर्मूला उल्टा हो गया। तो वीबीआर अपॉन वीआर, इससे आपको जो है मिनिमम ड्रिफ्ट मिल जाएगा, ठीक है। तो दो ही चीजें हैं बेटा, अगर बोलेगा मिनिमम टाइम में क्रॉस करना है रिवर को तो थीटा बराबर जीरो, और बोलेगा अगर कि भाई मिनिमम डिस्टेंस या फिर शॉर्टेस्ट पाथ है ना, तो दो फॉर्मूले हैं, या तो साइन थीटा बराबर VBR upon VR या फिर साइन थीटा बराबर VR upon VBR, depending on कौन बड़ा है कौन छोटा है, कर लोगे आप, ठीक है। चलो एक क्वेश्चन करते हैं इस पे, है ना। हाँ जी, तो देखो क्या है, a boat which has a speed of 5 kilometre per hour in still water, मतलब ये क्या है बेटे, वीबीआर है sir 5, cross a river of width 1 kilometre, width कितना है बेटे 1 किलोमीटर, ये है किलोमीटर पर आवर, तो ये यूनिट चल रही है किलोमीटर आवर, है ना। Along the shortest possible path, मतलब ये सेकंड वाला सिचुएशन है, सेकंड वाला है, है ना। इन 15 मिनट, टाइम कितना लग रहा है 15 मिनट, 15 मिनट का मतलब क्या हुआ बेटा 1/4 आवर, सब कुछ आवर में है तो उसको भी आवर में लिखना पड़ेगा ना मुझे। 15 मिनट मतलब क्या 1/4 ऑफ एन आवर, है ना, 1/4 ऑफ एन आवर। तो मेरे को निकालना है velocity of river water, velocity of river water मुझे निकालना है, ठीक है। अब देखो मेरे पास यार टाइम का वैल्यू है, विड्थ का वैल्यू है, वीबीआर है, यहां से मैं थीटा निकाल सकता हूं बेटा। तो मैं क्या लिखूंगा, देखो भाई टाइम का एक फॉर्मूला होता है width upon VBR cos theta, सब जानते हैं, है ना। तो टाइम हो गया अपना वन बाई फोर, विड्थ हो गया अपना वन, वीबीआर हो गया अपना फाइव इंटू कॉस थीटा। तो बेटा कॉस थीटा की वैल्यू कितनी आ रही है, देख कॉस थीटा आ जाएगा तेरा फोर बाई फाइव, है ना। अगर तुम्हें नहीं पता है तो मैं बता देता हूं बेटा, कॉस थीटा फोर बाई फाइव तब होता है जब थीटा की वैल्यू थर्टी सेवन होती है। वैसे आपको याद होना चाहिए, पर ठीक है कोई बात नहीं, मैं बता देता हूं, है ना। जब थीटा की वैल्यू थर्टी सेवन होती है। अब थीटा आ गया अपना, थीटा आ गया तो अब हम कंडीशन लगा देंगे शॉर्टेस्ट पॉसिबल पाथ का, जो कि होता है साइन थीटा बराबर V R upon V B R, यही होता है ना।
शॉर्टेस्ट पॉसिबल पाथ का कंडीशन ये तो होता है, हाँ सर। तो साइन 37 कितना हो जाएगा, three by five. Sine 37 होता है बेटे थ्री बाई फाइव बराबर V R upon V B R. V B R कितना है सर, फाइव। फाइव ने फाइव को कैंसिल कर दिया, वी आर आ गया three, that is my answer. तो वी आर की वैल्यू आ रही बेटा थ्री। ऐसे सॉल्व करना है, बस ध्यान दो कि कहीं शॉर्टेस्ट पाथ लिखा है क्या, तो ये लग जाएगा। अगर शॉर्टेस्ट टाइम लिखा है, शॉर्टेस्ट टाइम, तो थीटा को जीरो ले लेना, बाकी सब फॉर्मूला वॉर्मूला सेम है। तो रिवर बोट खत्म। इसका कंक्लूजन ये है बेटा कि एक आप वेलोसिटी डायग्राम याद रखिए, ठीक है। यहां पे आता है V B R cos theta, यहां पे आता है V R minus V B R sine theta, ठीक है। अब ये हो गया आपका विड्थ, ये हो गया आपका एक्स। टाइम निकालना है तो विड्थ को इस वेलोसिटी से डिवाइड कर दो, width upon V B R cos theta. X निकालना है तो इस वेलोसिटी को टाइम से मल्टीप्लाई कर दो, है ना। तो V R minus V B R sine theta multiplied by time. Special case, अगर मिनिमम टाइम बोलता है तो थीटा बराबर जीरो, और दूसरा स्पेशल केस अगर बोलता है बेटा शॉर्टेस्ट पाथ, है ना, तो आपका साइन थीटा बराबर V R upon V B R, और अगर वी आर बड़ा है वी बी आर से तो ये फॉर्मूला बन जाता है V B R upon V R. ये एक पेज में मैंने सारा रिवर बोट लिख दिया है, ठीक है ना। तो ये वेलोसिटी डायग्राम याद होना चाहिए, उसके बाद ये सारा आप अपने से लिख पाओगे। डन। चलिए लास्ट टॉपिक बेटा, वर्ड, सर्कुलर मोशन, है ना। देखो सर्कुलर मोशन का दो पार्ट होता है, एक काइनेमेटिक्स और एक डायनेमिक्स। डायनेमिक्स आपको एसीपी सर कल करवा देंगे, जहां पे वो लॉज ऑफ मोशन के साथ करवा देंगे उसको। काइनेमेटिक्स आपको मैं करवाऊंगा। तो आप हेडिंग डालिए, बस थोड़ा सा टाइम लगेगा इसमें, है ना। काइनेमेटिक्स ऑफ सर्कुलर मोशन, ठीक है बेटा। देखो यार सर्कुलर मोशन में क्या होता है, देखो कबूतर आ गया, कबूतर। देखो क्या होता है सर्कुलर मोशन में, ऐसे बना लो आप सर्कुलर मोशन, है ना। यहां पे वेलोसिटी v, यहां पे वेलोसिटी v, यहां पे वेलोसिटी v, यहां पे वेलोसिटी v, ठीक है। अगर स्पीड चेंज नहीं हो रही है v v v v, तो इसको बोलते हैं यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन। क्या बोलते हैं बेटा इसको? Uniform circular motion. तो this is a case of uniform circular motion, ठीक है। अगर इसका बेटा रेडियस r है और स्पीड v है, तो v और ओमेगा के बीच में रिलेशन ये होता है, v बराबर ओमेगा r। अब ओमेगा क्या है सर? देखो v है आपका टेंजेंशियल स्पीड, टेंजेंशियल स्पीड है ना। ओमेगा है आपका एंगुलर वेलोसिटी या फिर एंगुलर स्पीड, एंगुलर, ठीक है। अब ये एंगुलर का क्या चक्कर है सुनना, ठीक है। आपके पास तीन काइनेमेटिक इक्वेशन है ना बेटा, a बराबर कांस्टेंट के लिए देखो v बराबर u प्लस ए टी है ना, s बराबर ut plus half A T square और v स्क्वायर बराबर u square plus two A S. बिल्कुल ये लीनियर मोशन के लिए है। जब सर्कुलर में आते हो ना आप, तो a जो है वो अल्फा बन जाता है, अल्फा कांस्टेंट होना चाहिए, अल्फा को बोलते हैं बेटा एंगुलर एक्सेलरेशन। V बन जाती है बेटा फाइनल वेलोसिटी बट एंगुलर वाली, u बन जाता है इनिशियल वेलोसिटी बट एंगुलर वाली ओमेगा, ठीक है, प्लस यहां आ जाएगा अल्फा t। अच्छा, डिस्प्लेसमेंट बन जाता है बेटा एंगुलर डिस्प्लेसमेंट थीटा, ठीक है। U अगेन क्या बन जाएगा, omega initial into time plus half alpha T square, और यहां पे आ जाएगा आपका ओमेगा फाइनल स्क्वायर बराबर omega initial square plus two alpha theta, ठीक है, अल्फा डॉट थीटा। तो हुआ क्या, हुआ ये कि जो a था एक्सेलरेशन वो बन गया angular acceleration alpha radian per second square, ये था मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। जो वेलोसिटी था वो बन गया ओमेगा रेडियन पर सेकेंड, ये था मीटर पर सेकेंड। जो डिस्प्लेसमेंट था s वो बन गया थीटा रेडियन, ये किसमें था, मीटर में। आइडिया लग रहा है आपको, है ना, ऐसे, ठीक है। अच्छा, अब इनके बीच में रिलेशंस भी मैं आपको बता देता हूं। देखो आप जैसे कि लिखते थे ना वेलोसिटी बराबर dx बाई dt लिखते थे, है ना, बिल्कुल सर। तो अब आप लिखोगे ओमेगा बराबर v के जगह ओमेगा, और ये आ जाएगा आपका d theta upon dt। समझ आ रहा है? कुछ नहीं करना, बस रिप्लेस करते जाना है, चेंज करते जाना है, है ना। जहां पे आप लिखते थे एक्सेलरेशन बराबर dv बाई dt, है ना, dv बाई dt, वहां अब आप लिखेंगे अल्फा बराबर d ओमेगा बाई dt लिखोगे आप, d ओमेगा बाई dt लिखोगे आप, ठीक है। तो ऐसे हो जाता है, ये चेंज हो जाता है। जहां आप लिखते थे a बराबर v dv अपॉन dx, है ना बेटा, v dv अपॉन dx, यहां लिखोगे आप अल्फा बराबर omega d omega upon d theta, d omega upon d theta. तो ये जो काइनेमेटिक्स आपने पढ़ा आज, वही सर्कुलर मोशन में भी आप चेंज कर सकते हो, ठीक है बेटा। चलो अब वापस आते हैं इसमें यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में, है ना। तो यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में बेटा देखो कुछ इंपॉर्टेंट बातें मैं आपको बताता हूं। पहले तो देखो इसमें आप देखो बेटा स्पीड कांस्टेंट रहती है। देखो यहां पे भी v है, v है, v है, v है, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट बात, वेलोसिटी कांस्टेंट नहीं है। क्यों sir? Because velocity is a vector quantity, है ना। बस अब हो गया बेटा, पांच से दस मिनट बस, है ना। Velocity is a vector quantity. देखो डायरेक्शन अलग, डायरेक्शन अलग, डायरेक्शन अलग, डायरेक्शन अलग, तो वेलोसिटी कांस्टेंट हो ही नहीं सकता, ठीक है ना। वेलोसिटी अलग अलग होती है। अच्छा, स्पीड यानी कि v बराबर होता है omega into r, r is the radius. तो सोचो अगर स्पीड कांस्टेंट है तो ओमेगा भी क्या होगा बेटा, कांस्टेंट ही होगा सर, ओमेगा भी कांस्टेंट ही होगा सर। सोचो ना, ये कांस्टेंट है तो ये भी कांस्टेंट होगा, आर तो कांस्टेंट है ही। अच्छा, अल्फा क्या होता है sir? D omega by D T, तो अल्फा हो जाएगा जीरो। क्यों? क्योंकि ओमेगा कांस्टेंट है ना, ओमेगा तो कांस्टेंट है ना, तो डी ओमेगा जीरो। तो इसमें कोई भी अल्फा नहीं पाया जाता है, एंगुलर एक्सेलरेशन नहीं होता है। लेकिन एक एक्सेलरेशन जरूर होता है बेटा, जिसको हम बोलते हैं सेंट्रीपीटल। ये देखो, ये देखो, centripetal AC, centripetal AC, centripetal AC. इसके बिना कोई भी सर्कुलर मोशन पॉसिबल नहीं है, है ना, सेंट्रीपीटल। इसका फॉर्मूला होता है बेटा omega square multiplied by R, omega square multiplied by R. इसका काम होता है पार्टिकल की डायरेक्शन को चेंज करना, डायरेक्शन को चेंज करना। देखो डायरेक्शन कौन बदल रहा है, पहले इधर जा रहा था पार्टिकल, किसने डायरेक्शन चेंज कर दिया? एसी ने। किधर कर दिया? इधर, इधर। लेकिन ये वेलोसिटी को चेंज नहीं करता है, मतलब मैग्नीट्यूड को चेंज नहीं करता है। देखो ना, मैग्नीट्यूड v v v v है। क्यों ये मैग्नीट्यूड चेंज नहीं कर सकता है? क्योंकि एसी और वी के बीच का जो एंगल है वो देखो 90 डिग्री है बेटा, दिख रहा है 90 डिग्री। तो ये इस पे कोई वर्क नहीं कर सकता, ये, ये जो फोर्स है इस डायरेक्शन में वर्क नहीं कर सकता। 90 डिग्री एंगल बन गया डिस्प्लेसमेंट और फोर्स के बीच में, तो एफ डी कॉस 90 है ना, cos 90 zero, hence no work done, no work. और जब वर्क नहीं होगा तो no change in kinetic energy, है ना। तो काइनेटिक एनर्जी चेंज नहीं होगी तो स्पीड सेम रहेगा, स्पीड सेम। यहां पे आप लिख लो काइनेटिक एनर्जी भी कांस्टेंट है ना, और वर्क डन बराबर जीरो, क्योंकि एंगल है 90 डिग्री, ठीक है। तो ये था आपका जो है uniform circular motion, uniform circular motion. अब आज का लास्ट टॉपिक, ठीक है, that is called non uniform circular motion, नॉन यूनिफॉर्म। अब देखो नॉन यूनिफॉर्म में क्या हुआ है ना, समझना। यहां की वेलोसिटी मान लो v1 है, यहां आते आते मान लो v2 हो गई, यहां आते आते मान लो v3 हो गई, यहां आते आते मान लो v4 हो गई। स्पीड चेंज हो रही है। स्पीड जैसी चेंज हुई, सबने जाके इसको पकड़ा, एसी को। ये देखो एसी को बोला, अरे भाई तुम बोल रहे थे तुम स्पीड को चेंज नहीं कराते हो, हाँ वर्क डन तुम्हारा जीरो है क्योंकि 90 डिग्री पे हो, फिर कैसे स्पीड चेंज हो गई भाई यहां पे? उसने बोला नहीं नहीं मैंने कुछ नहीं किया है, मैं कुछ कर ही नहीं सकता। एसी बोलता है मैं कुछ कर ही नहीं सकता, मेरा काम तो बस डायरेक्शन चेंज कराना है। ये देखो मैं इधर हूं, मैं इधर हूं सेंटर की तरफ, मैं तो हमेशा 90 डिग्री पे लग रहा हूं, है ना, मैंने खून नहीं किया है, ऐसा बोल रहा है वो। और उसका सबूत भी दे रहा है, बोल रहा है देखो मैं तो 90 डिग्री में हूं, मैं कैसे मर्डर कर सकता हूं, मैंने नहीं किया ये, है ना। तो फिर पुलिस को पता चला अच्छा ये तो बेकसूर है, ये तो 90 डिग्री में लग रहा है, ये कैसे स्पीड को चेंज करा देगा, है ना। जब और पता किया तो पता चला कि नॉन यूनिफॉर्म में एक और एक्सेलरेशन आ जाता है जिसका नाम है एटी। उसने किया ये मर्डर। एटी, एटी क्या होता है बेटा? Tangential acceleration. ये देखो यूनिफॉर्म में नहीं था, ये ये यूनिफॉर्म में नहीं था। ये तब आता है जब स्पीड चेंज होती है। यहां तो स्पीड सेम है, सेम है, सेम है, सेम है, तो मैं यहां पे लिख देता हूं एटी बराबर जीरो था यहां पे, है ना, एटी यहां पे जीरो था बेटा, बट यहां पे एटी आएगा, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन। ये वेलोसिटी के साथ साथ हो सकता है, पीछे भी हो सकता है, वेलोसिटी बढ़ रही है तो साथ साथ, कम हो रही है तो पीछे, है ना। बट हाँ ये होता टेंजेंशियल है इन नेचर। और tangential velocity, sorry tangential acceleration का फॉर्मूला है बेटा अल्फा इंटू आर. अल्फा क्या होता है आप ऑलरेडी जानते हैं, D omega by D T, है ना। तो यहां पे देखो स्पीड चेंज होगा, स्पीड यहां पे देखो आपका चेंज हो रहा है बेटा, है ना, तो ओमेगा भी आपका चेंज होगा, है ना। तो अल्फा जो है नॉन जीरो रहेगा। पिछले वाले में अल्फा आप देखेंगे तो जीरो था, है ना, इसमें मैंने बोला था कि अल्फा देखो जीरो है, इसमें अल्फा जीरो नहीं है। तो एक एक्स्ट्रा एक्सेलरेशन आ जाता है जो कि मैग्नीट्यूड ऑफ स्पीड को चेंज करता है। अगर आप नेट निकालोगे एक्सेलरेशन, ए नेट निकालोगे बेटा, तो वो हो जाएगा under root of A C square plus आपका ए टी स्क्वायर, है ना, ये 90 डिग्री में है ना, तो A C square plus A T square, ठीक है। तो काइनेमेटिक्स ऑफ सर्कुलर मोशन मैंने पूरा कवर कर दिया है। इसका जो डायनेमिक्स वाला पार्ट है, है ना, यानी कि, अ, बैंकिंग ऑफ रोड, है ना, सर्कुलर टर्निंग ऑफ रोड, वो आपको कल वाली क्लास में एसीपी सर करवा देंगे, ठीक है बेटा। तो आज हमने काफी कुछ कवर कर लिया यार, है ना, बहुत सारा आपका रिवीजन आज हो चुका है। क्वेश्चंस मिलेंगे, सॉल्व कर लीजिएगा। और क्लास इलेवेंथ की भी प्रैक्टिस हम लोग इस चैनल पे आपको करवा रहे हैं, वो भी आप अटेंड जरूर कर लीजिएगा, ठीक है बेटा। चलो, है ना, तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, Have a nice day, see you soon, मचाते रहिए, बाय बाय।